Hello friends, Shanu here. दोस्तों, आज मैं आपको सुनाऊंगी थ्रिलर मिस्ट्री सस्पेंस से भरपूर कहानी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें सो that जैसे ही चैनल पर न्यू स्टोरी अपलोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि मैं आपके लिए लाती हूँ एक ही बार में कंप्लीट स्टोरी, ताकि आप इंजॉय कर सके without interruption, seamless listening experience. चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। सुनील ने अपनी कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डाली। आठ बज चुके थे। उसने घंटी बजाई। चपरासी मान सिंह ने भीतर कदम रखा। अर्जुन को बोलो, सुनील बोला, वो नीचे पहुंचे, मैं तब तक गाड़ी निकालता हूं। नीचे कहां साहब? मान सिंह बोला। सुनील ने उसे घूर कर देखा। जी हां जी हां, मान सिंह हड़बड़ाया। नीचे सड़क पर, इमारत के सामने, और वो जल्दी से वहां से बाहर निकल गया। सुनील ने मेज पर पड़ा लकी स्ट्राइक का पैकेट और लाइटर उठाकर अपने कोट की जेब के हवाले किया। मेज की दराज को ताला लगाया और अपनी टाई की गांठ को टटोलता हुआ अपने कैबिन से बाहर निकला। इमारत से बाहर आकर वो उसके पिछवाड़े में स्थित कारपूल की तरफ बढ़ा। ब्लास्ट की नई एम्बेसडर की चाबियां वो पहले ही हथिया चुका था। उस वक्त वो जॉन फ्रेडरिको नाम के एक भूतपूर्व सर्कस कलाकार का इंटरव्यू लेने जा रहा था। न्यूज एडिटर रॉय के कथनानुसार वो इंटरव्यू कल के ब्लास्ट के फीचर सेक्शन में छपना था। जॉन फ्रेडरिको उसे बताया गया था कि मुश्किल से 27 साल का एक गोवानी नौजवान था जो सर्कस की ही एक दुर्घटना से अपनी एक टांग खो बैठा था और फिर उसे मजबूरन सर्कस के धंधे से अलग हो जाना पड़ा था। सुनील अभी इमारत की बगल की गली में ही था कि एकाएक दो आदमी प्रेतों की तरह उसके सामने आ खड़े हुए। सुनील ठिठका। माफ कीजिएगा, एक आदमी नम्र स्वर में बोला, क्या आपका नाम सुनील कुमार चक्रवर्ती है? हाँ, सुनील गौर से उन दोनों की सूरतें देखने की कोशिश करता हुआ बोला, लेकिन गली में अंधेरा होने की वजह से वो अपनी उस कोशिश में कामयाब नहीं हो पाया। क्या आप ब्लास्ट के रिपोर्टर हैं? हाँ हाँ, लेकिन बात क्या है और आप लोग कौन हैं? हम जोरो के दोस्त हैं। मैं किसी जोरो को नहीं जानता, रास्ते से हटिए आप लोग। और सुनील ने उनके बगल से गुजर जाने की कोशिश की। तभी दूसरे आदमी ने उसके छाती पर हाथ रखा और उसे वापस धकेल दिया।
जरा हमारी बात सुनकर जाइए, पहला आदमी बोला। आप बराए मेहरबानी जोरों को हमारा ये संदेशा दे देना कि वो हम लोगों के खिलाफ जाने की कोशिश न करें। उसे कह देना कि हम उस पर निगाह रखे हुए हैं और अगर उसने हमारे माल पर दांत गड़ाने की कोशिश की तो उसकी खैर नहीं। सुनील ने अपनी छाती पर अभी भी टिका दूसरे आदमी का हाथ परे झटक दिया और गुस्से से बोला, ये क्या बदतमीजी है? मैंने कहा ना, मैं किसी जोरों को नहीं जानता। अच्छा, पहला आदमी कहर भरे स्वर में बोला, हमें बदतमीज कहता है, हमारे साथ मस्करी करता है। और उसने अपने दाएं हाथ का एक भरपूर घूंसा सुनील के जबड़े पर जमा दिया। इससे पहले कि सुनील जरा संभल भी पाता, दूसरे आदमी ने दो प्रचंड घूंसे उसके पेट में जड़ दिए। सुनील पीड़ा से बिलबिलाता हुआ दोहरा हो गया। जोरों को हमारा संदेशा देना नहीं भूलना, पहला आदमी बोला, और फिर वो दोनों बगोले की तरह वहां से भाग गए। जब तक सुनील सीधा हुआ तब तक गली सुनसान पड़ी थी, लेकिन वो फिर भी सड़क की तरफ लपका। वो रोशनियों ने जगमगाती सड़क पर पहुंचा, लेकिन वहां उसे ऐसा कोई व्यक्ति नहीं दिखाई दिया जो कि उसका आक्रमणकारी हो सकता था। तभी गले में कैमरा और फोटोग्राफी का अन्य तामझाम लटकाई अर्जुन उसके समीप पहुंचा। क्या बात है गुरुजी, वो बोला, इतने घबराए हुए क्यों लग रहे हो? मैं कार निकालने पिछवाड़े जा रहा था, सुनील अपना जबड़ा सहलाता हुआ बोला कि गली में एकाएक दो आदमी मुझ पर झपट पड़े थे। सालों ने मेरा पुलंदा बांधने में कसर कहीं नहीं छोड़ी थी। अब कहां गए वो? भाग गए साले। क्या आपने उनकी सूरतें देखी थी? नहीं, गली में अंधेरा था और मुझे ऐसा लगा था जैसे वो अपने चेहरे पर रबड़ के नकाब चढ़ाए हुए थे। शायद इसी वजह से जो आदमी मुझसे बात कर रहा था उसकी आवाज भी अजीब फंसी फंसी से निकल रही थी। आपका कोई माल पानी तो नहीं छीना उन्होंने? नहीं, ऐसी तो कोई कोशिश भी नहीं की उन्होंने। तो फिर वो चाहते क्या थे? वो किसी जोरों को मेरे माध्यम से संदेशा पहुंचाना चाहते थे। ये जोरो कौन हुआ? अर्जुन बोला। मुझे क्या मालूम, सुनील बोला। गुरुजी, ये जोरो किसी गुरुआनी का नाम तो नहीं, और वे दोनों बदमाश किसी गुरुआनी के भाई वाई तो नहीं थे? Shut up. Secret agent James Bond 007 ने इसीलिए कहा है कि किसी भी नई लड़की पर हाथ डालने से पहले उसकी, उसके भाइयों और चाहने वालों जैसे नजदीकी रिश्तेदारों का ज्योग्राफिया समझ लेना चाहिए।
I said shut up Arjun. Yes sir, Arjun तत्पर स्वर में बोला। सुनील अर्जुन के साथ वापस गली में दाखिल हो गया। वे कार पूल में पहुंचकर एम्बेसडर में सवार हुए। सुनील कार को जब मुख्य सड़क पर ला रहा था तो अर्जुन बोला, इस गली में रोशनी होनी चाहिए। हमेशा होती है। सुनील अपने ताजे सुलगाए लकी स्ट्राइक के सिगरेट का एक कश लेता हुआ बोला, आज ही पता नहीं क्या हो गया है इस रोशनी को। शायद गली के बल पर उन्हीं बदमाशों की मेहरबानी हुई हो। हाँ, हो सकता है। आपको पुलिस में रिपोर्ट लिखवानी चाहिए। क्या फायदा? पुलिस को बताने लायक है क्या मेरे पास? फिर भी छोड़ो। अर्जुन खामोश हो गया। सुनील भी खामोशी से कार चलाता रहा। उसका जबड़ा दुख रहा था और वो उसे बिना देखे भी उस पर सूजन महसूस कर रहा था। कार मुगल बाग पहुंची। मुगल बाग में एक बहुत बड़ा शॉपिंग सेंटर बना था, जिसका कल उद्घाटन था। शॉपिंग सेंटर में अस्सी दुकानों के अलावा एक बैंक और एक रेस्टोरेंट भी था। वहीं पर शॉपिंग सेंटर के विशाल कंपाउंड में बच्चों के मनोरंजन के लिए शॉपिंग सेंटर के संचालकों ने वो कार्निवल लगवाया था, जिसका मालिक जॉन फ्रेडरिको नाम का वही गोवानी नौजवान था, जिसका इंटरव्यू लेने सुनील वहां पहुंचा था। कार्निवल में एक मिनिएचर रेलगाड़ी थी, जो जहां से चलती थी, एक लंबा दायरा काटकर वहीं वापस आ जाती थी। एक लकड़ी के घोड़ों वाला मैरी गो राउंड था, एक जायंट व्हील था, कुछ दक्षता आजमाने वाले खेल थे और कोल्ड ड्रिंक्स का स्टैंड था। सुनील ने कार एक और रोकी और अर्जुन के साथ बाहर निकला। उस वक्त शॉपिंग सेंटर के विशाल कंपाउंड में रंग बिरंगी झंडियां लगाई जा रही थी। वे कार्निवल के पास पहुंचे। जॉन फ्रेडरिको उन्हें अपने कोल्ड ड्रिंक के स्टॉल की सजावट में लगा हुआ मिला। उसके काम में उसकी मदद एक गुड़िया सी खूबसूरत युवती कर रही थी। सुनील को समीप आता पाकर फ्रेडरिको ने अपने कार्यरत हाथ रोक दिए। फिर उसने स्टॉल के काउंटर का एक पल्ला उठा लिया ताकि वो भीतर आ सके। सुनील और अर्जुन भीतर दाखिल हुए। मैं ब्लास्ट से आया हूं, सुनील बोला। मेरा नाम सुनील है। ये मेरा सहयोगी फोटोग्राफर अर्जुन है। फ्रेडरिको ने बड़े भावहीन ढंग से दोनों से हाथ मिलाया। सुनील ने प्रश्न सूचक नेत्रों से युवती की ओर देखा।
ये मेरी पत्नी मारिया है, फ्रेडरिको जल्दी से बोला। ओ, हेलो, सुनील बोला। मारिया मुस्कुराई। कार्निवल चलाने में लगता है आप अपने पति की पूरी मदद करती हैं। मारिया फिर मुस्कुराई। मारिया, फ्रेडरिको ने बताया, गूँगी है। ओह, सुनील खेदपूर्ण स्वर में बोला, I am sorry. आपकी पत्नी के साथ तो बड़ा जुल्म किया परमात्मा ने, इतनी खूबसूरत युवती और गूँगी। फ्रेडरिको खामोश रहा, लेकिन उसके चेहरे पर ऐसे भाव प्रकट हुए जैसे उसे उस संदर्भ में अपनी पत्नी का जिक्र पसंद ना हो। आपकी पत्नी भी गोवानी है क्या? सुनील फ्रेडरिको से संबोधित हुआ। हाँ, फ्रेडरिको बोला। आप लोग राजनगर कैसे पहुंच गए? तकदीर ले आई, रोजी रोटी का फेर ले आया। कार्निवल का ये तमाम साजो सामान आपका अपना है? नहीं, सब किराए का है। इसी वजह से तो कोई खास कमाई नहीं है। अधिकतर कमाई तो किराया चुकाने में चुक जाती है। आप साजो सामान अपना खरीदने की कोशिश क्यों नहीं करते? कैसे करें, पैसा कहां से लाएं? मैंने सुना है जब आप सर्कस कलाकार थे तो बहुत पैसा कमाते थे। ठीक सुना है आपने, लेकिन तब मैं बहुत पैसा खर्च भी तो करता था। तब मुझे ये थोड़े ही मालूम था कि मैं लंगड़ा हो जाऊंगा। एकाएक उसका स्वर वितृष्णा से भर उठा और सर्कस के काबिल नहीं रहूंगा। यानी कि कोई नामा पानी जोड़ा नहीं आपने? नहीं। और पहले मेरी एक बात सुनिए। फरमाइए। मैं ये आपको पहले बता देना चाहता हूं कि इस इंटरव्यू में मेरी दिलचस्पी केवल इतनी है कि मुझे बताया गया है कि मुझे इंटरव्यू के बदले में पांच सौ रुपए की उजरत मिलेगी। जी ठीक बताया गया है आपको। वो पैसे कब मिलेंगे मुझे? अभी। सुनील ने अपनी जेब से पांच सौ का एक चेक निकालकर उसे सौंप दिया। शुक्रिया, फ्रेडरिको भावहीन स्वर में बोला। अर्जुन उनसे परे हटकर खड़ा था। अभी तक उसने कोई तस्वीर नहीं खींची थी, लेकिन अपने टेलीलेंस वाले कैमरे के साथ वो इस काम के लिए तैयार था। क्या अब इंटरव्यू आगे बढ़ाएं? सुनील ने पूछा। जरूर, फ्रेडरिको बोला। आप सर्कस कलाकार कैसे बने? कैसे बने? क्या मतलब? मतलब ये कि आपको सर्कस कलाकार बनना सूझा कैसे? घर से ही सूझा। मेरे माता पिता भी सर्कस आर्टिस्ट थे। उनकी देखा देखी मैं भी सर्कस आर्टिस्ट बन गया।
आपके माता पिता अब भी सर्कस में है क्या? नहीं, अब तो वो इस दुनिया में नहीं है। दोनों की एक रेल दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी। ओह, आपके और जीवित रिश्तेदार कौन हैं? उसने मारिया की ओर संकेत किया। बस। उसने सहमति में सिर हिलाया। सर्कस में आप क्या करते थे? ट्रेपिज आर्टिस्ट था। सर्कस के तंबू की छत पर टंगे झूलों पर एक झूले से दूसरे झूले तक हवा में छलांग लगाता था। एक बार चूक हो गई। पहला झूला छोड़ा तो दूसरा हाथों में नहीं आया। मैं गिर गया और मेरी टांग टूट गई। लेकिन नीचे तो जाल होता है ना? होता है, उसी की वजह से मरा नहीं, सिर्फ टांग ही टूटी। जाल उस रोज ठीक से बंधा नहीं था। मैं नीचे गिरा तो झटके से एक रस्सी खुल गई। मेरी दाईं टांग। उसने अपनी दाईं टांग आगे फैलाई और उस पर पतलून ऊपर खींच ली। घुटने से उखड़ गई। सुनील ने देखा उसके घुटने के साथ नकली टांग बांधी हुई थी। इस नकली टांग से आप चल भी लेते हैं? उसने पूछा। हाँ, फ्रेडरिको बोला, गुजारा हो जाता है। थोड़ा बहुत लंगड़ाकर चलता हूँ। कभी कभार बैलेंस बिगड़ जाने पर गिर भी जाता हूँ, लेकिन फिर भी ठीक है। बैसाखी लेकर चलने से तो नकली टांग लगाकर चलना अच्छा है। आपकी आय का यही एकमात्र साधन है क्या? हाँ, लेकिन ये ऐसा काम तो नहीं जो एक ही जगह चलता रह सके। इसके लिए तो आपको जल्दी जल्दी ठिकाना बदलना होता होगा। शहर शहर भटकना पड़ता है साहब। उसके स्वर में भी कड़वाहट आ गई। जबकि आप ऐसा करना नहीं चाहते। हाँ, लेकिन शहर शहर तो आपको सर्कस में भी भटकना पड़ता रहता होगा। सर्कस की बात और थी, उसमें मैं स्टार था और वहां शो करने के अलावा मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं होती थी। ऊपर से ढेर सारा पैसा मिलता था। यहां तो मेरी हैसियत एक मजदूर जैसी है। आज की तारीख में आपकी जिंदगी की सबसे बड़ी महत्वाकांक्षा क्या है? यही कि कहीं से किसी तरह मोटी रकम हासिल हो सके जिससे मैं कोई ढंग का कारोबार कर सकूं। इस दर दर की ठोकरें खिलाने वाले धंधे से निजात मिल जाए और जिंदगी में ठहराव आ जाए। ऐसी मोटी रकम हासिल करने का क्या कोई तरीका है आपकी निगाह में? नहीं है, यही तो रोना है। वो एक क्षण ठिठका और फिर आवेशपूर्ण स्वर में बोला, लेकिन जी तो चाहता है कि किसी साहूकार का गला काट कर ये रकम हासिल कर लूं, किसी रईस का घर लूट लूं, किसी बैंक में डाला डाका डाल दूं, किसी। मारिया ने उसके एक कंधे पर हाथ रखा और हौले से उसका कंधा दबाया। आपकी बीवी बहुत अच्छी है, सुनील बोला।
और बहुत सुंदर भी, फ्रेडरिको विष भरे स्वर में बोला, और बहुत नौजवान भी। लेकिन जो कमीना मेरी बीवी की तरफ मैली आंख भी उठाएगा, मैं उसकी आंख फोड़ दूंगा। मेरा ये मतलब नहीं था, सुनील हड़बड़ाकर बोला। तो फिर क्या मतलब था तुम्हारा? मैं कहना चाहता था कि ये आपका बहुत ख्याल रखती हैं और आपके दुख सुख की सच्ची साथी हैं। तुम्हारा कुछ भी मतलब रहा हो, मेरा मतलब वही था जो मैंने कहा। आपके ये ख्यालात तो आए दिन झगड़े फसाद का आलम पैदा कर देते होंगे। आजकल का जमाना तो ऐसा है कि खूबसूरत चेहरे पर मैली निगाहें पड़े बिना रह ही नहीं सकती। ऊपर से आपकी बीवी गूंगी है, इसके साथ कोई ज्यादती हो जाए तो ये उसे बयान तक नहीं कर पाती होगी। ऊपर से आप अपाहिज हैं और कोई और बात करो। फ्रेडरिको उसकी बात काट कर उखड़े स्वर में बोला, आपको सर्कस का धंधा छूट जाने का मलाल है क्या? बहुत ज्यादा। किस वजह से? आप अपाहिज हो गए इसलिए, या आपके हाथों से एक मोटी कमाई का धंधा निकल गया इसलिए? दोनों ही वजह से। लेकिन रस, सर्कस के खेमे तो आजकल वैसे ही उखड़ रहे हैं। इस कला की आजकल वो पूछ नहीं रही जो कि कभी थी। फिर इस धंधे का रिश्ता उम्र से भी होता है। देर सवेर तो आपका ये धंधा उखड़ना ही था, फिर उसके हाथ से निकल जाने का मलाल क्यों? इसलिए क्योंकि वो एकाएक मेरे हाथ से निकल गया। मुझे संभलने का मौका दिए बिना मेरे हाथ से निकल गया। मैं बिना किसी दुर्घटना के तरीके से इस धंधे से रिटायर होता तो मेरी आज ऐसी हालत नहीं बनती। लेकिन रोजी रोटी तो आप फिर भी कमा ही रहे हैं। कमा रहा हूं, लेकिन बड़ी मुश्किल से, अपनी हिम्मत से ज्यादा मेहनत करके, जो कि मैं हमेशा करता नहीं रह सकता। आपके पास अपनी मौजूदा हालत को सुधारने का क्या हल है? मेरा मतलब है, सुनील तनिक उपहासपूर्ण स्वर में बोला, किसी साहूकार का गला काटकर या किसी रईस का घर लूटकर या किसी बैंक में डाका डालकर मोटी रकम हासिल करने की कोशिश के अलावा। फ्रेडरिको खामोश रहा। प्रत्यक्षतः उस बात का उसके पास कोई जवाब नहीं था। सुनील ने अर्जुन की ओर देखा। अर्जुन ने संकेत से उसे बताया कि वो पर्याप्त तस्वीरें खींच चुका है। खैर जाने दीजिए। सुनील फिर फ्रेडरिको की तरफ आकर्षित हुआ। अब एक आखिरी बात बताइए। फ्रेडरिको ने प्रश्न सूचक नेत्रों से सुनील की तरफ देखा। क्या आपको जोरो के नाम से भी जाना जाता है? हाँ, वो बोला, मेरा पूरा नाम जोरो गाइलो फ्रेडरिको है। सर्कस में मुझे जोरो के नाम से ही बेहतर जाना जाता था।
आजकल आपको इस नाम से कौन पुकारता है? कोई भी नहीं। आई सी। लेकिन आपको मेरा ये नाम कैसे मालूम हुआ? नाम मुझे मालूम नहीं था। मैंने सिर्फ अंदाजा लगाया था कि शायद आपका ये नाम भी हो। लेकिन फिर भी आपको ये नाम सूझा कैसे? आज जब मैं आपसे इंटरव्यू के लिए अपने अखबार के दफ्तर से रवाना हुआ था तो इमारत की बगल की एक अंधेरी गली में मुझे दो आदमियों ने घेर लिया था। उन्होंने कहा था कि मैं जोरो को उसका ये संदेश दे दूं कि जोरो उनके खिलाफ जाने की कोशिश ना करे, और ये कि वो लोग जोरो पर निगाह रखे हुए थे और अगर जोरो ने उनके माल पर दांत गड़ाने की कोशिश की तो उसकी खैर नहीं। फिर उन्होंने मुझ पर दो तीन हाथ जमाए थे और वहां से खिसक गए थे। ओ, इस संदेश से आप कुछ समझे क्या? मैं तो कुछ भी नहीं समझा। क्या आपकी निगाह में इस संदेश का कतई कोई मतलब नहीं? नहीं। लेकिन मैं आप ही से मिलने आ रहा था, जबकि ये संदेशा मुझे दिया गया था, और आप कहते हैं कि आप जोरो के नाम से जाने भी जाते हैं। जाना जाता था। एक ही बात है, ये संदेशा मेरी समझ से बाहर है। आज की तारीख में आपकी ऐसे किन्हीं लोगों से खिलाफत है जो आपको जोरो के नाम से जानते होंगे? नहीं, और ना ही मैं किसी के माल पर दांत गड़ाने की कोशिश कर रहा हूं। आई सी। मेरे ख्याल से वो लोग किसी और के धोखे में आप पर हाथ डाल बैठे थे। हो सकता है। फ्रेडरिको खामोश रहा। कोई और बात जो आप हमें अपने बारे में बताना चाहते हो? फ्रेडरिको ने इंकार में सिर हिलाया। शुक्रिया, सुनील उठता हुआ बोला। कल के ब्लास्ट में आप अपनी अपनी खूबसूरत पत्नी और अपने कार्निवल की तस्वीरों के साथ अपना आज का ये इंटरव्यू छपा देखेंगे। वो बड़े अर्थहीन ढंग से मुस्कुराया। सुनील ने उससे हाथ मिलाया, मारिया का अभिवादन किया और अर्जुन के साथ स्टॉल से बाहर निकल आया। अर्जुन ने शॉपिंग सेंटर और कार्निवल के दो लॉन्ग शॉट और लिए। कल तुमने यहां फिर आना है, सुनील बोला। किस लिए? अर्जुन ने पूछा। शॉपिंग सेंटर के उद्घाटन की तस्वीरें खींचने के लिए। सुना है कोई नेताजी उद्घाटन करने आ रहे हैं। ठीक है। दोनों कार में सवार हुए और वहां से रवाना हो गए।
जॉन जोरो गाइलो फ्रेडरिको सोकर उठा। उसने एक अनुराग भरी निगाह पलंग पर अपने पहलू में सोई अपनी गुड़िया सी खूबसूरत बीवी पर डाली और फिर उठकर बैठ गया। वो धीरे से पलंग के नीचे उतरा और अपनी एक सलामत टांग पर फुदकता हुआ बाथरूम की ओर बढ़ा। उसकी नकली टांग पलंग के समीप दीवार के सहारे टिकी रखी थी। नित्य कर्म से निर्वित होकर उसने अपनी टांग अपने घुटने के ठूठे से बांधी और ऊपर से कपड़े पहन लिए। वो हमेशा ऐसे ही करता था। वो अपनी पत्नी से बहुत पहले सोकर उठता था और नहा धोकर अपनी नकली टांग लगाकर कपड़े पहन लेता था। वो नहीं चाहता था कि मारिया उसकी कटी हुई टांग देखे और उसे बार बार ये एहसास हो कि वो एक लंगड़े की बीवी थी। कपड़े पहनकर वो जब दोबारा बेडरूम में गया तो उसने देखा मारिया पलंग पर नहीं थी। किचन में से आती आहट से वो समझ गया कि वो चाय बना रही थी। वो बाहरी कमरे में जा बैठा और सोचने लगा, मुगल बाग आज उसे जल्दी पहुंचना चाहिए था। मिनिएचर रेलगाड़ी का इंजन थोड़ा तंग कर रहा था। पता नहीं पेड्रो ने उसे अभी तक ठीक किया था या नहीं। पहले ही दिन बच्चों की रेल ना चलने पर शॉपिंग सेंटर वाले नाराज हो सकते थे और ये भी हो सकता था कि वे उसकी उजरत में से कुछ पैसे काट लेते। फिर उसे चिंता होने लगी कि इंजन की मरम्मत कहीं ज्यादा खर्चे का काम ना निकल आए। कार्निवल का सामान किराए का था, लेकिन तोड़फोड़ की सारी जिम्मेदारी उसकी थी और पैसे की हालत उन दिनों इतनी खस्ता थी कि वो पहले ही बिना मारिया को बताए किसी से पांच सौ रुपए उधार लेकर खर्च कर चुका था। ब्लास के सुनील नाम के उस रिपोर्टर से पांच सौ रुपए का जो चेक मिला था, उसने ये उसकी मौजूदा अर्थव्यवस्था में जान फूंक दी थी। लेकिन उस चेतावनी का क्या मतलब था जो किन्हीं दो आदमियों ने सुनील के माध्यम से जोरो को दी थी? क्या वो चेतावनी उसी के लिए थी? ऐसा कैसे हो सकता है? वो तो किसी के खिलाफ जाने की कोशिश नहीं कर रहा था। वो तो किसी के माल पर दांत गड़ाने की कोशिश नहीं कर रहा था। और क्या वाकई उस पर निगाह रखी जा रही थी? उसे तो ऐसा कभी नहीं लगा था कि कोई उसकी निगरानी कर रहा था, या शायद इस बात की तरफ कभी उसकी तवज्जो नहीं गई थी। एक बात और भी थी, उसके सर्कस के साथियों के अलावा उसे जोरो के नाम से कभी किसी ने नहीं पुकारा था और पिछले दो तीन साल से उसे उसके सर्कस का कोई साथी नहीं टकराया था। तो भी उसका वो नाम जानने वाले वो दो बदमाश कौन थे? और अगर वो धमकी उसी के लिए थी तो वो सीधे उसे ही क्यों नहीं दी गई थी? उसके लिए सुनील को क्यों माध्यम बनाया गया था? शायद वो बदमाश उसके पास इसीलिए नहीं आना चाहते थे क्योंकि उन्हें पहचान लिए जाने का भी खतरा था।
पता नहीं क्या गोरख धंधा था। एक वो झुंझलाकर बुदबुदाया। तभी मारिया चाय ले आई। मारिया से उसकी आर्थिक स्थिति छुपी नहीं हुई थी। वो खूब जानती थी कि पैसे के मामले में उसका पति भारी जद्दोजहद के दौर से गुजर रहा था, इसलिए वो हमेशा उसकी हिम्मत बढ़ाने की कोशिश करती थी। गूंगी होने की वजह से वो जुबानी तो कुछ कह नहीं सकती थी। उस बात की कमी को वो अपने पति को ज्यादा से ज्यादा प्यार, ज्यादा से ज्यादा सुख देकर पूरा करने की कोशिश करती थी। धर्मपुरे के उस दो कमरों के पोर्शन में वो पिछले छह महीनों से रह रहे थे। राजनगर उसके पति को अच्छा भी लगा था और वो जानती थी कि उसके पति की ये दिली इच्छा थी कि कोई ऐसा साधन निकल आए जिससे अब उन्हें वो शहर नहीं छोड़ना पड़े। लेकिन ऐसा कोई साधन दिखाई तो नहीं दे रहा था। वो अपने पति के साथ सटकर बैठ गई। दोनों चाय पीने लगे। चाय समाप्त करके मारिया बाथरूम में चली गई। पंद्रह बीस मिनट बाद जब वो वहां से बाहर निकली तो वो निहायत खूबसूरत, कमसिन और तरोताजा लग रही थी। उसने अपने खूबसूरत लंबे बाल पोनीटेल की सूरत में पीठ पीछे बांधे हुए थे और चेहरे पर हल्का सा मेकअप लगाया हुआ था। पोशाक के नाम पर वो एक सादा सी स्कर्ट और ब्लाउज पहने थी, जो कि उसके छरहरे बदन पर खूब फब रहे थे। उसे तैयार देखकर फ्रेडरिको उठ खड़ा हुआ। दोनों फ्लैट से बाहर निकले। नीचे के एक रेस्टोरेंट से उन्होंने अंडों और डबल रोटी का ब्रेकफास्ट किया और फिर एक बस पर सवार होकर मुगल बाग की तरफ रवाना हो गए। मुगल बाग में शॉपिंग सेंटर पर अभी से खूब रौनक थी। शॉपिंग सेंटर वालों की ओर से आमंत्रित लोग सपरिवार वहां पहुंचने वाले थे। बच्चे विशेष रूप से कार्निवल के गिर्द भीड़ लगाए हुए थे। शॉपिंग सेंटर की इमारत के समीप ट्रकों और टेम्पुओं की भीड़ बता रही थी कि भीतर की कई दुकानों का सामान अभी भी वहां पहुंच रहा था। लोगों की व्यस्ततापूर्ण आवाजाही की वजह से वहां खूब रौनक लग रही थी। उसने सुना था कि दोपहर को किसी समय किसी मिनिस्टर ने यहां आकर शॉपिंग सेंटर का विधिवत उद्घाटन करना था। हल्का सा लंगड़ाकर चलता हुआ फ्रेडरिको मारिया के साथ अपने कार्निवल की दिशा में बढ़ा। तभी एक और खड़े एक टेम्पो ड्राइवर ने मारिया को देखकर सीटी बजाई। फ्रेडरिको का जी चाहा कि अभी जाकर उस कमीने का सिर फोड़ दे, लेकिन मारिया उसके मन के भावों को पहले ही समझ गई।
उसने मजबूती से अपने पति की बात थाम ली और उसे लेकर आगे बढ़ चली। वो समझती थी कि उसका पति ऐसी बातों से आग बबूला हो उठता था, लेकिन अगर उसका देखकर सीटी बजाने वाले हर आदमी से उसका पति लड़ने बैठ जाता तो वो उम्र भर लड़ता ही रहता। उस रोज कार्निवल में कोल्ड ड्रिंक समेत हर चीज फ्री थी। शॉपिंग सेंटर वालों ने बच्चों की रेल जॉइंट व्हील और मेरी गो राउंड के लिए पब्लिक में फ्री कूपन बांटे थे। वे कूपन जितने फ्रेडरिको के पास पहुंचते, उनके बराबर की उतनी रकम शाम को शॉपिंग सेंटर वालों से उसे मिलनी थी। कोल्ड ड्रिंक्स के स्टॉल पर ताजे पाइन एप्पल जूस के निःशुल्क वितरण का इंतजाम भी उन्हीं लोगों ने किया था। वे कोल्ड ड्रिंक स्टॉल पर पहुंचे। मारिया ने उस मशीन को चालू कर दिया जिसके ऊपर एक शीशे का बहुत बड़ा ग्लोब लगा हुआ था। उस ग्लोब के भीतर फुव्वारे की तरह पाइनएप्पल जूस चलता था, जो कि नीचे लगी एक टूटी में से बाहर निकाला जा सकता था। फिर वो नीचे शेल्फ में से गिलास निकाल निकाल कर काउंटर पर रखने लगी। तभी एक लगभग पांच साल की गुड़िया सी खूबसूरत लड़की वहां पहुंची। वो घाघरा चोली पहने थी और माथे पर लगे चंदन के टीके और केश विन्यास से मद्रासी लग रही थी। आंटी आ गई, वो बोली, आंटी आ गई, हमें शरबत दोगी? तभी कई और बच्चे भी वो वहां इकट्ठा हो गए। कैसी सुंदर बच्ची है, फ्रेडरिको अनुरागपूर्ण स्वर में बोला। किसी दिन ऐसा ही एक सुंदर बच्चा हमारा भी होगा। मारिया मुस्कुराई। उसने अपने एक हाथ की पांच और दूसरे हाथ की दो उंगलियां अपने पति के सामने कर दी। सात बच्चे, फ्रेडरिको नेत्र फैलाकर बोला। सांता मारिया, तुम सात बच्चे चाहती हो? मारिया हंसी। उसने इंकार में सिर हिलाया। हाँ, ये हुई ना बात, मैं तो डर ही गया था। मारिया ने उसे इशारे से फिर कुछ समझाना चाहा, लेकिन फ्रेडरिको के पल्ले कुछ नहीं पड़ा। फिर मारिया ने भी कोशिश छोड़ दी। फिर वो मारिया को स्टॉल पर छोड़कर वहां से हट गया। वो बच्चों की रेलगाड़ी के पास पहुंचा। वहां रेलगाड़ी के ही नाप के छोटे से प्लेटफॉर्म पर पेड्रो खड़ा था। वो बूढ़ा आदमी था और उसके सर्कस के दिनों का साथी था। अभी आए हो? फ्रेडरिको तनी कठोर स्वर में बोला। हाँ, पेड्रो बोला। मैंने तुम्हें कहा था सुबह जल्दी आना और आकर इंजन ठीक करना।
इंजन मैं रात को ठीक करके गया था बेटा। रात को? हाँ, मैं ढाई बजे तक यहीं था। जॉइंट व्हील में भी थोड़ा सा नुक्स था, मैंने वो भी ठीक कर दिया है। और मैरी गो राउंड? वो तो पहले से ही ठीक था, फिर भी मैंने चलाकर तसल्ली कर ली है। ओ, फ्रेडरिको शर्मिंदगी भरे स्वर में बोला। वो महसूस कर रहा था कि उसने वृद्ध पेड्रो से कठोरता से पेश नहीं आना चाहिए था। इंजन कैसे ठीक हुआ? क्या मिस्त्री बुलाया था? नहीं, मैंने ही ठीक कर लिया था। तुमने ठीक कर लिया था? कैसे? तुक्का लग गया। लेकिन रात के ढाई बजे तक काम भी तो करना पड़ा तुम्हें पेड्रो। उसकी चिंता मत करना, मैं बूढ़ा आदमी हूं, मुझे नींद वैसे भी कम आती है। हम्म, वो एक क्षण ठिठका और फिर बोला, गाड़ी के साथ कुछ गुब्बारे फुलाकर बांध दो और अपनी रिंग मास्टर वाली पोशाक पहन लो, बच्चे खुश होंगे। अच्छा, और तुम जायंट व्हील संभालो, गाड़ी तरुण चलाएगा। ठीक है। वो है कहाँ? अभी तो आया नहीं वो। बहुत लापरवाह लड़का है वो, पता नहीं आएगा या नहीं। नहीं आएगा तो अभी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तब गाड़ी भी मैं संभाल लूंगा। नहीं, तब तुम मैरी गो राउंड संभालना, गाड़ी मैं संभाल लूंगा। जैसे तुम ठीक समझो। तरुण तरुण नांगिया एक लगभग चौबीस साल का नौजवान था जिसे फ्रेडरिको ने कुछ ही दिन पहले रखा था, लेकिन अभी तक तरुण पर विश्वास नहीं बैठ पाया था। पेड्रो जायंट व्हील की तरफ बढ़ चला। इंजन को खुद चलाकर देखने की नीयत से वो इंजन पर चढ़ गया। उसने डीजल का इंजन चालू किया और उसकी सीटी बजाने वाली डोरी खींची। सीटी बजाने की देर थी कि प्लेटफॉर्म पर बच्चों का जमघट लग गया। पहले तो उसने बच्चों को भगा देने का ख्याल किया, लेकिन फिर उसने इरादा बदल दिया। अच्छा था इसी बहाने मालूम भी हो जाता इंजन ठीक था या नहीं। उसने बच्चों से रेल की सवारी के कूपन इकट्ठे किए और उन्हें रेलगाड़ी के खिलौने जैसे नन्हे नन्हे डिब्बों में चढ़ा दिया। फिर वो स्वयं भी इंजन पर सवार हुआ। उसने इंजन चालू किया। गाड़ी धीरे धीरे चलने लगी। बच्चे खुशी से किलकारियां मारने लगे। रेलगाड़ी जब कोल्ड ड्रिंक के स्टॉल के सामने से गुजरी तो मारिया ने उसकी तरफ हाथ हिलाया। फ्रेडरिको ने भी हाथ हिलाया और सोचने लगा, मारिया ने उसे सात उंगलियां क्यों दिखाई थी? सात बच्चों की इच्छा करके क्या उसने ये सोचा था कि इतने पेट में कैसे भरेंगे? जब उसने रेलगाड़ी वापस प्लेटफॉर्म पर लाकर खड़ी की तो पाया कि पौने दस बज चुके थे। वो इंजन में से उतरा और मारिया के पास पहुंचा। उसने मारिया से वो हैंडबैग हासिल किया जिसमें जोकर का लिबास था और बैंक की बगल में मौजूद रेस्टोरेंट के क्लॉक रूम में जा घुसा। बैग में से उसने जोकर के मेकअप का सामान निकाला और शीशे के सामने खड़ा होकर बड़ी सावधानी से अपने चेहरे को सर्कस के परंपरागत जोकर के चेहरे में परिवर्तित करने लगा। उसने अपने सारे चेहरे पर सफेद रंग मला, लाल रंग के होंठों के और उसके आसपास के भाग को इस प्रकार रंगा कि होंठ आकार से बड़े बड़े लगने लगे। माथे पर लाल रंग मला। अंत में उसने अपने रंगे हुए गालों पर आंसू की एक एक बूंद बनाई और फिर जोकर की पोशाक पहन ली। जोकर का मेकअप करते समय वो हमेशा एक उदास जोकर बनने की कोशिश करता था। पता नहीं क्यों उसे खुद जोकर बनना पसंद नहीं था। फिर अपने उतरे हुए कपड़े बैग में भरकर बाहर निकला। बाहर तब तक खूब भीड़ हो गई थी। उसे देखते ही शोर मचाते, किलकारियां मारते बच्चे उसके पीछे लग गए। अपनी हल्की सी लंगड़ाहट भरी चाल के साथ वो उनके आगे चलता रहा। बच्चों का उस प्रकार का मनोरंजन करना भी शॉपिंग सेंटर वालों के साथ हुए उसके अनुबंध का एक हिस्सा था। उसने दूर से देखा, मैरी गो राउंड के घोड़ों पर और जायंट व्हील की पालकियों पर बच्चे चढ़े हुए थे और रिंग मास्टर की पोशाक पहने पेड्रो दोनों को चला रहा था। प्रत्यक्षतः तरुण तब तक भी वहां नहीं पहुंचा था। तभी उसे अपने पीछे से एक कार का हॉर्न सुनाई दिया। बच्चों की सुरक्षा के ख्याल से आतंकित वो एकदम वापस घूमा। अपने पीछे मौजूद बच्चों को वो जल्दी से कार के रास्ते से परे हटा देना चाहता था, लेकिन हड़बड़ाहट में वो इतनी जल्दी घूमा कि उसकी नकली टांग घुटने के पास से बड़े अप्राकृतिक तरीके से सामने को मुड़ गई। उसका संतुलन बिगड़ गया और वो मुंह के बल नीचे गिरा। उसने घूम कर देखा तो पाया कि उसके पीछे रास्ते पर बैंक की बख्तरबंद गाड़ी मौजूद थी। वो गाड़ी शॉपिंग सेंटर में बने बैंक को रुपए का आदान प्रदान करने वहां आती थी। उस रोज वो बैंक की नई चालू हुई ब्रांच में रुपया छोड़ने आई मालूम होती थी।
फ्रेडरिको उस बख्तरबंद गाड़ी को और उसके स्टाफ को खूब जानता पहचानता था। गाड़ी का ड्राइवर मोहर सिंह नाम का एक अधेड़ अवस्था का साधारणतया खुश मिजाज और नेक नियत आदमी था, लेकिन उसके दोनों गार्ड उसे कभी पसंद नहीं आए थे। वे दोनों रमेश और उमेश सक्सेना नाम के सगे भाई थे, जिनमें से छोटा भाई उमेश सक्सेना तो एक नंबर का कमीना था। किसी ताजे ताजे हुए नौजवान वाली ढिठाई और धृष्टता उसमें साफ झलकती थी। ऊपर से पुलिसियों वाली वर्दी पहनता था और कमर में रिवॉल्वर बांधकर रखता था, जिसकी वजह से वो और अकड़ू दिखाई दिखता था। उसका बड़ा भाई रमेश उसको कोई तहजीब सिखाने के स्थान पर खुश होता था कि उसका छोटा भाई कितना हेकड़ और रोबीला था। पिछले हफ्ते तक फ्रेडरिको का वो कार्निवल बैंक के लिंक रोड पर स्थित हेड ऑफिस की बगल में लगा हुआ था। पिछले हफ्ते उमेश ने कार्निवल में आकर न केवल मारिया को छेड़ा था, बल्कि उसके साथ बेहुदी शरारत भी की थी। उसने मारिया के स्टॉल पर जाकर उससे पाइनएप्पल जूस हासिल किया था और फिर काउंटर पर से आगे को झुककर उसने मारिया के एक गाल पर चिकोटी काट ली थी। मारिया की चीख सुनकर जब तक फ्रेडरिको वहां पहुंचा था, तब तक उमेश सक्सेना मारिया के पास से परे हट चुका था। बेचारी गूंगी मारिया बड़ी कठिनाई से फ्रेडरिको को समझा पाई थी कि उमेश ने क्या किया था। फ्रेडरिको का खून खौल उठा था। वो बड़े कहर भरे अंदाज में उमेश पर झपटा था, लेकिन लोगों ने बीच बचाव कर दिया था। फ्रेडरिको तब उमेश पर हाथ तो नहीं डाल सका था, लेकिन उन सब के सामने चेतावनी दी थी कि अगर फिर कभी उसने मारिया के साथ कोई बेहुदी हरकत करने की कोशिश की तो उसे जान से मार डालेगा। मोहर सिंह ने ड्राइवर के कैबिन की खिड़की से बाहर झांका और खेदपूर्ण स्वर में बोला, इतनी जोर का हॉर्न मैंने नहीं बजाया था। गोवानी ये छोकरा शरारत से बास नहीं आता। ससुरे ने खामखा यूं हॉर्न बजा दिया। फ्रेडरिको ने देखा मोहर सिंह के बगल में बैठा उमेश बंदर की तरह दांत निकालकर हंस रहा था। उसने कैबिन की अपनी तरफ वाली खिड़की से सिर बाहर निकाला और चिल्लाकर बोला, अबे लंगड़े, अब उठ तो सही, रास्ता तो छोड़। उमेश मोहर सिंह झिड़की भरे स्वर में बोला, देख लेना चाचा, उमेश बोला, आज मैं इसकी बीवी के दूसरे गाल पर भी चिकोटी काट कर ही जाऊंगा। उमेश, मोहर सिंह पहले से ज्यादा झिड़की भरे स्वर में बोला, बकवास मत करो। अच्छा बाबा, उमेश मूर्खतापूर्ण स्वर में बोला, बकवास नहीं करता, लेकिन इसकी बीवी के साथ तो जरूर करूंगा जो मैंने अभी करने के लिए कहा है।
तुम नहीं मानोगे? अच्छा अच्छा, तुम गाड़ी आगे बढ़ाओ। मोहर सिंह बख्तरबंद गाड़ी को रास्ते पर गिरे पड़े फ्रेडरिको की बगल से गुजार कर ले गया। फ्रेडरिको खून का घूंट पीकर रह गया। फिर उसने अपनी नकली टांग टटोली तो पाया कि जो फीते उसे उसकी जान के साथ बांधते थे वो ढीले पड़ गए थे। वो उन्हें खोलकर उन्हें कसकर बांधने की कोशिश करने लगा। तभी उसने अनुभव किया कि एक नन्हा सा हाथ उसकी जोकर की पोशाक को खींच रहा था। उसने सिर उठाया। उसने देखा घाघरा चोली वाली वही छोटी सी बच्ची उसके सामने खड़ी थी जिसने मारिया को आंटी कहकर पुकारा था। जोकर अंकल के शरीर को चोट लगी है क्या? वो मीठे स्वर में बोली। शरीर को नहीं बेटा, फ्रेडरिको भर्राए स्वर में बोला, स्वाभिमान को चोट लगी है। आंसू वाले जोकर अंकल उठो। तब तक फ्रेडरिको अपनी नकली टांग फिर मजबूती से बांध चुका था। तुम्हारा नाम क्या है बेटा? जय ललिता, बच्ची बोली। जय ललिता आयंगर। जाओ जाकर खेलो जय ललिता। अच्छा आंसू वाले जोकर अंकल। और बच्ची वहां से भाग गई। फ्रेडरिको लंगड़ाता हुआ आगे बढ़ा और दांत पीसता हुआ बोला, मैं कमीने का खून कर दूंगा, मैं नहीं छोड़ूंगा उसे। तब तक शॉपिंग सेंटर पर भी भीड़ हो गई थी। पहले हासिल होने वाले डिस्काउंट के इच्छुक हर उम्र के खरीदार वहां पहुंच चुके थे और अभी और पहुंच रहे थे। बैंक की बख्तरबंद गाड़ी, जिसको साधारणतया बैंक के दरवाजे के एकदम सामने खड़ा करने का दस्तूर होता था, आज वहां भी बेतहाशा भीड़ की वजह से बैंक के दरवाजे तक नहीं पहुंच पाई थी। वो धीरे धीरे गोल घूमते मैरी गो राउंड और कोल्ड ड्रिंक्स के स्टॉल के बीच में खड़ी थी। उसके देखते देखते मोहर सिंह और उमेश सक्सेना गाड़ी के ड्राइविंग कैबिन के अपनी अपनी तरफ के दरवाजे खोलकर बाहर निकले। दोनों के हाथ अपनी पेटियों के साथ बंधे होलेस्ट्रो में रखे रिवॉल्वर पर थे। दोनों बख्तरबंद गाड़ी के पृष्ठ भाग में पहुंचे। मोहर सिंह ने पिछले दरवाजे पर दस्तक दी। पिछले दरवाजे के दोनों पट फौरन खुले और दरवाजे पर रमेश सक्सेना प्रकट हुआ। उसके दोनों हाथों में कैनवस के दो बड़े बड़े झोले थे। उमेश ने अपने बड़े भाई के हाथ से दोनों झोले ले लिए। रमेश ने दरवाजा भी बंद कर लिया। रमेश झोले उठाए बैंक की तरफ बढ़ा। मोहर सिंह रिवॉल्वर की मूठ पर हाथ रखे उसके साथ चलने लगा।
फ्रेडरिको कोल्ड ड्रिंक्स के स्टॉल के पिछवाड़े में बने एक छोटे से कैबिन में पहुंचा। वहां उसने अपने कंधे पर लटका बैग एक और रख दिया और फिर एक कोने में पड़े लकड़ी के एक संदूक का ताला खोला। संदूक में से उसने एक रिवॉल्वर निकाली और उसे अपनी जोकर की पोशाक की जेब में रख लिया। वो रिवॉल्वर उसके बाप की थी और उसको इस्तेमाल करने का ख्याल उसे कभी नहीं आया था। लेकिन पिछले हफ्ते की उमेश, जो अब तक उसके घर की अलमारी में उपेक्षित सी पड़ी रहती थी, निकाली थी। उसे तेल वगैरह देकर साफ किया था और फिर उसे कार्निवल के उस संदूक में रखना शुरू कर दिया था। वो कैबिन के बाहर निकला। उस घड़ी वो इस बात के लिए दृढ़ प्रतिज्ञ था कि अगर उमेश ने मारिया के साथ कोई भी शरारती हरकत की तो वो उसे शूट कर देगा। कैबिन के पहलू से होता हुआ वो सामने की तरफ बढ़ा। कुछ क्षण वो मारिया के ही आसपास रहना चाहता था। वो देखना चाहता था कि उमेश क्या करता था। उसके देखते देखते उमेश स्टॉल पर पहुंचा। मोहर सिंह स्टॉल से थोड़ा परे ठिठक गया था। उसकी चौकन्नी आंखें भीड़ में चारों तरफ यूं फिर रही थी जैसे किसी शरारती तत्व को पहचानने की कोशिश कर रही हों। उमेश ने मारिया से कोल्ड ड्रिंक्स की मांग की। मारिया ने फौरन मशीन में से एक गिलास पाइनएप्पल जूस निकाला और गिलास उसके सामने रख दिया। फ्रेडरिको धड़कते दिल से देखता रहा कि उमेश आगे क्या करता था। उसका हाथ अपने आप पोशाक की जेब में पड़ी रिवॉल्वर की मूठ से जा लिपटा था। वो गोली चलाने से बचना चाहता था, लेकिन अगर उमेश बाज नहीं आया तो वो उसे छोड़ने वाला नहीं था। लेकिन उमेश ने मारिया पर हाथ डालने की कोशिश नहीं की। उसने काउंटर पर से पाइनएप्पल जूस का गिलास उठाया, एक ही सांस में उसे खाली किया और गिलास काउंटर पर रख दिया। फिर उसने सैल्यूट की शक्ल में दो उंगलियां अपने माथे से लगाकर मारिया का धन्यवाद किया और फिर कैनवस के झोले एक ही हाथ में थाम कर वहां से चल दिया। फ्रेडरिको ने महसूस किया कि उसका सारा जिस्म पसीना पसीना हो गया था। उमेश स्टॉल के पास से हट गया तो उसने शांति की एक लंबी सांस ली। रिवॉल्वर की मूठ से लिपटा उसका हाथ अपने आप ही वहां से हट गया। वो रेलगाड़ी की तरफ बढ़ा। एकाएक एक औरत की चीख से वातावरण गूंज उठा। फ्रेडरिको ठिठक कर घूमा। उसने देखा बैंक की ओर बढ़ता हुआ उमेश एकाएक रास्ते में ही रुक गया था। उसकी टांगें यूं मुड़ने लगी थी जैसे उसका भार ना संभाल पा रहा हो। अपने को धराशायी होने से बचाने के उपक्रम में उसने समीप से गुजरती एक औरत की बांह थाम ली थी, जो कि उसकी उस अप्रत्याशित हरकत से घबराकर चीख उठी थी।
फ्रेडरिको को दूर से भी दिखाई दे रहा था कि उमेश का चेहरा एकाएक लाल हो गया था और यूं खींच गया था जैसे वो भारी तकलीफ में हो। फिर उसने औरत की बांह छोड़ दी और वो बड़े आतंकित भाव से यूं अपनी वर्दी के कोट के गले तक बंद बटन खोलने की कोशिश करने लगा, जैसे उसका दम घुट रहा हो। फिर एकाएक वो सड़क पर ढेर हो गया। उसके हाथ में थमे कैनवस के दोनों झोले एक और लुढ़क गए। एक झोले ने एक बार कलाबाजी सिखाई और फिर पता नहीं कैसे उसका मुंह खुल गया। कुछ नोट झोले में से निकलकर बाहर बिखर गए। जो औरत चीखी थी, एकाएक वो उत्तेजित भाव से बोली, अरे भाई देखो इसे क्या हो गया है, मदद करो बेचारे की, ये तो यूं तड़प रहा है जैसे इसे गोली लगी हो। मोहर सिंह झोले से बाहर गिरे नोट इकट्ठे कर रहा था। उमेश की तरफ झांकने से भी पहले उसने सारे नोट इकट्ठे करके वापस झोले में भरे और उसका मुंह बंद दिया। फिर वो घुटनों के बल उमेश के पास बैठ गया। तब तक नीचे गिरे उमेश के चारों ओर उत्सुक भीड़ का घेरा बन गया था। हर कोई मुंह बाएं जमीन पर पड़े उमेश को देख रहा था। उमेश, उमेश, मोहर सिंह उसे कंधे से पकड़कर झिंझोड़ता हुआ पूछ रहा था, क्या हुआ बेटा? पता नहीं, उमेश फंसे स्वर में बोला, एकदम से ही कुछ हो गया है मुझे। मुझे अपने भीतर आग लगी मालूम हो रही है, लेकिन बाहर से ठंडक महसूस हो रही है। मोहर सिंह एक क्षण हिचकिचाया, फिर उसने कैनवस के दोनों झोले उठाए और बख्तरबंद गाड़ी की तरफ लपका। गाड़ी के पिछले दरवाजे के सामने पहुंचकर वो जोर जोर से उस पर दस्तक देने लगा। दरवाजा फिर खुला और उस पर रमेश प्रकट हुआ। रमेश, मोहर सिंह फौरन घबराए स्वर में बोला, तुम्हारे भाई को कुछ हो गया है। क्या? रमेश आतंकित भाव से बोला। पता नहीं, लेकिन वो तो जमीन पर गिर पड़ रहा है और मछली की तरह तड़प रहा है। हे भगवान! रमेश फौरन गाड़ी से बाहर कूद पड़ा। अभी तो वो ठीक था, उसे अभी अभी कुछ हुआ है। कहता है उसे अपने भीतर आग लगी महसूस हो रही है। हे भगवान! रमेश ने मोहर सिंह के हाथ से कैनवस के दोनों झोले झपटे और उन्हें गाड़ी के भीतर फेंक दिया। फिर उसने गाड़ी के दोनों दरवाजे बंद करके उन पर ताला लगाया और मोहर सिंह के साथ उधर भागा जिधर जमीन पर पड़ा उसका भाई तड़प रहा था। उमेश उसके समीप पहुंचते ही रमेश व्याकुल भाव से बोला, क्या हुआ?
उमेश बड़ी मेहनत से बोल पाया। उसने अपने भाई को भी वही कुछ बताया जो वो मोहर सिंह को बता चुका था, लेकिन एक बात ऐसी थी जो उसने पहले नहीं कही थी। भैया, वो बड़ी कठिनाई से कह पाया, मुझे जो कुछ हुआ है उस साले गोवानी की बीवी का पाइनएप्पल जूस पीकर हुआ है। रमेश ने अपने इर्द गिर्द जमा भीड़ पर निगाह फिराई और फिर याचनापूर्ण स्वर में बोला, खड़े खड़े तमाशा मत देखो भाई लोगों, भगवान के लिए किसी डॉक्टर को बुलाओ। भीड़ में से एक नौजवान आदमी आगे बढ़ा। मैं डॉक्टर हूं, वो बोला और रमेश की तरह उमेश के पास उकड़ू होकर बैठ गया। क्या ऐसा दौरा इसे कभी पहले भी पड़ा है? नहीं, उमेश बोला, कभी नहीं। इसे लू तो नहीं लग गई, मोहर सिंह ने बोला। लू लगने लायक गर्मी कहाँ है आज, रमेश बोला। उमेश के पास उकड़ू बैठे व्यक्ति ने उसकी छाती टटोली, नब्ज देखी और उसके दहकते हुए चेहरे को अपने एक हाथ की पीठ से छुआ और फिर बोला, ये गर्मी लगने वाला केस नहीं है, इसे लू लगी होने वाले लक्षण दिखाई दे रहे हैं, लेकिन साथ ही ये पेट में भयंकर दर्द की भी तो शिकायत कर रहा है। मेरे ख्याल से ये फूड पॉइजनिंग का शिकार हुआ है। अरे भाई, रमेश व्यग्र भाव से बोला, अगर तुम डॉक्टर हो तो कुछ करो तो सही इसके लिए, यूं सिर्फ बात बनाने से क्या होगा। हौसला रखो रमेश, मोहर सिंह बोला, डॉक्टरों को उपचार से पहले निदान भी तो करना होता है। डॉक्टर साहब, रमेश व्याकुल भाव से अपने तड़पते हुए भाई की सूरत देखता हुआ बोला, इसे फूड पॉइजनिंग कैसे हो सकती है? खाया तो इसने कुछ है ही नहीं। तो फिर इसे जहर दिया गया है, डॉक्टर गंभीरता से बोला। इसकी जैसी हालत इस वक्त हो रही है वो जहर से ही होती है। इसे अस्पताल ले जाने का इंतजाम करो। लेकिन अभी तो कुछ करो डॉक्टर साहब, मोहर सिंह बोला। इसकी हालत से तो लगता है कि अस्पताल पहुंचने से पहले ही इसे कुछ हो जाएगा। कहीं से एक स्टमक पंप का इंतजाम करो, डॉक्टर बोला। वो क्या होता है? वो पेट में मौजूद सब कुछ बाहर निकालने के काम आता है। वो कहाँ मिलेगा? इसी ब्लॉक के सिरे पर डॉक्टर लोहानी का क्लिनिक है। डॉक्टर वहां नहीं भी होगा तो उसका कंपाउंडर जरूर होगा। तुम भागकर वहां चले जाओ और उसे कहना कि डॉक्टर आहूजा ने स्टमक पंप मंगवाया है। मोहर सिंह हिचकिचाया। चाचा, रमेश बोला, देर मत करो, जरा लपक कर जाओ, ये उमेश की जिंदगी का सवाल है। मोहर सिंह लगभग दौड़ता हुआ वहां से विदा हो गया। लंगड़ाता हुआ फ्रेडरिको जितनी तेज चल सकता था, चलता हुआ कोल्ड ड्रिंक्स के स्टॉल पर पहुंचा। वो काउंटर का तख्ता उठाकर भीतर दाखिल हुआ और अपनी पत्नी की बगल में जा खड़ा हुआ।
मारिया ने उलझनपूर्ण ढंग से उसकी ओर देखा। उसके पाइनएप्पल जूस के गिलास में तुमने तो कुछ नहीं डाल दिया था? फ्रेडरिको ने पूछा। मारिया ने बड़ी ज़ोर से इंकार में सिर हिलाया। फिर उसने मशीन में से जूस का एक गिलास मेरा और उसे खुद पीने लगी। उसके गिलास में जूस ही था और कुछ नहीं। मारिया ने अपने खाली गिलास की तरफ़ इशारा किया और सहमति में सिर हिलाया। कमाल है, ये बखेड़ा भी अभी होना था। मारिया खामोश रही। फिर फ्रेडरिको ने स्टॉल से बाहर की तरफ़ कदम उठाया, लेकिन मारिया ने कसकर उसकी बांह थाम ली। क्या चाहती हो? फ्रेडरिको बोला। मारिया ने कुछ इशारा किया। क्या मैं यहीं रुकूं? मारिया ने सहमति में सिर हिलाया। अच्छी बात है, रुक जाता हूँ। मौजूदा हालात में अब कोई काम धाम होता तो लगता नहीं। वहीं खड़े खड़े उसने फिर सक्सेना बंधुओं पर निगाह डाली। रमेश ने अपने नीचे गिरे पड़े भाई की वर्दी खोलकर उसे कमर तक नंगा कर दिया था और एक अखबार की सहायता से उसे हवा कर रहा था। डॉक्टर आहूजा ने अपने छोटे से मेडिकल बैग में से इंजेक्शन की सिरिंज निकाल ली थी और उमेश को कोई इंजेक्शन देने की तैयारी कर रहा था। सिरिंज इंजेक्शन के तरल पदार्थ से भर गई तो उसने उसकी सुई उमेश की बाह में भोंक दी। उसने पिस्टन दबाया और सुई वापस खींच ली। फिर वो बड़े गौर से उमेश के चेहरे पर इंजेक्शन की कोई प्रतिक्रिया तलाश करने की कोशिश करने लगा, लेकिन उसके चेहरे पर उम्मीद की रौनक नहीं आई। उसने उमेश की दोबारा नब्ज टटोली, फिर उसके दिल पर हाथ रखा और फिर एकाएक उठ खड़ा हुआ। क्या हुआ? रमेश आतंकित भाव से बोला। सॉरी, डॉक्टर बोला, अब स्टमक पंप की ज़रूरत नहीं रही, ये आदमी मर चुका है। ये कैसे हो सकता है? रमेश गला फाड़ कर चिल्लाया, ये नहीं हो सकता। सॉरी, डॉक्टर ने गंभीर स्वर में दोहराया। फिर बैंक की बख्तरबंद गाड़ी लुट गई। बाद में कम से कम 500 चश्मदीद गवाहों ने इस बात की तस्दीक की कि गाड़ी जोकरों ने लूटी थी। जोकरों की एक जैसी पोशाकें पहने कम से कम आधी दर्जन आदमी थे जो डकैती के लिए जिम्मेदार थे। लेकिन फ्रेडरिको लोगों के उस बयान से सहमत नहीं था। उसने अपने अतिरिक्त सिर्फ़ दो और जोकर ही देखे थे और लोगों का कहना था कि हर तरफ़ जोकर ही जोकर दिखाई दे रहे थे। उमेश की मौत की घोषणा के वातावरण ने पनपती किसी शरारत का पहला एहसास फ्रेडरिको को तब हुआ था जब उसे एकाएक बच्चों की रेल के इंजन की तीखी चीख सुनाई दी थी। उसने एक झटके से सिर उठाकर रेल की दिशा में देखा तो पाया कि रेल के नन्हे नन्हे डिब्बों में हंसते चिल्लाते किलकारियां मारते बच्चे भरे हुए थे और रेल अपने प्लेटफॉर्म से सरक रही थी। उसने जल्दी से इंजन की तरफ देखा तो पाया कि रेल के छोटे से इंजन पर उसी जैसी पोशाक पहने एक जोकर सवार था। फ्रेडरिको फौरन स्टॉल के पीछे से निकल और अपनी लंगड़ी चाल से कितनी तेज रेल की तरफ भाग सकता था, भागा। उसकी नकली टांग उस रोज उसे बेहद तंग कर रही थी। वो अभी कुछ ही कदम आगे बढ़ा था कि एकाएक एक नई आवाज ने उसका ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया। वो आवाज बख्तरबंद गाड़ी की तरफ से आई थी। वो ठिठका। उसने गाड़ी की दिशा में निगाह डाली। पिछली बार उसने गाड़ी की दिशा में देखा था जब उमेश सक्सेना उसमें से निकला था और उसका पिछला दरवाजा बंद करके उसमें ताला लगाकर अपने जमीन पर पड़े तड़पते भाई की तरफ भागा था। लेकिन उस वक्त गाड़ी का पिछला दरवाजा खुला था और उस खुले दरवाजे में भी उसी जैसी जोकर की पोशाक पहने और चेहरे पर उसी जैसा जोकर का मेकअप किए एक आदमी चढ़ा हुआ था। वो जोकर दरवाजे से जरा परे हटकर गाड़ी के भीतर खड़ा था और दोनों हाथों से नोटों की मुट्ठियां भरकर उन्हें बाहर हवा में उछाल रहा था। नोट हवा में उड़ रहे थे और वहां मौजूद सैकड़ों हजारों बच्चों, बूढ़ों और जवानों में तहलका मचा हुआ था। हर कोई हवा में उछल उछल कर नोटों को झपटने की कोशिश कर रहा था। लोग चिल्ला रहे थे और एक दूसरे को धक्का दे रहे थे। भारी आपाधापी और छीना झपटी मची हुई थी। हर कोई इसी कोशिश में लगा दिखाई दे रहा था कि ज्यादा से ज्यादा नोट उसी के काबू में आ जाएं। फ्रेडरिको बड़ी मुश्किल से उस भीड़ में ये देख पाया कि रमेश सक्सेना कहाँ था। वो गाड़ी से बहुत परे लोगों की भीड़ के एकदम पीछे मौजूद था। अपनी रिवॉल्वर निकालकर उसने हाथ में ले ली थी, लेकिन उतनी दूर से ना तो वो नोट लुटाते जोकर पर गोली चला सकता था और ना ही भीड़ उसे जोकर के करीब पहुंचने दे रही थी। वो पगलाए सांड की तरह लोगों को धकेल धकेल कर आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो चार कदम आगे बढ़ने में कामयाब होता था तो तीन कदम वापस धकेल दिया जाता था। इतनी भीड़ में से गोली चलाने में उसे इस रात का भी, इस बात का भी डर लगना अवश्यंभावी था कि गोली किसी और को न लग जाए। तभी फ्रेडरिको का ध्यान फिर रेलगाड़ी की ओर आकर्षित हुआ। रेल पर चढ़े बच्चों की किलकारियां एकाएक भय की चीखों में बदल गई थी। उसने देखा इंजन पर चढ़ा जोकर वहां से गायब था। वो रेल को अपनी साधारण रफ्तार से तिगुनी रफ्तार पर चालू करके इंजन पर से कूद कर उतर गया था और उस वक्त रेल की खतरे की हद तक तेज रफ्तार से डरकर बच्चे चीखे मार रहे थे।
फ्रेडरिको रेल की तरफ भागा। रेल की नन्ही नन्ही पटरियों पर रेलगाड़ी हिचकोले लेती हुई भाग रही थी। किसी भी क्षण रेल पटरी से उतर सकती थी या इतनी तेज रफ्तार की वजह से पटरी उखड़ सकती थी। हाफता लंगड़ाता फ्रेडरिको गोल घूमती रेल के रास्ते में पहुंचा। फिर ज्यों ही इंजन उसके सामने से गुजरा, वो उसके साथ साथ भागने लगा और फिर झपट कर उस पर चढ़ गया। चढ़ते समय उसकी बाहों को इतनी जोर का झटका लगा कि उसे उखड़ती हुई महसूस हुई, लेकिन उसने अपने हाथ में आ गई इंजन की रेलिंग नहीं छोड़ी। उसने जल्दी से ब्रेक लगाई और इंजन बंद किया। रफ्तार घटते ही बच्चों की भय भरी चीख पुकार भी घटने लगी। फिर गाड़ी रुक गई। वो इंजन की छत पर चढ़ गया। उस वक्त वो बख्तरबंद गाड़ी से बहुत दूर पहुंच चुका था। दूर कहीं से पुलिस के सायरन की आवाज आ रही थी, लेकिन अभी तक कोई पुलिस वहां पहुंची नहीं थी। रमेश सक्सेना अभी भी गाड़ी के पास पहुंचने की कोशिश कर रहा था और अभी भी बस दूर वापस धकेला जा रहा था। जोकर अभी भी गाड़ी पर चढ़ा हुआ था और हवा में नोट उछाल रहा था। लोगों में अभी भी आपाधापी मची हुई थी, धींगा मुश्ती हो रही थी। वो इंजन की छत से नीचे उतरा। उसने बच्चों को समझाया कि जब तक उसने माँ बाप उन्हें लेने ना आए, वो रेलगाड़ी में ही सवार रहे। फिर वो पूर्ववत लंगड़ाता हुआ बख्तरबंद गाड़ी की तरफ भागा। फिर उसके देखते देखते बख्तरबंद गाड़ी पर चढ़ा जोकर नीचे कूदा और एक और भागा। हवा में नोट अभी भी उड़ रहे थे। हर किसी का ध्यान नोटों की तरफ था और हर कोई उन्हें अपने काबू में करने की कोशिश में था, इसलिए किसी भी किसी का भी ध्यान उस जोकर की तरफ नहीं था। एक क्षण के लिए वो जोकर फ्रेडरिको की निगाह से ओझल हो गया, लेकिन फिर अगले ही क्षण वो उसे दोबारा दिखाई दिया। वो मैरी गो राउंड की दिशा में भाग रहा था। फ्रेडरिको ने महसूस किया कि अगर उसकी दोनों टांगें सलामत होती तो भी वो भागकर उस जोकर के पास नहीं पहुंच सकता था, लेकिन मैरी गो राउंड के पास पेड्रो मौजूद था। वो एक क्षण को ठिठका। उसने अपने दोनों हाथ भोंपे की तरह अपने मुंह के सामने किए और चिल्लाकर बोला, पेड्रो, पेड्रो, उस जोकर को पकड़ो। पेड्रो ने एक भी क्षण नष्ट नहीं किया। वो फौरन अपने सामने से गुजरते जोकर पर झपट पड़ा। उसके हाथ में जोकर की एक बांह आ गई। जोकर का भागना बंद हो गया, लेकिन उसने एक ही झटके में पेड्रो से अपनी बांह छुड़ा ली। पेड्रो फिर उस पर झपटा। तभी जोकर के हाथ में एक रिवॉल्वर प्रकट हुई।
नहीं, फ्रेडरिको आतंकित स्वर में चिल्लाया। जोकर के रिवॉल्वर ने कई बार आग उगली। फ्रेडरिको भौचक्का सा सामने देखता रहा। दो गोलियां उसने पेड्रो की छाती में धंसती देखी। उसके रिंग मास्टर की पोशाक का कोट खून से रंग गया। एक चीख सुनकर उसका ध्यान पेड्रो से परे गोद में बच्चा उठाए एक औरत की तरफ गया। दूर से फ्रेडरिको को खून की झलक तो मिली, लेकिन वो फिर भी नहीं समझ सका कि गोली उसके कहां लगी थी। वो धड़ाम से जमीन पर गिरी, लेकिन उसने अपनी छाती से चिपके बच्चे पर से अपनी पकड़ ढीली नहीं की। फ्रेडरिको भीड़ में रास्ता बनाता, गिरता पड़ता फिर आगे भागा। समीप पहुंचकर सबसे पहले उसने तेजी से घूमते मैरी गो राउंड और जायंट व्हील की मोटरें बंद की। फिर वो झपट कर जमीन पर पड़े बूढ़े पेड्रो के पास पहुंचा। उसकी छाती में से भल भल करके खून बह रहा था। पेड्रो, फ्रेडरिको ने अपनी दोनों बाहों का सहारा देकर उसे तनिक ऊंचा उठाया और उसका सिर अपनी गोद में रख लिया। पेड्रो, मैं, पेड्रो बड़ी कठिनाई से बोल पाया, मैं चला बेटा। नहीं पेड्रो नहीं। तभी जयललिता आयंगर नामक नन्ही सी लड़की वहां पहुंची और अपनी खूबसूरत आंखें फैलाकर उत्तेजित स्वर में बोली, मैंने सब कुछ देखा था। आंसू वाले जोकर अंकल, उस खराब जोकर ने ठाई ठाई की थी, जिससे वो अंकल भी लेट गए और वो आंटी भी लेट गई। आंटी का बेबी रो रहा है, आंसू वाले जोकर अंकल। तभी मारिया भागती हुई वहां पहुंची। उसने घायल स्त्री की बाहों में से रोते हुए बच्चे को ले लिया और उसे अपनी छाती के साथ लगाकर चुप कराने की कोशिश करती हुई अपने पति के समीप पहुंच गई। वो घुटनों के बल अपने पति के पास बैठ गई और आतंकित भाव से पेड्रो को देखने लगी। ये बचेगा नहीं, फ्रेडरिको असहाय भाव से गर्दन हिलाता हुआ बोला, इसकी छाती में दो गोलियां लगी हैं। मारिया रोने लगी। पेड्रो, फ्रेडरिको व्यग्र भाव से पेड्रो से संबोधित हुआ, क्या तुमने उस जोकर को देखा? हाँ हाँ देखा, पेड्रो हांफता हुआ बोला। देखते ही वो मुझे पहचाना हुआ सा लगा था। बेटा, मैं उसे तब नहीं पहचान पाया था, लेकिन अब मुझे याद आ रहा है वो कौन था। कौन था वो? छोकरा, छोकरा था वो। कौन छोकरा? पेड्रो ने उत्तर देने के लिए दोबारा मुंह खोला तो उसका मुंह खुला का खुला रह गया। उसकी आंखें पथरा गई और गर्दन एक और लटक गई। पेड्रो, फिर वो उसके कंधों को झिंझोड़ता हुआ चिल्लाया, पेड्रो।
तभी मारिया के गले से एक आतंक भरी चीख निकली। इससे पहले कि फ्रेडरिको कुछ समझ पाता, किसी भारी चीज का प्रहार उसकी खोपड़ी पर हुआ। उसका भेजा भन्ना गया और दर्द की एक लहर उसकी खोपड़ी से शुरू होकर उसके सारे जिस्म में दौड़ गई। बड़ी कठिनाई से उसने गर्दन घुमाकर देखा तो उसने हाथ में रिवॉल्वर लिए रमेश सक्सेना को अपने सिर पर खड़ा पाया। कमीने, रिवॉल्वर की नाल से उसकी खोपड़ी पर फिर प्रहार करता हुआ रमेश कहर भरे स्वर में चिल्लाया, कहां छुपाया है लूट का माल? कौन थे तेरे साथी? उसने एक और प्रहार किया। साले उल्लू के पट्टे, तेरी हिम्मत कैसे हुई हमारी गाड़ी लूटने की? उसने एक साथ दो तीन बार फ्रेडरिको की लहूलुहान हो उठी खोपड़ी पर किए और फिर मारिया की तरफ घुमा। और तू, तूने मेरे भाई को जहर दिया ताकि हमारा ध्यान बख्तरबंद गाड़ी की तरफ से बढ़ जाए। तेरा शरबत पीने से पहले तक मेरा भाई अच्छा भला था, तूने ही उसके शरबत में जहर मिलाकर उसकी जान ली है। तूने तूने। सुनील को डकैती की खबर अपने ही अखबार का सांध्य संस्करण पढ़कर हुई। सारी दोपहर वो प्रेस क्लब में अमेरिकन राजदूत की प्रेस कॉन्फ्रेंस में व्यस्त रहा था। उसके बाद वहीं बैठकर उसने अपनी रिपोर्ट लिखी थी। शाम को जब क्लब में शाम का अखबार आया तो उसे मालूम हो सका कि मुगल बाग में इतनी बड़ी घटना घट गई थी और उसके लिए उसी जान जॉन जोरो गाइलो फ्रेडरिको और उसकी पत्नी को जिम्मेदार ठहराया जा रहा था, जिनका पिछली रात को उसने इंटरव्यू लिया था और जो उस रोज के अखबार में उनकी तस्वीरों सहित छपा था। अखबार के लगभग सारे मुख्य पृष्ठ पर डकैती की खबर छपी थी। ऊपर डेढ़ इंच मोटे टाइप में बाएं सिरे से लेकर दाएं सिरे तक फैली सुर्खी थी। नेशनल बैंक की बख्तरबंद गाड़ी लुटी, सोलह लाख रुपए का सफाया, तीन मरे। अखबार के दाएं कोने में एक तीन कॉलम चौड़ी तस्वीर छपी थी, जिसमें जोकर की पोशाक पहने फ्रेडरिको अपनी खूबसूरत बीवी को अपनी एक बांह के सुरक्षात्मक घेरे में लिए बैठा था। मारिया की गोद में एक रोता हुआ बच्चा था। उसके सामने जमीन पर एक खून से लथपथ आदमी पड़ा था और पृष्ठभूमि में मैरी गो राउंड दिखाई दे रहा था। सुनील ने जल्दी जल्दी खबर पढ़ी। खबर के अनुसार उस रोज सुबह लगभग साढ़े दस बजे मुगल बाग में नए खुले शॉपिंग सेंटर में हजारों लोगों की भीड़ के सामने नेशनल बैंक की रुपया ढोने वाली बख्तरबंद गाड़ी लूट ली गई थी। चश्मदीद गवाहों का कहना था कि डकैती के दौरान कम से कम आधी दर्जन एक ही जैसी पोशाकें पहने जोकर घटनास्थल पर हर तरफ दिखाई देने लगे थे।
एक जोकर बख्तरबंद गाड़ी पर चढ़ गया था और मुट्ठियां भर भर कर नोट लुटा रहा था। प्रत्यक्षतः वो हरकत डकैती की तरफ से जनता का ध्यान बटाने के लिए की गई थी और कामयाब रही थी। इस प्रकार लगभग पचास हजार रुपए के नोट जनता में लुटाए गए थे और बाकी के सोलह लाख रुपए डकैत लूट ले जाने में कामयाब हो गए थे। पुलिस के एक प्रवक्ता के कथनानुसार उस डकैती के लिए कार्निवल का जॉन जोरो गाइलो फ्रेडरिको नामक गोवा के संचालक और उसकी पत्नी मारिया जिम्मेदार थे। डकैती की घटना से कुछ ही क्षण पहले मारिया ने गाड़ी के एक गार्ड उमेश सक्सेना को जहर मिला शरबत पिला दिया था, जिसकी वजह से वो घटना स्थल पर ही ढेर हो गया था। इसके अतिरिक्त सरस्वती देवी नामक एक लगभग तीस साल की महिला और कार्निवल का पेड्रो नामक एक कर्मचारी डकैतों की गोलियों का शिकार होकर जान से हाथ धो बैठे थे। पुलिस ने फ्रेडरिको और उसकी पत्नी को हिरासत में ले लिया था। सुनील ने अखबार एक तरफ फेंक दिया और उठ खड़ा हुआ। एक स्कूटर पर सवार होकर वो ब्लास के दफ्तर में पहुंचा। वो न्यूज एडिटर के ऑफिस में पहुंचा। उसने अमेरिकन राजदूत का प्रेस कॉन्फ्रेंस की रिपोर्ट उसके सामने रख दी। रॉय ने रिपोर्ट में बिना कोई दिलचस्पी दिखाई उसे एक और सरका दिया और बोला, मुगल बाग की डकैती के बारे में क्या मालूम पड़ा है तुम्हें? हाँ, मालूम पड़ा, सुनील बोला। उसने अपनी जेब से अपना लकी स्ट्राइक का पैकेट निकाला और एक सिगरेट सुलगाने लगा। डकैती के लिए उस आदमी को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है जिसका कल रात तुम इंटरव्यू लेकर आए थे। हाँ, मैंने पेपर में पढ़ा है, सुनील ढेर सारा धुआं उगलता हुआ बोला। अपने इंटरव्यू के दौरान वो आदमी क्या तुम्हें ऐसी खतरनाक दिन दहाड़े डकैती डालने में समर्थ आदमी लगा था? नहीं, मुझे ऐसा संकेत जरूर मिला था कि वो आदमी पैसे से तंग था, लेकिन इतना हौसलामंद तो वो मुझे नहीं लगा था कि वो इतनी बड़ी डकैती डाल सकता है। वो डकैती किसी अकेले आदमी का काम नहीं था, वो नहीं तो उसके संगी साथी हौसलामंद होंगे। हो सकता है। इंटरव्यू के दौरान मुझे इतना जरूर लगा था कि वो जिंदगी से खता खाया हुआ, हालात से तंग, कुंठा शिकार आदमी था। एक बार आवेश में उसने ऐसा कहा भी था कि उसका जी चाहता था कि मोटी रकम हासिल करने के लिए वो किसी साहूकार का गला काट दे, किसी रईस का घर लूट ले या किसी बैंक में डाका डाल दे। लेकिन हकीकत में अगर अगले ही दिन उसकी वो डकैती की नीयत होती तो ऐसी कोई बात इंटरव्यू के दौरान वो अपनी जुबान से हरगिज नहीं निकालता।
लेकिन पुलिस डकैती के लिए उसी को जिम्मेदार ठहरा रही है। मुझे विश्वास नहीं होता कि डकैती में उसका हाथ हो। वो अपनी पत्नी समेत गिरफ्तार हो चुका है। इस बारे में वो खुद क्या कहता है? वो तो अपने आप को सरासर निर्दोष बता रहा है, लेकिन ऐसा कहना उससे अपेक्षित ही है। आखिर तीन आदमियों की जान गई है और लूटी गई रकम अभी तक गायब है। वो अपना अपराध कबूल करेगा तो सीधा फांसी पर ही चढ़ जाएगा। अखबार में रिपोर्ट के साथ छपी तस्वीर किसने खींची थी? अर्जुन ने। क्या अर्जुन ऑफिस में है? हाँ होगा। जरा बुलाओ तो। रॉय ने घंटी बजाकर चपरासी को तलब किया और उसे अर्जुन को बुलाकर लाने के लिए कहा। एक मिनट बाद अर्जुन भीतर दाखिल हुआ और बड़े अदब से रॉय के सामने आ खड़ा हुआ। बैठो, रॉय बोला। अर्जुन सुनील के बगल में बैठ गया। अर्जुन, सुनील उससे संबोधित हुआ, क्या डकैती तुम्हारे सामने पड़ी थी? मेरे सामने नहीं, अर्जुन बोला, यूं कहिए कि मेरी मौजूदगी में पड़ी थी। क्या फर्क हुआ? दरअसल मैं शॉपिंग सेंटर की इमारत के अंदर था, बहुत सारा हंगामा हो चुका था, तो मुझे मालूम हुआ था कि बाहर क्या गुल खिल रहा था। आई सी, क्या देखा था तुमने? एकदम कयामत का नजारा देखा था गुरुजी। ऐसी मार धाड़, आपाधापी और छीना झपटी मैंने अपनी जिंदगी में कभी नहीं देखी थी। कुछ नोट पब्लिक में लुटाकर वहां वो माहौल पैदा कर देना डकैती का सबसे मास्टर चीफ आइडिया था। वहां नोटों की ऐसी लूट मची थी कि लोग पागल हो गए थे, अपने सुध बुध खो बैठे थे। लोग हवा में तो नोट पकड़ ही रहे थे, एक दूसरे से नोट छीन रहे थे, एक दूसरे के कपड़े फाड़ रहे थे, आपस में मारपीट कर रहे थे। क्या बच्चे क्या बड़े, हर कोई इसी कोशिश में था कि ज्यादा से ज्यादा नोट उसकी गिरफ्त में आ जाएं। बाद में जब पुलिस वहां पहुंची तो एक बार भी वो भी भीड़ को काबू नहीं कर सकी। पुलिस ने लोगों को नोट, नोट लूटने से रोकना चाहा तो लोग पुलिस पर ही टूट पड़े। बाद में वहां आंसू गैस छोड़ी गई तो तब कहीं जाकर लोग छितराए और वहां शांति हुई। उस दौरान फ्रेडरिको कहाँ था? क्या पता कहाँ था। पगलाए हुए हजारों लोगों में एक फ्रेडरिको की ओर ध्यान देना कहाँ मुमकिन था। वैसे पुलिस का कहना है कि वो जरूर उस वक्त डकैती का माल कहीं छुपा रहा होगा। बाद में वो मुझे मैरी गो राउंड के सामने वैसे ही बैठा मिला था जैसे वो पेपर में छपी तस्वीर में दिखाई दे रहा है।
जरा पेपर मंगवाओ, सुनील रॉय से बोला। मेरे पास है, रॉय बोला। उसने एक ट्रे में से ब्लास्ट का उस रोज का इवनिंग एडिशन निकालकर सुनील के सामने रख दिया। सुनील ने पेपर को मुख्य पृष्ठ पर छपी तस्वीर की तरफ से अर्जुन के सामने किया और बोला, ये फ्रेडरिको के चेहरे पर और इसकी जोकर की पोशाक पर काली काली लकीरें कैसी खींची हुई हैं? ये खून है, अर्जुन बोला। खून? हाँ, उमेश सक्सेना नामक जो गार्ड जहर से मरा है, उसके भाई ने फ्रेडरिको को बहुत मारा था। लोगों ने उसे पकड़ नहीं लिया होता तो शायद वो फ्रेडरिको को जान से ही मार डालता। ऐसा क्यों किया उसने? क्योंकि वो फ्रेडरिको को ही डकैती और अपने भाई की मौत के लिए जिम्मेदार मान रहा था। और उसकी बीवी ने क्या कहा इस बारे में? उसने क्या कहना था, वो तो गूंगी है, आप शायद भूल गए हैं। जी हाँ, अर्जुन खामोश रहा। तुमने वहां यही एक तस्वीर खींची थी जो छपी है? नहीं, और भी खींची थी, क्या दिखाऊं? बाद में दिखाना। और क्या जाना तुमने वहां से? कुछ भी नहीं। तुमने वहां कितने जोकर देखे थे? मैंने तो इस बारे में खास ध्यान नहीं दिया था, लेकिन पुलिस ने जब लोगों से पूछताछ की थी तो उन्हें बताया कि वे कई थे। तुम्हें कितने दिखाई दिए थे? मुझे तो फ्रेडरिको के अलावा एक वही और जोकर दिखाई दिया था जो बख्तरबंद गाड़ी पर चढ़ा नोट लुटा रहा था। यानी कि फिलहाल ये भी कहना कठिन है कि ये कितने आदमियों का काम था। जी हाँ। बख्तरबंद गाड़ी यूं लावारिस कैसे हो गई थी? ये भी डकैती की योजना का एक हिस्सा था कि बख्तरबंद गाड़ी लावारिस रह जाए। अच्छा? जी हाँ, गाड़ी के साथ तीन आदमी थे, एक मोहर सिंह नाम का ड्राइवर और उमेश सक्सेना नाम के दो गार्ड। उमेश जब जहर की वजह से तड़पने लगा था तो वहां एक डॉक्टर पहुंचा था जिसने अपना नाम आहूजा बताया था। उसने मोहर सिंह को पड़ोस के एक डॉक्टर से स्टमक पंप लेने भेज दिया था। इस प्रकार तीनों में से दो आदमी यूं बख्तरबंद गाड़ी से परे हो गए थे और तीसरा रमेश सक्सेना अपने मरते हुए भाई के सिरहाने बैठ गया था। उस वक्त उस बख्तरबंद गाड़ी से ज्यादा महत्वपूर्ण अपने भाई की जिंदगी लग रही थी। असल में तो उसे गाड़ी के भीतर माल के पास होना चाहिए था, लेकिन अपने भाई के साथ गुजरे हादसे की वजह से वो अपनी ड्यूटी भूल गया था और गाड़ी को लावारिस छोड़कर भाई के पास पहुंच गया था।
वो डॉक्टर क्या कहता है? कुछ भी नहीं। क्या मतलब? डकैती की आपाधापी में वो कहीं खिसक गया था। पुलिस को अभी तक नहीं मालूम हो सका है कि वो कौन था या डॉक्टर था भी या नहीं। कहीं वो भी तो डकैतों का संगी नहीं था। हो सकता है। पुलिस ने इस संभावना पर विचार किया है कि शायद वो इनसाइड जॉब हो। ये इनसाइड जॉब नहीं हो सकता भाई साहब। बख्तरबंद गाड़ी का ड्राइवर मोहर सिंह यही नौकरी करता बूढ़ा हो गया है। गार्डों में से एक तो मर गया है, दूसरा बैंक का रुपया लूटने के लिए अपने ही भाई को जहर देकर मार डाले, ये नहीं हो सकता। तुम ठीक कह रहे हो। फिर कुछ क्षण खामोशी रही। इस सिलसिले में मेरे लिए क्या आज्ञा है? फिर सुनील रॉय से संबोधित हुआ। तुम फ्रेडरिको से एक और इंटरव्यू हासिल करने की कोशिश करो, और रॉय बोला। पुलिस मुझे उसके पास भी नहीं फटकने देगी। शायद फटकने दे। तुम्हारी गैर हाजिरी में यहाँ इंस्पेक्टर प्रभु दयाल का फोन आया था। वो आज सुबह के ब्लास्ट के फीचर सेक्शन में छपे फ्रेडरिको के इंटरव्यू के बारे में तुमसे बात करना चाहता है। ये तो वो खास तौर से जानना चाहता है कि ऐसा इत्तेफाक क्यों कर हुआ कि जिस आदमी का कल शाम तुमने इंटरव्यू लिया, उसी ने अगली सुबह इतना बड़ा गुल खिला दिया। तुम उससे बात करो और बातचीत के दौरान इतना अच्छा माहौल पैदा करो कि वो तुम्हें फ्रेडरिको से मिल लेने दे। Sunil, do something. You want me to butter him? Anything, anything that will derive result. Polish his apples, tickle his balls, find his banana, anything, understand? Sunil खामोश रहा। सुनील, मुझे कल के पेपर में तस्वीर का गिरफ्तार आदमी की ओर का रुख छापना है। तुम आज रात तक किसी भी तरह मुझे फ्रेडरिको का इंटरव्यू हासिल करके दो। पुलिस वैसे भी उसे प्रेस से छुपाई नहीं रख सकती, सुनील बोला। हो सकता है, लेकिन मुझे उसका इंटरव्यू आज चाहिए, अगले हफ्ते नहीं। ठीक है, मैं कोशिश करता हूं। कोशिश नहीं, ये काम तुम्हें करना ही है। अच्छा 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 नहीं, तुमने ये काम। सुनील उठकर खड़ा हो गया। क्या हुआ? रॉय हैरानी से बोला। वही जो हमेशा होता है, सुनील कठोर स्वर में बोला। क्या हमेशा होता है? क्या तुम्हें नहीं मालूम? अरे भाई क्या? तुम्हारे रिकॉर्ड की सुई अटक गई है, अब ये एक ही बात बार बार दोहराता चला जाएगा। रॉय हड़बड़ाया। उसने आहत भाव से सुनील की ओर देखा और बेचैनी से पहलू बदला। तुम जरा मेरे साथ चलो, सुनील अर्जुन से बोला। अर्जुन उठा। उसने रॉय का अभिवादन किया और सुनील के साथ हो लिया।
बाकी तस्वीरें कहाँ हैं? गलियारे में चलते हुए सुनील ने पूछा। मेरे बैग में है, अर्जुन बोला। आप अपने कैबिन में चलिए, मैं लेकर आता हूँ। सुनील ने सहमति में सिर हिलाया और आगे बढ़ गया। वो अपने कैबिन में पहुंचा। उसने एक सिगरेट सुलगा लिया और उसके छोटे छोटे कश लगाता हुआ अर्जुन की प्रतीक्षा करने लगा। दो मिनट बाद अर्जुन वहां पहुंचा। उसने एक खाली लिफाफा सुनील के सामने रख दिया और एक कुर्सी पर बैठ गया। सुनील ने बड़ी गौर से उन तस्वीरों को देखा, लेकिन उसके पहले कोई ऐसी बात नहीं पड़ी जिसका उसकी निगाह में कोई महत्व होता। एकाएक सुनील ने तस्वीरें वापस लिफाफे में धकेल दी और अर्जुन से पूछा, पुलिस को यह पक्का विश्वास है कि उमेश सक्सेना नाम के उस गार्ड को जहर मारिया ने ही दिया था? जी हाँ, अर्जुन बड़ी संजीदगी से बोला, इसी वजह से तो वो गिरफ्तार है। क्या कोई ऐसा चश्मदीद गवाह है जिसने उसे पाइनएप्पल जूस में उमेश सक्सेना वाले गिलास में जहर मिलाते देखा हो? ऐसा कोई गवाह तो नहीं है, लेकिन गुरुजी हालात बताते हैं कि ये हो ही नहीं सकता कि उसके अलावा किसी और ने उस गार्ड को जहर दिया हो। लेकिन फिर भी पहले जरा मेरी पूरी बात सुन लीजिए। बेहतर। अपनी तफ्तीश के दौरान पुलिस को मालूम हुआ है कि उन गोवानी पति पत्नी में और उमेश सक्सेना नामक उस गार्ड में पहले से ही रंजिश चली आ रही थी। फ्रेडरिको का कार्निवल पिछले हफ्ते तक नेशनल बैंक के लिंक रोड पर स्थित हेड ऑफिस के बगल में लगा हुआ था। सुनने में आया है कि वहां उमेश सक्सेना ने एक बार मारिया को छेड़ा था और बड़ी बेहूदगी से उसके गाल पर चिकोटी काट ली थी। अपनी बीवी की चीख सुनकर फ्रेडरिको खून कर देने वाले अंदाज से उमेश पर झपटा था, लेकिन लोगों के बीच बचाव कर देने की वजह से कोई अप्रिय घटना तो नहीं घट पाई थी। लेकिन फ्रेडरिको ने उमेश को चेतावनी दी थी कि अगर दोबारा कभी उसने उसकी बीवी को छेड़ा तो वो उसे जान से मार डालेगा। आज सुबह भी सुना है उसने मारिया के संदर्भ में फ्रेडरिको को सुनाकर कोई उल्टी सीधी बात कही थी। फ्रेडरिको ने पुलिस के सामने खुद अपने मुंह से कबूल किया था कि अगर उमेश ने मारिया के साथ फिर कोई उल्टी सीधी शरारत की होती तो निश्चय ही खून खराबा हो जाता। लेकिन वैसा कोई खून खराबा हुआ तो नहीं? नहीं हुआ, लेकिन यह भी हकीकत है कि अपनी मौत से थोड़ी ही देर पहले उमेश मारिया के कोल्ड ड्रिंक्स के स्टॉल पर पहुंचा था। मारिया ने उसे मशीन में से निकालकर पाइनएप्पल जूस का एक गिलास दिया था। उसको पीकर उमेश कुछ ही कदम आगे बढ़ा था कि एकाएक उसकी हालत बद होने लगी थी। उसके फौरन बाद ही वो जमीन पर गिरकर तड़पने लगा था।
भाई साहब, इस बात के सैकड़ों चश्मदीद गवाह हैं कि उमेश की वो हालत मारिया का दिया हुआ पाइनएप्पल जूस पीने के बाद हुई थी। इस बात के भी कई चश्मदीद गवाह हैं कि जब उमेश मारिया के स्टॉल पर पहुंचा था, तब और उसके पहले वो एकदम ठीक था। तब तक ना उसने दम घुटने की शिकायत की थी और न पेट में दर्द होने की। उसने तो वो जूस पिया, कुछ कदम आगे बढ़ा, एकाएक कटे वृक्ष की तरह जमीन पर गिरा, थोड़ी देर तड़पा और फिर मर गया। अब आप ही बताइए भाई साहब कि अगर आप पुलिस वाले होते तो आप इससे क्या नतीजा निकालते? लेकिन फिर भी भाई गड़बड़ है जरूर। वो बेचारी गूंगी असहाय औरत किसी को जहर देकर मार डालने जैसा खतरनाक काम करने में समर्थ लगती ही नहीं थी। गुरुजी, ये तो पोस्टमार्टम से भी साबित हो चुका है कि उमेश की मौत जहर से हुई है। आप ही बताइए, अगर मारिया ने उसे जहर नहीं खिलाया तो किसने खिलाया? सुनील ने उत्तर नहीं दिया। वो विचारपूर्ण मुद्रा बनाए सिगरेट के कश लगाता रहा। फिर एकाएक उसने हाथ बढ़ाकर कॉल बेल बजाई। मान सिंह भीतर आया तो उसने उससे इवनिंग न्यूज की एक कॉपी मंगवाई। वो तस्वीर देखो। सुनील मुख्य पृष्ठ पर डकैती की खबर के साथ छपी इकलौती तस्वीर अर्जुन को दिखाता हुआ बोला, ये तुम्हारी अपनी खींची हुई तस्वीर है। हाँ, अर्जुन तनिक आगे को झुककर तस्वीर देखता हुआ बोला, क्या देखूं मैं इसमें? ये तस्वीर तुमने कब खींची थी? पुलिस के आने से पहले या बाद में? पहले। पुलिस घटनास्थल पर तो जल्दी आ गई थी, लेकिन गोवानी दंपति देर बाद पहुंचे थे। अब तक मुझे ये बताओ अर्जुन की जो औरत बैंक का 16 लाख रुपया लूटने की योजना के अंतर्गत अभी अभी एक आदमी को जहर खिलाकर उसका बड़ी बेरहमी से खून करके हटी हो, उसको किसी और औरत के रोते हुए बच्चे पर इतना तरस क्यों कराया कि वो उसे उठाकर उसे चुप कराने की कोशिश करने लगी? अगर डकैती के लिए वो दोनों पति पत्नी जिम्मेदार थे तो उनके लिए ज्यादा जरूरी काम किसी मरते हुए आदमी के सामने बैठकर अफसोस करना और किसी रोते हुए बच्चे को चुप कराना था या डकैती का रुपया ठिकाने लगाने की कोशिश करना था? अर्जुन कुछ क्षण सोचता रहा, फिर एकाएक उसके चेहरे के भाव बदले। वो प्रत्यक्षतः इत्मीनान की एक लंबी सांस लेता हुआ बोला, गुरुजी, अगर वो गोवानी दंपति बेगुनाह निकले और पुलिस के चंगुल से छूट गए तो मुझे दिली खुशी होगी। मुझे भी, सुनील बोला। सुनील पुलिस हेडक्वार्टर पहुंचा। इंस्पेक्टर प्रभुदयाल अपने कमरे में मौजूद था। आओ, प्रभुदयाल उसे देखते ही बोला, आओ रिपोर्टर साहब। सुनील ने उससे हाथ मिलाया और उसके सामने एक कुर्सी पर बैठ गया। कैसे याद फरमाया माई बाप, वो बोला।
दरअसल प्रभु दयाल बोला, आज ही एकाएक मुझे ख्याल आया था कि तुम्हारा सुंदर मुखड़ा देखे हुए मुझे बहुत दिन हो गए थे। क्या कहने? कॉफी पियोगे? तुम पिलाओगे तो भला क्यों नहीं पीऊंगा। प्रभुदयाल ने घंटी बजाकर एक हवलदार को बुलाया और उसे कॉफी लाने के लिए कहा। सुनील ने अपना लकी स्ट्राइक का पैकेट निकाला। अपने विशिष्ट अंदाज से उसे झटक कर उसने एक सिगरेट पैकेट में से आधा बाहर निकाला और पैकेट प्रभुदयाल की ओर बढ़ाया। नहीं, प्रभुदयाल बोला, शुक्रिया। सुनील ने वही सिगरेट अपने होंठों से लगा लिया और लाइटर निकालकर उसे सुलगा लिया। अब बताओ, सुनील बोला, असल में क्यों बुलाया है मुझे? सुनील, प्रभुदयाल बोला, मुगल बाग में पड़ी डकैती की खबर तो तुम्हें लगी गई होगी। हाँ। तुम्हें यह भी मालूम होगा कि इस सिलसिले में हमने एक आदमी की और उसके बीवी को गिरफ्तार किया है। आज सुबह के ब्लास्ट में उसी आदमी का इंटरव्यू छपा है और उसकी बाई लाइन के मुताबिक वो इंटरव्यू तुमने लिया था। तुम भूतपूर्व सर्कस स्टार जॉन जोरो गाइलो फ्रेडरिको के इंटरव्यू की बात कर रहे हो? हाँ। हाँ, वो इंटरव्यू मैंने लिया था। कब? कल शाम। तुम्हें फ्रेडरिको का इंटरव्यू लेना सूझा कैसे? मुझे उसका इंटरव्यू लेना नहीं सूझा था। मुझे तो अपने एडिटर की तरफ से हुक्म हुआ था कि मैं उसका इंटरव्यू लेकर आऊं, सो मैं लेने पहुंच गया था। आई सी, प्रभुदयाल तनिक सक पकाए स्वर में बोला, यानी कि व्यक्तिगत तौर पर उस आदमी से तुम्हारी कोई वाकफियत नहीं थी? सवाल ही नहीं पैदा होता इंस्पेक्टर साहब, कल शाम से पहले मैंने कभी उस आदमी की सूरत नहीं देखी थी। हम्म, प्रभुदयाल बोला। प्रत्यक्षतः सुनील के उस जवाब से उसे बहुत निराशा हुई थी। सच कह रहे हो? लो, सुनील हैरानी जाहिर करता हुआ बोला, इतनी सी बात के लिए मैं भला तुमसे झूठ क्यों बोलूंगा? तभी हवलदार कॉफी ले आया। उसने सुनील और प्रभुदयाल के सामने कॉफी के कप रख दिए और वहां से रुखसत हो गया। ऐसे इंटरव्यू तो काट छांट कर छापे जाते हैं, प्रभुदयाल फिर बोला। वास्तव में तो तुम्हारी उससे बहुत बातें हुई होंगी ना? हाँ, सुनील कॉफी का घूंट लेकर बोला, काफी बातें हुई थी। कोई ऐसी बात जो ब्लास्ट में तो नहीं छपी हो, लेकिन इंटरव्यू के दौरान जिसका जिक्र आया हो और जो फ्रेडरिको या उसकी बीवी की फितरत पर कोई रोशनी डाल सकती हो।
तुम्हारा मतलब है आज की डकैती के संदर्भ में? हाँ। सुनील ने कॉफी का एक और घूंट पिया, सिगरेट का एक लंबा कश लगाया और गंभीर स्वर में बोला, प्रभु, इंटरव्यू के दौरान तो ऐसी कोई बात नहीं हुई थी, लेकिन हाँ हाँ प्रभुदयाल उसे प्रोत्साहन देता हुआ बोला, बोलो। लेकिन जब मैं उसका इंटरव्यू लेने की गरज से ब्लास के ऑफिस से रवाना हो रहा था तो एक ऐसी घटना जरूर घटी थी जो बड़ी अनोखी और रहस्यपूर्ण तो जरूर थी, लेकिन उसका डकैती से कोई रिश्ता था या नहीं ये मैं नहीं कह सकता। ऐसा क्या हुआ था? सुनील ने उन दोनों आदमियों को अपने टकराव की बात प्रभुदयाल को सुना दी जो पिछली रात ब्लास की इमारत की बगल की अंधेरी गली में उस पर झपटे थे। क्या तुमने उनकी सूरतें देखी थी? प्रभुदयाल ने सतर्क स्वर में पूछा। नहीं, मेरे ख्याल से उन्होंने चेहरों पर रबड़ के मास्क चढ़ाए हुए थे। प्रभु, दरअसल कुछ देख पाने लायक रोशनी उस गली में नहीं थी। लेकिन बाद में फ्रेडरिको ने तुम्हारे सामने ये कबूल किया था कि वो जोरो के नाम से भी जाना जाता था। हाँ, ये तो कबूल किया था, लेकिन साथ ही उसने ये भी कहा था कि जो संदेश उन लोगों ने मेरे माध्यम से जोरो को दिया था उसका कोई मतलब उसकी समझ से बाहर था। हो सकता है वो झूठ बोल रहा हो। मुझे वो झूठ बोलता नहीं लगा था। मुमकिन है कोई और पार्टी भी बैंक की उस बख्तरबंद गाड़ी को लूटने की फिराक में हो। उन्हें मालूम हुआ हो कि फ्रेडरिको भी ऐसी ही किसी कोशिश में था। उसको हतोत्साहित करने के लिए हो सकता है कि उन्होंने तुम्हारे माध्यम से ये कहलवाया हो कि अगर उसने उन लोगों के माल पर दांत गड़ाने की कोशिश की तो उसकी खैर नहीं थी। हो सकता है। प्रभु प्रभु दयाल कुछ क्षण सोचता रहा और फिर बोला, ये भी हो सकता है कि वो भी फ्रेडरिको की ही करतूत रही हो। क्या मतलब? शायद उसने अपने पर से शक हटाने के लिए वो ड्रामा करवाया हो। इतना चालाक आदमी वो मुझे लगा तो नहीं था प्रभु। कई लोग प्रत्यक्षतः बहुत भोले भाले लगते हैं, लेकिन भीतर से एक नजर के कमीने होते हैं। अपनी पुलिस की नौकरी में आए दिन मुझे ऐसे अभिनेता देखने को मिलते हैं। डकैती के बारे में खुद फ्रेडरिको क्या कहता है? सुनील ने पूछा। वो तो वही कहता है जो कहना उससे अपेक्षित है कि डकैती से उसका कोई रिश्ता नहीं। हाँ, वो कहता है कि डकैती के लिए जिम्मेदार वो दो आदमी थे जो उसी जैसा जोकरों का लिबास पहने हुए थे। सिर्फ दो? लोग तो कहते हैं कि वहां कम से कम आधे दर्जन जोकर थे।
वो कहता है कि उसके अलावा घटनास्थल पर केवल दो ही और जोकर थे। एक जो बख्तरबंद गाड़ी पर चढ़ा नोट लुटा रहा था और दूसरा जो उसने मिनिएचर रेलगाड़ी के इंजन में देखा था। लेकिन हमें उसकी बात पर विश्वास नहीं। लूट के माल में से कुछ फ्रेडरिको या उसकी बीवी के पास से बरामद हुआ है क्या? नहीं, माल तो ज़ाहिर है कि उसके संगी साथी ले गए और वो पीछे अपने निर्दोष होने का ड्रामा करने बैठा रह गया। ऐसा करना उसके लिए ज़रूरी था। अगर वो भी भाग जाता तो उसके गुनाह का ये अपने आप में पर्याप्त सबूत होता। वो समझदार था जो नहीं भागा। यानी कि तुम्हारी निगाह में तो इस बारे में कोई दो राय हो ही नहीं सकती कि सब किया धरा फ्रेडरिको का है। बिल्कुल, न सिर्फ़ ये, बल्कि ये भी कि उसने बहुत सोच विचार कर एक नपी तोली योजना के अनुसार सब कुछ किया है। नेशनल बैंक हेड ऑफ़िस की बगल से उसने अपना कार्निवल लगाया ही इसलिए था ताकि वो बैंक का रुपया ढोने वाली बख्तरबंद गाड़ी के मूवमेंट समझ सके। फिर उसने गाड़ी को लूटने की एक नपी तोली योजना बनाई और आज सुबह अपने कुछ साथियों के साथ गाड़ी पर हाथ डाल दिया। गाड़ी के स्टाफ को कैसे उन्होंने गाड़ी से परे किया, ये तुमने सुना ही है। ये तो हो सकता है कि उनके किसी किसी को जान से मार देने की योजना नहीं रही हो, लेकिन इत्तेफाक से नौबत ये भी आ गई हो। शायद मारिया उमेश सक्सेना को इतना ही जहर खिलाना चाहती थी कि वो थोड़ी देर के लिए बेहोश हो जाए या यूँ ही तड़पता रहे, लेकिन शायद जहर की मिकदार ज़्यादा हो गई और वो मर गया। इसी प्रकार अगर पेड्रो नाम का आदमी एक जोकर को पकड़ने की कोशिश नहीं करता तो गोली नहीं चलती और दो और जाने नहीं जाती। लेकिन मैंने तो सुना है कि फ्रेडरिको के ही कहने पर पेड्रो ने उसे भागते हुए जोकर को रोकने की कोशिश की थी, जिसने गोलियाँ चलाई थी। अगर वो खुद डकैती के लिए जिम्मेदार था तो उसने अपने ही साथी को पकड़वाने की कोशिश क्यों की? वो बकवास करता है, झूठ बोलता है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि फ्रेडरिको ने पेड्रो को ऐसा कुछ कहा हो। ज़रूर पेड्रो ने खुद ही उस जोकर को पकड़ने की कोशिश की थी और जोकर ने उस पर गोली चला दी थी। सुनील, हमारे पास कई ऐसे गवाह हैं जो कहते हैं कि फ्रेडरिको ही वो जोकर था जिसने पेड्रो पर गोली चलाई थी। चेहरे पर पेंट मले और जोकर की पोशाक पहने कई जोकरों में से किसी एक को लोग भला कैसे पहचान सकते थे? फिर भी लोगों का कहना है कि गोली चलाने वाला जोकर फ्रेडरिको था।
पेड्रो फ्रेडरिको का अपना आदमी था, उसने अपने ही आदमी पर गोली क्यों चलाई थी? पेड्रो उसका आदमी जरूर था सुनील, लेकिन किस हैसियत से? उसके एक कर्मचारी की हैसियत से। शायद उसने पेड्रो को डकैती में शामिल किए जाने के काबिल नहीं समझा था और पेड्रो को भी नहीं मालूम था कि सारा किया धरा उसके एम्प्लॉयर का था, इसलिए उसने फ्रेडरिको को पकड़ने की कोशिश की और इसीलिए फ्रेडरिको को उस पर गोली चलानी पड़ी। लेकिन गोली चलाने के बाद जब फ्रेडरिको बच ही निकला था तो वो वापस क्यों लौटा? सुनील बोला। ये भरम बनाए रखने के लिए कि डकैती से उसका कोई रिश्ता नहीं था। मैंने पहले ही कहा है कि अगर वो भाग जाता तो यही उसके खिलाफ सबसे बड़ा सबूत होता। Flight is an evidence of guilt. Sunil ने कॉफी का आखिरी घूंट पीकर कप एक और सरका दिया और नया सिगरेट सुलगाता हुआ बोला, प्रभु तुम कुछ कहो, लेकिन मुझे तो यही लगता है कि फ्रेडरिको को फंसाया जा रहा है। अगर ऐसा है तो ये भी तो बताओ कि कौन फंसा रहा है उसे? क्या रमेश सक्सेना या मोहर सिंह? रिपोर्टर साहब दोनों बैंक के बड़े आजमाए हुए और पूरे भरोसे के कर्मचारी हैं और उन्होंने अपनी नौकरी में लूटी रकम से कहीं ज्यादा बड़ी बड़ी रकमें ढोई हैं। और फिर ये मत भूलो कि हत प्राण उन दोनों कर्मचारियों में से एक का सगा भाई था। दौलत की खातिर कोई यूं अपने सगे भाई की जान ले ले, ये क्या मानने की बात है? शायद बैंक के हेड ऑफिस के किसी आदमी का डकैती में हाथ हो। नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि बैंक के हेड ऑफिस में जो कैशियर कैश को हैंडल करता है और काफी अरसे से करता चला आ रहा है, वो एक साध्वी है। क्या है? साध्वी, खुद की बंदी, सन्यासिनी। फिर भी वो बैंक में नौकरी करती है, ऐसा ही सुना है मैंने। मैंने उसे भी यहां बुलाया है। बांसल उसे लेने गया हुआ है। वो आता ही, लो आ ही गया वो। सुनील ने घूमकर दरवाजे की तरफ देखा। प्रभु दयाल का मातहत सब इंस्पेक्टर बांसल एक लड़की के साथ भीतर दाखिल हो रहा था। लड़की ने प्रभु दयाल को नमस्ते की। प्रभु दयाल ने नमस्ते का जवाब दिया और मीठे स्वर में बोला, आइए इधर आ जाइए। वो सुनील की एक बगल में कुर्सी पर बैठ गई। बंसल वहां से चला गया। सुनील ने बड़े गौर से उसकी तरफ देखा। उम्र में वो नौजवान थी, लेकिन सुनील को नौजवानी या खूबसूरती से रिश्ता रखने वाली एक भी बात उसमें दिखाई नहीं दी।
वो जोगियों जैसे भगवे रंग की बोरी जैसी सलवार कमीज पहने थी। उसकी छाती लड़कों की तरह सपाट थी। चेहरे पर कोई मेकअप होना तो दूर, वो इतना रगड़ कर पोंछा गया था कि मोम का बना मालूम होता था। उसके काले बाल रूखे थे, जो उसने अपनी गर्दन के पीछे इतना कसकर बांधे हुए थे कि माथे की खाल पीछे को खिंच गई थी और भवें बड़े अनाकर्षक ढंग से तिरछी हो गई थी। उसने अपनी आंखों पर एक तार के फ्रेम वाला चश्मा लगाया हुआ था, जो कि उसकी नाक की फुंगी पर टिका हुआ था। सुनील ने अपनी जिंदगी में पहली बार कोई ऐसी औरत देखी थी जिसमें ऐसी कोई भी बात नहीं थी जो किसी को आकर्षित कर सकती हो। अच्छा ही था कि वो साधु सन्यासियों जैसा रूप धारण किए हुए थी। ढंग से भी रहती तो कौन सा तीर मार लेती। क्या आपका नाम कृष्णा है? प्रभुदयाल मीठे स्वर में बोला। जी हाँ, वो बोली। सुनील ने नोट किया कि उसकी आवाज भी उसके बाकी व्यक्तित्व जैसी रूखी और अनाकर्षक थी। क्या आप नेशनल बैंक के हेड ऑफिस में कैशियर हैं? जी हाँ, पिछले पांच सालों से मैं वहां कैशियर की नौकरी कर रही हूं। बख्तरबंद गाड़ी में रुपया गिनकर रखवाना आपका काम होता है? जी हाँ। आज सुबह जो गाड़ी लुटी है उसमें भी रुपया आपने रखवाया था? जी हाँ। कितना रुपया था? लगभग साढ़े सोलह लाख रुपए। बख्तरबंद गाड़ी में ढोई जाने के लिहाज से ये रकम कैसे मानी जाती है? क्या काफी बड़ी? नहीं, मामूली। मैंने कई बार सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी लाख भिजवाए हैं। बीस लाख के आसपास की रकम तो आम हो जाती है। हेड ऑफिस से ये रकम गाड़ी तक कैसे पहुंचती है? मुझे चीफ अकाउंटेंट से जरूरत की रकम का निर्देश मिलता है। मैं वो रकम वॉल्ट में से निकलवाती हूँ और बख्तरबंद गाड़ी में रखवा देती हूँ। फिर मेरे सामने एक गार्ड रकम के साथ भीतर बैठता है और दरवाजा बंद करके भीतर से ताला लगा लेता है। फिर दूसरा गार्ड ड्राइवर के साथ आगे बैठ जाता है। इसके बाद ही गैरेज का फाटक खुलवाया जाता है और गाड़ी को बाहर जाने दिया जाता है। यानी कि जब तक गाड़ी रवानगी के लिए तैयार नहीं हो जाती वो गैरेज के भीतर बंद रहती है। जी हाँ, वो गैरेज विशेष रूप से इसी काम के लिए बनवाया गया है। उसके पृष्ठ भाग में एक दरवाजा है जो उसका संबंध बैंक की इमारत के साथ जोड़ता है। उस दरवाजे के पास ही वॉल्ट है।
दरवाजे की चाबी भीतर बैठे गार्ड के अलावा और किसके पास होती है? किसी के पास भी नहीं। वो चाबी सिर्फ उस गार्ड के पास होती है। उसकी कोई और चाबी है ही नहीं क्या? एक चाबी और है, लेकिन वो हमेशा वॉल्ट में रहती है। वो चाबी तो किसी के हाथ नहीं लग सकती होगी। सवाल ही नहीं पैदा होता। वो चाबी तो तभी हाथ लगेगी जब कोई वॉल्ट में घुसने में कामयाब होगा। एक तो वॉल्ट में घुस पाना ही असंभव है, और फिर अगर कोई वो असंभव काम कर भी लेगा तो वो वहां लगे नोटों के अंबार पर हाथ साफ करेगा या चाबी चुराएगा। आप ठीक कह रही हैं। बख्तरबंद गाड़ी में रुपया रखता कौन है? दोनों गार्डों में से एक रखता है। आज सुबह ये काम उन दोनों में से किसने किया था? कृष्णा के गंजे की खोपड़ी जैसे खलवाट माथे पर बल पड़ गए। वो कुछ क्षण सोचती रही और फिर बोली, मेरे ख्याल से आज सुबह उमेश ने रुपया गाड़ी में रखा था। आपके ख्याल से? क्या आपको ठीक से याद नहीं? इंस्पेक्टर साहब, दोनों ही भरोसे के गार्ड हैं। उन, उनमें से एक ने तो ये काम करना ही होता है। वैसे अब मुझे ठीक से याद आ गया है कि आज सुबह रुपया उमेश ने ही गाड़ी में रखा था। उसी से मैंने रकम की रसीद पर साइन करवाए थे। रसीद? कैसी रसीद? रकम की वो रसीद जो गाड़ी में रकम लद जाने के बाद मैं उन लोगों से लेती हूँ। वो रसीद मुझे हासिल हो जाने के बाद रुपए की मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं रह जाती। आज सुबह भी आपने ऐसी रसीद हासिल की थी क्या? जी हाँ, जब तक वो रसीद मेरे हाथ में ना आ जाए तब तक बख्तरबंद गाड़ी गैरेज से बाहर नहीं निकल सकती। आज सुबह वो रसीद किसने साइन की थी? मैंने बताया तो उमेश ने। उमेश वो गार्ड है ना जो मर गया? हाँ, बेचारा। उसने अपने बैग में से एक रुमाल निकाला और अपना चश्मा उतार कर अपनी आंखें पोंछने लगी। क्या आपको उमेश की मौत का अफसोस है? कृष्णा की आंखों से और आंसू बह निकले। उसने धीरे से सहमति में सिर हिलाया और फिर भर्राई स्वर में बोली, बेचारा बहुत अच्छा लड़का था। मेरे साथ हमेशा बड़े स्नेह भाव से पेश आता था। बैंक में उसकी उम्र के लड़के तो मेरा मजाक तक उड़ा देते थे, लेकिन उमेश ने कभी कोई ऐसी बात नहीं की थी जो शालीनता और सदाचार के खिलाफ हो। मैं तो कहती हूँ कि जिस औरत ने उसे जहर खिलाया है, भगवान उसे नर्क में भी जगह ना दे। इंस्पेक्टर साहब, इंसाफ की खातिर आपको चाहिए कि आप उस औरत को और उसके पति को जल्द से जल्द फांसी पर चढ़ाने का इंतजाम करें।
आप खातिर जमा रखिए, प्रभुदयाल सांत्वनापूर्ण स्वर में बोला। मैं आपसे वादा करता हूं कि मुजरिमों के साथ किसी तरह की रियायत नहीं बरती जाएगी। कृष्णा खामोश रही। उसने एक बार जोर से अपनी आंखें पोंछी और फिर चश्मा नाक पर टिका लिया। सुनील ने खंखार कर गला साफ किया और धीरे से बोला, क्या मैं एक सवाल पूछ सकता हूं? प्रभुदयाल ने कृष्णा की तरफ देखा। कृष्णा ने सहमति में सिर हिलाया तो वो बोला, ये मिस्टर सुनील हैं, ये ब्लास्ट के रिपोर्टर हैं। कृष्णा ने एक सरसरी निगाह उस पर डाली और फिर सिर झुका लिया। कृष्णा जी, सुनील मीठे स्वर में बोला, अभी आपने कहा था कि बैंक के कुछ लड़के आपका मजाक उड़ा देते हैं, क्यों? मेरे इस पहरावे की वजह से, वो संकोचपूर्ण स्वर में बोली, मेरे इस रख रखाव की वजह से। आप ऐसे क्यों रहती हैं? ये हमारी पारिवारिक परंपरा है। हमारी कुछ ऐसी मान्यताएं हैं जिनके अंतर्गत हमारे परिवार में एक खास वक्त पर पैदा होने वाली कन्या को संन्यास धारण करना पड़ता है। यानी कि आप शादी नहीं करेंगी? सवाल ही पैदा नहीं होता। आपकी उम्र कितनी है? पच्चीस साल। यानी कि बीस साल की उम्र से आप बैंक में नौकरी कर रही हैं? जी हाँ। क्या आप शिक्षित हैं? मैं बीए पास हूं, वो गर्वपूर्ण स्वर में बोली। जब आप पढ़ती थी तब भी आप ऐसे ही रहती थी? मैं जब से पैदा हुई हूं ऐसे ही रह रही हूं। लेकिन ये कैसा संन्यास है कि आप बैंक में नौकरी करती हैं? इस प्रकार मोह माया का त्याग तो नहीं हुआ? मोह माया का त्याग अंतर से होता है और बैंक की नौकरी करने के पीछे एक मजबूरी है जो मैं आपको समझा नहीं सकती। लगता है आपके इस धर्म में गृहस्थ आश्रम में ही प्रवेश की पाबंदी है, बाकी आप सब कुछ कर सकती हैं। आप कुछ भी समझ सकते हैं। लगता है आप मेरी बात का बुरा मान गई हैं। मैं किसी की बात का बुरा नहीं मानती, वो निर्विकार भाव से बोली। इस प्रकार के राग द्वेष से मैं परे हूं। ये तो सच नहीं है। अभी आपने फ्रेडरिको और उसकी पत्नी मारिया के खिलाफ इतना आक्रोश प्रकट किया था। आप उनके कुकृत्यों को तो निर्विकार भाव से नहीं देख पाई। आप तो चाहती हैं कि वो दोनों जल्द से जल्द फांसी पर लटक जाएं। खुदा के बंदे तो ऐसी बातें नहीं करते, ये तो संसारी जीवों जैसी बातें हुई।
आप ठीक कह रहे हैं, मैं बहक गई थी, मुझे पश्चाताप करना होगा। क्या पश्चाताप करेंगी आप? मैं अपने आप को सजा दूंगी। कैसी सजा? कृष्णा ने उत्तर नहीं दिया। आपके परिवार में और कौन कौन है? सुनील ने नया सवाल किया। कोई भी नहीं, वो धीरे से बोली। मैं संसार में एकदम अकेली हूं। कुछ समय पहले तक मेरी दादी मेरे साथ थी, लेकिन उसके देहांत के साथ वो साथ भी छूट गया। ओह, सुनील सहानुभूति स्वर में बोला, आप रहती कहाँ हैं कृष्णा जी? हरनबी रोड पर मेरा एक फ्लैट है जो मेरी दादी मेरे लिए छोड़ गई है। मकान नंबर तेईस, फ्लैट नंबर सात, तीसरी मंजिल। और सुनील उससे किसी ऐसी जवाब की उम्मीद कर रहा था कि फला मंदिर के कंपाउंड में मेरी एक कुटिया है। कृष्णा जी, प्रत्यक्षतः वो बोला, अगर आपके बारे में हम अपने अखबार में कुछ छापें तो आपको कोई ऐतराज होगा क्या? मुझे सख्त ऐतराज होगा। एकाएक उसका स्वर कठोर हो उठा। लेकिन मुझे पब्लिसिटी पसंद नहीं। मैं खामोशी की जिंदगी जीना चाहती हूँ। मैं लोगों की चर्चा का विषय नहीं बनना चाहती। ठीक है, आपकी मर्जी। अब मुझे इजाजत है, कृष्णा प्रभु दयाल से बोली। जी हाँ जी हाँ, प्रभु दयाल हड़बड़ाकर बोला, मैं अभी आपको वापस भिजवाने का इंतजाम करता हूँ। आप तकलीफ ना कीजिए, वो उठती हुई बोली, मैं खुद चली जाऊंगी। नहीं नहीं, तकलीफ की कोई बात नहीं। बांसल। सब इंस्पेक्टर बांसल फौरन कमरे में दाखिल हुआ। इन्हें घर छोड़कर आओ, प्रभुदयाल ने आदेश दिया। बांसल ने सहमति में सिर हिलाया और कृष्णा से बोला, आइए। कृष्णा प्रभुदयाल का अभिवादन करके दरवाजे की तरफ बढ़ी। प्रणाम कृष्णा जी, सुनील पीछे से बोला। कृष्णा वापस घूमी। उसने गौर से सुनील की सूरत देखी और बड़े सर्द स्वर में बोली, आप मेरा मजाक उड़ाने की कोशिश कर रहे हैं? हरगिज नहीं, सुनील हड़बड़ाकर बोला, मैं आपके बैंक के लड़कों जैसा नहीं हूं। कृष्णा ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला, लेकिन फिर कुछ सोचकर उसने अपना इरादा बदल दिया। उसके जबड़े भींच गए और फिर घूमकर तेजी से वहां से बाहर निकल गई। सुनील ने एक नया सिगरेट सुलगाया और उसका ढेर सारा धुआं उगलता हुआ बोला, कमाल है, सारा दिन बैंक में बैठी नोट गिनती है, लेकिन सांसारिक मोह माया से दूर साध्वी है, सन्यासिनी है।
इसी बात में तो इसका असली इम्तिहान है, जो सांसारिक प्रलोभनों के बीच रहकर भी निर्लिप्त रह सके, वही सच्चा सन्यासी है। अगर ऐसी बात है तो जोगियों जैसे बाना पहनने की क्या जरूरत है? साधारण संसारी जीवों की तरह रहकर भी तो मन को निर्मल रखा जा सकता है ना? अरे बेचारी कुछ पारिवारिक मजबूरी भी तो बता रही थी, क्या पता ऐसा बाना पहनने के लिए मजबूर किया जाता हो। कौन मजबूर करता होगा उसे? वो तो कहती है उसका कोई होता सोता है ही नहीं। पहले जो था, पहले उसे वो हुलिया बनाकर रखने के लिए मजबूर किया जाता होगा, लेकिन अब उसे आदत पड़ गई होगी। लेकिन अरे छोड़ो भी सुनील, हमने उसके व्यक्तिगत रख रखाव से क्या लेना देना है। मुझे अफसोस होता है प्रभु। किस बात का? चूहिया जैसी लड़की है वो, कोई खूबसूरत नौजवान लड़की उस आलम में होती तो अफसोस की बात भी थी। वो तो इसलिए लड़की है क्योंकि खुदा ने उसे औरत बनाया है, नहीं तो रखा क्या है उसमें। और फिर वो अपना सन्यासिनी वाला चोला उतार कर गृहस्थ बनना स्वीकार कर भी ले तो कौन सा तीर मार लेगी वो? तुम शादी कर लोगे उससे? तोबा, सुनील हड़बड़ाकर बोला, मुझे जवानी में निर्वाण को प्राप्त नहीं होना। There you are. प्रभु, उस डॉक्टर का पता चला जिसने घटनास्थल पर उमेश का इलाज करने की कोशिश की थी? नहीं पता चला। वो तो उमेश के प्राण निकलने के फौरन बाद वहां से गधे के सिर से सींग की तरह गायब हो गया था। उसने ऐसा क्यों किया? शायद किसी संभावित जिम्मेदारी से बचने के लिए। हमारी सोसाइटी में कई लोग पुलिस को भूत प्रेत जैसा कुछ समझते हैं और आदतन पुलिस के फेर में पड़ने से बचने की कोशिश करते हैं। उसको तलाश करने की कोशिश तो की गई होगी ना? क्या कोशिश करें हम? फिलहाल तो हमने टेलीफोन डायरेक्टरी ही देखी है, उसमें तो आहूजा नाम का कोई डॉक्टर दर्ज नहीं है। सारा राजनगर तो उस डॉक्टर की तलाश में छाना नहीं जा सकता, लेकिन कल कम से कम मुगल, मुगल बाग में इलाके में उसके बारे में पूछताछ करने का मेरा इरादा है। अब मेरे लायक कोई और सेवा? सेवा करना तो हमारा काम है रिपोर्टर साहब, सेवक तो हम आपके बैठे हैं। आप तो हम पर इतनी मेहरबानी कीजिए कि फ्रेडरिको के इंटरव्यू को जरा फिर से याद करने की कोशिश कीजिएगा, और अगर आपको कोई ऐसी बात जो आज की डकैती की घटना पर प्रकाश डाल सकती हो याद आ जाए तो बराए मेहरबानी हमें फौरन खबर कीजिएगा।
जरूर। अब क्या मैं एक दरख्वास्त कर सकता हूं? क्या? क्या मैं एक मिनट के लिए फ्रेडरिको और उसकी बीवी से मिल सकता हूं? प्रभुदयाल हिचकिचाया। प्रभु प्लीज, ये मेरी नौकरी का सवाल है। अच्छा, प्रभुदयाल उठता हुआ बोला, मैं इंतजाम करता हूं। शुक्रिया शुक्रिया, सुनील हर्षित स्वर में बोला। भगवान आपका इकबाल बुलंद करे इंस्पेक्टर साहब, भगवान आपको डीएसपी बनाए। प्रभुदयाल उसकी बात की तरफ ध्यान दिए बिना वहां से बाहर निकल गया। सुनील ने एक खोजपूर्ण निगाह दो कुर्सियों पर अगल बगल बैठे फ्रेडरिको और मारिया पर डाली। दोनों के चेहरों पर इतनी दहशत और वीरानी थी कि सुनील को उन पर तरस आने लगा था। उसका दिल पुकार पुकार कर कहने लगा कि वो लोग हत्यारे नहीं हो सकते थे। फ्रेडरिको उस वक्त जोकर के लिबास के स्थान पर कमीज पतलून पहने था और वो चेहरे से जोकर के मेकअप वाले रंग रोगन भी उतार चुका था। मारिया सुनील को वैसी लगी जैसे वो ब्लास्ट में छपी थी, अर्जुन द्वारा खींची तस्वीर में लग रही थी। फ्रेडरिको, सुनील मीठे स्वर में बोला, मुझे पहचाना? आपने कल मेरा इंटरव्यू लिया था, फ्रेडरिको धीरे से बोला। हाँ फ्रेडरिको, अगर तुम बेगुनाह हो तो मैं तुम्हारी कोई मदद करना चाहता हूं। आप मेरी क्या मदद कर सकते हैं? मैं तुम्हारी बहुत मदद कर सकता हूं। तुम्हारी बेगुनाही का ऐसा ढोल पीट सकता हूं कि सुनने वालों के कानों के पर्दे फट जाएं। ये काम तुम नहीं कर सकते फ्रेडरिको। तरीके से उठाई जाए तो अखबार की आवाज बहुत बुलंद होती है और उसमें बड़ा दम होता है। पब्लिक ओपिनियन प्रेस से कंट्रोल होती है। अगर पब्लिक ओपिनियन तुम्हारे हक में हो जाए तो तो भी कुछ नहीं होगा जनाब। क्यों? क्यों नहीं होगा? क्योंकि मुझे इस बुरी तरह फंसाया गया है कि मेरा बच पाना नामुमकिन है। नामुमकिन कुछ नहीं होता दुनिया में फ्रेडरिको। अगर तुम बेगुनाह हो तो दुनिया की कोई ताकत तुम्हें सजा नहीं दिलवा सकती। इंसाफ के घर में देर है, अंधेर नहीं। मैं बेगुनाह हूं, वो दृढ़ स्वर में बोला। अगर तुम बेगुनाह हो तो गुनहगार कौन है? डकैती किसने डाली? मुझे नहीं मालूम। तुम्हारा कोई अंदाजा? मेरा कोई अंदाजा नहीं। ये उमेश नाम का गार्ड जो जहर से मरा है, सुना है तुम्हारी उससे पहले से कोई रंजिश चल रही थी? आपने ठीक सुना है। उस रंजिश की वजह? उत्तर में फ्रेडरिको ने सुनील को पिछले हफ्ते उमेश द्वारा मारिया को छेड़े जाने की वही धमकी सुना दी जो वो पहले ही अर्जुन से सुन चुका था।
तुमने, सुनील बोला, उमेश को धमकी दी थी कि अगर दोबारा कभी उसने तुम्हारी बीवी को छेड़ने की कोशिश की तो तुम उसे जान से मार डालोगे। हाँ। तुमने उसे धमकी ही दी थी या सच में भी तुम ऐसा कुछ कर गुजरने वाले थे? मैं उसे छोड़ने वाला नहीं था। कैसे जान से मारते तुम उसे? रिवॉल्वर से। रिवॉल्वर से? क्या तुम्हारे पास रिवॉल्वर है? हाँ। रिवॉल्वर कल सुबह की घटना के समय भी तुम्हारे पास थी क्या? हाँ। क्या पुलिस को यह बात मालूम है? हाँ, मेरी रिवॉल्वर उन्होंने अपने अधिकार में ले ली है। ओह, सुनील के स्वर में तनिक चिंता का भाव आ गया। लेकिन उमेश तो जहर से मरा है। हाँ। क्या जहर तुमने दिया उसे? सवाल ही नहीं पैदा होता। तो क्या मारिया ने? मारिया जोर जोर से इंकार में सिर हिलाने लगी। भाई साहब, फ्रेडरिको बोला, मशीन में से जूस का एक गिलास भरकर उमेश को देने के बाद मेरी आंखों के सामने मारिया ने अपने लिए भी मशीन में से जूस निकाला था और पिया था। अगर जूस में जहर मिला होता तो क्या वो उमेश की ही हालत खराब करता? उससे मारिया को कुछ नहीं होता क्या? सुनील सोच में पड़ गया। फिर उसने नया सवाल किया, अपना जोकर वाला हुलिया तुम कार्निवल में हमेशा बनाकर रखते हो क्या? नहीं, फ्रेडरिको बोला। तो तुम जोकर क्यों बने हुए थे? क्योंकि इस काम के लिए तरुण नांगिया नाम का जो लड़का मैंने रखा हुआ था वो आज सुबह आया नहीं था। उसी ने जोकर की पोशाक पहननी थी और उसी ने बच्चों की रेल चलानी थी। जब पौने दस बजे तक वो नहीं आया तो मैं यही समझा कि मुझे गच्चा दे गया या फिर जोकर का लिबास मैंने खुद पहन लिया। ऐसा करना क्या जरूरी था तुम्हारे लिए? जरूरी तो नहीं था, लेकिन अगर रेलगाड़ी जोकर चला रहा तो बच्चे ज्यादा खुश होते हैं। जोकर का मेकअप और पोशाक क्या सब जगह हमेशा एक जैसी होती है? आमतौर पर एक जैसी होती है, लेकिन मैं मेकअप में थोड़ा फर्क रखता हूं। कैसा फर्क? साधारणतया जो लोग जोकर बनते हैं वो अपने चेहरों को हंसता हुआ बनाते हैं, लेकिन मैं जोकर का उदास चेहरा पेंट करता हूं। मैं तो गालों पर आंसू की दो बूंदें भी बनाता हूं। ऐसा क्यों? ऐसा करने से बच्चों की मेरे साथ सहानुभूति जाग उठती है और वो मुझसे ज्यादा अपनत्व दिखाते हैं। आई सी। उमेश ने वहां पहुंचने के बाद तुम्हें चिढ़ाने की या तुम्हारा मजाक उड़ाने की कोशिश तो नहीं की थी?
उमेश बहुत खुंदकी आदमी था। ऐसी बातों से वो भला कहीं बाज आने वाला था। यानी कि उसने कुछ किया था। उसने एकदम यूं मेरे सिर पर पहुंचकर बख्तरबंद गाड़ी का हॉर्न बजाया था कि सड़क पर अपने पीछे मौजूद बच्चों को एक तरफ करने की हड़बड़ाहट में मैं जमीन चाट गया। फिर उसने मुझे बुलाकर मोहर सिंह ड्राइवर को यह भी कहा था कि आज ये मारिया के दूसरे गाल पर भी चिकोटी काट कर जाएगा। तभी मैं क्रोध में आग बबूला होकर अपनी रिवॉल्वर निकाल लाया था। अगर उमेश ने मारिया से कोई शरारत की होती तो मैंने निश्चय ही उसका खून कर दिया होता। उसने की थी कोई शरारत? नहीं, लगता है कि उसने मुझे खिंचाने के लिए ही ऐसा कहा था। हकीकतन उसका ऐसा कोई इरादा शायद नहीं था। वो तो कोल्ड ड्रिंक के स्टॉल पर पहुंचा था। मारिया से लेकर उसने एक गिलास जूस पिया था और वहां से चला गया था। उसके कुछ ही क्षण बाद वो जमीन पर तड़प रहा था। फिर मोहर सिंह उसके भाई को बुला लाया और डॉक्टर डॉक्टर की पुकार होने लगी। मैं भागकर मारिया के पास पहुंचा। मैंने साफ पूछा कि कहीं उसने तो उसके जूस में कुछ नहीं मिला दिया था, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया था। सबूत के तौर पर उसने उसी जूस में से खुद भी एक गिलास पीकर दिखाया जो कि उसने उमेश को दिया था। फिर तभी मुझे बच्चों की रेल के इंजन की सीटी सुनाई दी तो मैंने कहा कि रेल चल रही थी और उसके इंजन पर मेरे ही जैसी पोशाक पहने एक जोकर चढ़ा हुआ था। फ्रेडरिको ने धीरे धीरे पेड्रो को गोली लगने तक की सारी घटना कह सुनाई। बाद में वो बोला, जब मैं पेड्रो की लाश के पास मारिया के साथ बैठा हुआ था तो पगलाए सांड की तरह रमेश वहां पहुंचा और डकैती और अपने भाई की मौत की जिम्मेदार ठहराता हुआ मुझे बुरी तरह पीटने लगा। हम्म, तुमने घटनास्थल पर कितने जोकर देखे थे? सुनील ने पूछा। दो, एक जिसने रेल चलाई थी और दूसरा जो बख्तरबंद गाड़ी पर चढ़ा नोट लुटा रहा था। गोली कौन से जोकर ने चलाई थी? मेरे ख्याल से उसने जो बख्तरबंद गाड़ी पर चढ़ा नोट लुटा रहा था। तुमने दोनों जोकरों में से किसी की सूरत देखी थी? नहीं, मैं उनमें से किसी के भी करीब नहीं पहुंच पाया था। लेकिन लेकिन क्या? लेकिन पेड्रो कहता था कि उसने उस जोकर को देखा था जिसने कि उस पर गोली चलाई थी। मरने से पहले उसने मुझे साफ कहा था कि उस जोकर को न सिर्फ उसने देखा था बल्कि पहचाना भी था।
ये नई बात थी जो शायद अभी पुलिस को भी नहीं मालूम थी। क्या उसने बताया कि वो कौन था वो? सुनील ने व्यग्र भाव से पूछा। उसने कहा था वो छोकरा था। छोकरा कौन? ये सवाल उससे मैंने भी किया था, लेकिन कोई जवाब दे पाने से पहले ही पेड्रो के प्राण निकल गए थे। ओह, सुनील निराश स्वर में बोला। लेकिन भाई साहब एक बात है, फ्रेडरिको बोला। क्या? छोकरा कहकर पेड्रो तुरंत तरुण नागिया को पुकारा करता था। तरुण नांगिया, वो लड़का जो तुमने रेल चलाने के लिए रखा हुआ था, जो आज आया नहीं था? जी हाँ, वही। क्या कोई पता ठिकाना मालूम है उसका? मैं कभी उसके घर तो नहीं गया, लेकिन उसने मुझे बताया था कि वो विक्रमपुरे की दस नंबर इमारत में रहता था। तरुण को तुम्हारे पास काम करते हुए कितना अरसा हो गया था? मुश्किल से दो हफ्ते। क्या उसका हुलिया बयान कर सकते हो? फ्रेडरिको बड़ी बारीकी से तरुण नांगिया का हुलिया बयान करने लगा। विक्रमपुरे की दस नंबर इमारत सुनील ने बड़ी सहूलियत से तलाश कर ली। वो एक तीन मंजिली इमारत थी जिसमें कई किराएदार थे और जिसका एक कमरा तरुण नांगिया के पास था। वो उस वक्त अपने कमरे में नहीं था। पूछताछ करने पर सुनील को सबसे पहले यही मालूम हुआ कि आजकल वो किसी कार्निवल में काम करता था। इससे सुनील को तसल्ली हो गई कि वो किसी गलत तरुण नांगिया के फिराक में नहीं था। और पूछताछ करने पर मालूम हुआ कि वो पिछले शुक्रवार से घर में नहीं देखा गया था। आखिरी बार जब वो वहां आया था तो वो एक नीले रंग की फिएट चला रहा था। उसने बड़ी धौंस से किसी और किराएदार को बताया था कि वो फिएट उसकी एक बहुत ऊंचे दर्जे की गर्लफ्रेंड की थी। उस गर्लफ्रेंड का झेरी में झील के किनारे अपना कैबिन था और वो तफरी के लिए उस कैबिन में आमंत्रित था। प्रत्यक्षतः हर किसी को इस बात से बड़ी हैरानी हुई थी कि कार्निवल में काम करने वाले उस छोकरे की कोई कार वाली गर्लफ्रेंड थी। एक ने तो यहां तक कहा था कि शायद वो कार्निवल की नौकरी छोड़कर किसी का ड्राइवर बन गया था और खामखा की फूंक लेने के लिए अपनी मालकिन को अपनी गर्लफ्रेंड बता रहा था। कार के बारे में काफी पूछताछ करने के बावजूद भी सुनील को और कुछ मालूम नहीं हो सका। वो मुगल बाग पहुंचा। वहां बैंक बंद हो चुका था। कार्निवल उजाड़ पड़ा था, लेकिन शॉपिंग सेंटर अभी भी खुला था। सुनील ने शॉपिंग सेंटर के किसी जिम्मेदार आदमी से बातचीत करने की कोशिश में पूछताछ की तो उसे राय दी गई कि वो इस संदर्भ में सेंटर के सिक्योरिटी ऑफिसर से बात करे।
वो सिक्योरिटी ऑफिसर के कबूतर के दड़बे जैसे छोटे ऑफिस में पहुंचा। सिक्योरिटी ऑफिसर का नाम दिलीप दत्त था और वो लगभग तीस साल का हट्टा कट्टा तंदुरुस्त नौजवान था। सुनील ने उसे अपना परिचय दिया तो वो तनिक तिक्त स्वर में बोला, अभी भी क्या कोई कसर रह गई है साहब? सारे दिन भर से मैं प्रेस रिपोर्टरों के सवालों के जवाब ही देता चला आ रहा हूं। बंदा नवाज, सुनील मीठे स्वर में बोला, जहां आपने अपनी इतनी जहमत उठाई है वहां थोड़ी जहमत और सही। अच्छी बात है, आप बताइए आप क्या पूछना चाहते हैं? डकैती पड़ते वक्त आपने अपनी आंखों से देखा था क्या? कुछ आंखों से देखा था और कुछ। वो मेज पर पड़े ब्लास्ट के इवनिंग एडिशन की ओर संकेत करता हुआ बोला, आप ही के अखबार में पड़ा था। दरअसल मैं तो शॉपिंग सेंटर के भीतर मिनिस्टर साहब के स्वागत की तैयारियों में लगा हुआ था कि मैंने एकाएक किसी को चिल्लाते सुना था कि बैंक की बख्तरबंद गाड़ी लूटी जा रही थी। मैं दौड़ता हुआ बाहर पहुंचा था, लेकिन तब तक जो होना था हो चुका था। आपको ये तो मालूम होगा कि जिन लोगों ने डकैती डाली थी वो जोकरों की पोशाक में थे। हाँ। कितने जोकर देखे थे आपने? मैंने तो एक ही जोकर देखा था साहब। उसने फिर ब्लास्ट के मुख्य पृष्ठ पर छपी तस्वीर की ओर संकेत किया, यही जिसकी तस्वीर छपी है। आपने इसे किस स्थिति में देखा था? उसी में जिसमें यह तस्वीर में बैठा दिखाई दे रहा है। फिर मेरे सामने ही बैंक के गार्ड ने आकर इसे पीटना शुरू कर दिया था। घटनास्थल पर मौजूद बहुत लोगों का कहना है कि डकैती के वक्त बाहर कम से कम आधा दर्जन जोकर मौजूद थे। मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता, मैंने तो एक ही जोकर देखा था। क्या आप उस डॉक्टर के बारे में कुछ जानते हैं जो उमेश की जिंदगी के आखिरी क्षणों में उसके पास देखा गया था? मैं उसके बारे में कुछ भी नहीं जानता, मैंने तो उसकी शक्ल तक नहीं देखी थी। ओह, आपके ख्याल से उस डॉक्टर का डकैती से कोई रिश्ता हो सकता है क्या? मैं दावे से कुछ नहीं कह सकता, लेकिन उस डॉक्टर की हरकतें रहस्यपूर्ण तो थी ही। उमेश जहर से मरा था। कहा जाता है कि जहर उसको कोल्ड ड्रिंक के स्टॉल पर मौजूद मारिया ने पाइनएप्पल जूस में मिलाकर दिया था, लेकिन मारिया इससे इनकार करती है और मुझे वो सच बोलती लगी थी। लेकिन जहर किसी तरह तो उमेश के जिस्म में पहुंचा ही था। स्टॉल से हटने के कुछ क्षण बाद ही वो धराशायी हो गया था और वो रहस्यपूर्ण डॉक्टर आहूजा उसके सिर पर पहुंच गया था। उसने उमेश को एक इंजेक्शन भी दिया बताते हैं। मैं सोचता हूं कि शायद उस डॉक्टर ने ही इंजेक्शन की सूरत में उमेश के जिस्म में जहर पहुंचाया हो।
लेकिन आपके अखबार में खुद छपा है कि उमेश तो डॉक्टर के आने से पहले ही तड़प रहा था और पेट में दर्द की और दम घुटने की शिकायत कर रहा था। उसकी उस हालत की कोई और वजह भी हो सकती है, सुनील बोला, लेकिन उसकी मौत हो सकता है कि डॉक्टर के इंजेक्शन से हुई हो। ये तो बड़ी खतरनाक संभावना व्यक्त कर रहे हैं आप। इस लिहाज से तो उस डॉक्टर का फौरन पता लगना चाहिए। जी हाँ, उसका घटनास्थल से एकाएक गायब हो जाना भी अपने आप में भारी शक की बात है। दिलीप दत्त खामोश रहा। सुनील का ध्यान अखबार की तरफ गया। उसने अखबार उठा लिया और उस पर छपी तस्वीर को गौर से देखने लगा। फिर कुछ क्षण बाद वो तस्वीर को दिलीप दत्त के सामने करता हुआ बोला, जरा इस तस्वीर को देखिए। इसमें फ्रेडरिको और उसकी बीवी और आगे पड़ी पेड्रो की लाश से भी ज्यादा साफ तस्वीर की पृष्ठभूमि में मौजूद मैरी गो राउंड आया है। प्रत्यक्षतः मैरी गो राउंड रुका हुआ है और इसके घोड़ों पर बच्चे चढ़े हुए हैं। मैरी गो राउंड एक तो जमीन से वैसे ही ऊंचा है, ऊपर से घोड़े और भी ऊंचे हैं। जी हाँ, मैं देख रहा हूं, लेकिन आप कहना क्या चाहते हैं? बच्चे ऐसी स्थिति में है कि मेरे ख्याल से उन्हें सामने का नजारा ज्यादा अच्छी तरह से दिख रहा होगा। लेकिन ये तो बहुत छोटे छोटे बच्चे हैं, अगर उन्होंने कुछ देखा भी होगा तो ये आपको क्या बता पाएंगे? सारे बच्चे एक जैसे नहीं होते। कोई कोई बच्चा अपनी उम्र के लिहाज से बाकी बच्चों से ज्यादा ज़हीन होता है, लेकिन पता कैसे लगे कि मैरी गो राउंड के इन लकड़ी के घोड़ों पर चढ़े बच्चे कौन हैं और कहाँ रहते हैं? इनमें से एक बच्चे के बारे में तो मैं आपको बता सकता हूं। अच्छा, आप इनमें से किसी बच्चे को पहचानते हैं? जी हाँ, ये घाघरे चोले वाली लड़की बैंक के चपरासी राधा स्वामी आयंगर की बेटी है। वेरी गुड, ये राधा स्वामी आयंगर रहता कहाँ है? यहां से दो ब्लॉक आगे कम्युनिटी सेंटर है, उसके पिछवाड़े में कुछ सर्वेंट्स क्वार्टर हैं, उन्हीं में से एक में रहता है वो। एक बात और बताइए दत्त साहब, आप इस शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के सिक्योरिटी ऑफिसर हैं। बैंक की बख्तरबंद गाड़ी लुट जाने में आप अपनी कोई जिम्मेदारी महसूस नहीं करते क्या? बैंक की गाड़ी लुटी है जनाब, दिलीप दत्त बोला। बैंक नहीं लुटा। बैंक का माल हिफाजत से बैंक तक पहुंचाना बख्तरबंद गाड़ी वालों का काम है। जब बैंक वाले मुझे ये खबर तक देना जरूरी नहीं समझते कि कब उनकी ब्रांच में रुपया पहुंच रहा था, तो मैं क्या जिम्मेदारी समझूं?
आप ठीक कह रहे हैं। और फिर सिक्योरिटी के लिहाज से बैंक से मेरा रिश्ता और तरह का है। मैं बैंक की अचल संपत्ति को नुकसान या उसकी चोरी के लिए जिम्मेदार हूं। जो कुछ हुआ है उसके लिए बैंक वालों का सिक्योरिटी का अपना इंतजाम था। आई सी। अब एक बात आप मुझे भी बताइए। जरूर पूछिए। आप एक प्रेस रिपोर्टर हैं, इस लिहाज से आप इस बैंक की जरा ज्यादा ही बारीकी से छानबीन नहीं कर रहे क्या? अगर ऐसा है भी तो इसमें असाधारण बात क्या है? सुनील तनिक सक पकाकर बोला। फिर भी फिर भी ये कि आम धारणा ये बन चुकी है कि इस डकैती के लिए कार्निवल का संचालक फ्रेडरिको और उसकी बीवी मारिया जिम्मेदार हैं, लेकिन मेरा दृढ़ विश्वास है कि वे दोनों बेगुनाह हैं। इस विश्वास का आधार क्या है? आधार है, लेकिन वो उसी की समझ में आ सकता है, अंदर डाक से हमदर्दी जिसकी फितरत में शामिल हो। दिलीप दत्त खामोश रहा। और फिर इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग ब्लास्ट की खासियत है। इन्वेस्टिगेटिंग रिपोर्टिंग बड़ा चमकदार और लुभावना लफ्ज है। सादी जुबान में इसे बाल की खाल निकालना भी कहा जा सकता है। चलिए ऐसा ही सही, सुनील मुस्कुराकर बोला, लेकिन आपको क्या ऐतराज है इससे? नहीं नहीं, वो हड़बड़ाकर बोला, मुझे भला ऐतराज क्यों होने लगा? फिर वार्तालाप वहीं समाप्त हो गया। अगली सुबह सुनील फिर मुगल बाग पहुंचा। वहां कम्युनिटी सेंटर के पिछवाड़े में बने सर्वेंट्स क्वार्टर्स में राधा स्वामी आयंगर का क्वार्टर उसने बड़ी सहूलियत से तलाश कर लिया। क्वार्टर के बाहर एक चबूतरा था जिस पर एक लगभग पांच साल की गुड़िया सी खूबसूरत बच्ची बैठी थी। उसकी गोद में एक गुड़िया बैठी हुई थी जिसे वो थपथपाकर सुलाने की कोशिश कर रही थी। पिछले शाम के ब्लास्ट में छपी तस्वीर के आधार पर सुनील ने उसे फौरन पहचान लिया। निश्चय ही वही राधा स्वामी आयंगर की लड़की थी। सुनील उसके समीप चबूतरे पर बैठ गया और बड़े मीठे स्वर में बोला, तुम्हारा नाम क्या है मुन्नी? जयललिता आयंगर, वो बड़े गर्वपूर्ण स्वर में बोली, और मेरी गुड़िया का नाम धनलक्ष्मी आयंगर है। तुम्हारे पापा कहाँ हैं जयललिता? ड्यूटी पर लग गए हैं। और मम्मी? बाजार। सुनील ने अपनी जेब से पिछली शाम का अखबार निकाला और उसके मुख्य पृष्ठ पर छपी तस्वीर में मैरी गो राउंड के लकड़ी के घोड़े पर चढ़ी जयललिता की तस्वीर पर उंगली रखता हुआ बोला, क्या ये तुम्हारी तस्वीर है जयललिता? हाँ, ये तस्वीर देखकर हैरानी भरे स्वर में बोली, और ये आंसू वाले जोकर अंकल हैं और ये गूंगी आंटी है। हाँ, कुल कितने जोकर थे वहां?
उंदू एडू भूरू, जयललिता उंगलियों पर गिनती हुई बोली, भूरू। भूरू क्या? तीन। तीन जोकर थे वहां। एक थे आंसू वाले जोकर अंकल, एक वो जोकर जिसने रेल चलाई थी और एक वो जो हवा में नोट उछाल रहा था। तुम्हें अच्छी तरह याद है बेटा कि इन तीनों जनों के अलावा वहां कोई चौथा जोकर नहीं था? हाँ। जयललिता, तुम्हें मालूम है कल वहां गोली चली थी? गोली? वो उलझनपूर्ण स्वर में बोली। सुनील ने अपने एक हाथ की उंगलियों को पिस्तौल जैसा आकार दिया और बोला, ठाए ठाए। हाँ, फौरन उसके स्वर में से उलझन का भाव दूर हो गया। ठाई ठाई खराब जोकर ने की थी। उसी से रिंग मास्टर लेट गए थे और बच्चे वाली आंटी लेट गई थी। फिर आंटी का बेबी बड़ी जोर से रोने लगा था। क्या तुमने ठाई ठाई अपनी आंखों से देखी थी? हाँ, वो अपनी बड़ी बड़ी आंखें फैलाकर बोली। तब मैं झूले के थोड़े बाहर बैठी हुई थी, मैंने सब देखा था। ठाई ठाई किसने की थी जयललिता? खराब जोकर ने। खराब जोकर कौन? वो जो हवा में नोट उछाल रहा था। नोट ऐसे नहीं उछालते ना अंकल, नोट तो संभाल कर रखते हैं ना। हाँ बेटा, जोकर तो सब एक जैसे थे। फिर तुम्हें यह कैसे मालूम कि गोली चलाने वाला जोकर कौन सा था? मुझे मालूम है, वो फिर गर्वपूर्ण स्वर में बोली। लेकिन कैसे मालूम है? क्योंकि गूंगी आंटी वाला अच्छा जोकर तो रोता था, लेकिन जिसने गोली चलाई थी उस जोकर की शक्ल रोती हुई नहीं थी क्या? हाँ, गोली खराब जोकर ने चलाई थी। मैंने उसे बैंक की मोटर से उतरकर भागते भी देखा था। मैंने देखा था कि ठाई ठाई उसी ने की थी। जयललिता, ये जो बातें तुमने मुझे बताई हैं, तुम भूल तो नहीं जाओगी? नहीं। जैसे तुमने ये बातें मुझे सुनाई हैं, वैसे ही ये तुम्हें पुलिस को सुनानी होंगी। पुलिस? ना बाबा, मुझे डर लगता है। पुलिस के पास डंडा होता है। पुलिस गंदे बच्चों की पिटाई करती है। लेकिन तुम तो अच्छी बच्ची हो। हाँ, और मेरी गुड़िया भी अच्छी बच्ची है, धन लक्ष्मी। वो अपनी गुड़िया से संबोधित हुई, नीनल पुन्नू। पुलिस तुम्हें कुछ भी नहीं कहेगी। तुम जयललिता। सुनील ने घूमकर देखा, हाथ में सब्जी का झोला लिए एक युवती क्वार्टर के दरवाजे के पास खड़ी थी। उसने आंखें तरेर कर बड़े क्रोधित भाव से सुनील की तरफ देखा और फिर बड़े गुस्से में बोली, जयललिता इंगे वा। वरन जयललिता बड़ी लापरवाही से बोली, लेकिन उसने अपने स्थान से उठने का उपक्रम नहीं किया। वो सुनील से बोली, अंकल, कल मेरी गुड़िया की शादी है, तुम।
तभी वो युवती पांव पटकती हुई वहां पहुंची और जयललिता की बांह पकड़कर उसे लगभग घसीटती हुई वहां से ले चली। बहन जी, सुनील बोला, जरा सुनिए तो। युवती ने बिना रुके गर्दन घुमाई और फिर जल्दी जल्दी तमिल में कुछ कहने लगी। सुनील भौचक्का सा उसका मुंह देखने लगा। फिर युवती ने क्वार्टर का दरवाजा खोला और जयललिता समेत भीतर दाखिल होकर भड़ाक से दरवाजा बंद कर लिया। सुनील चबूतरे पर से उठ खड़ा हुआ। उसने असहाय भाव से कंधे झटकाए और शॉपिंग सेंटर की ओर बढ़ा। उसकी सूचना के अनुसार शॉपिंग सेंटर वाले ब्लॉक के सिरे पर ही लोहानी नामक उस डॉक्टर का क्लिनिक था। डॉक्टर आहूजा के कहने पर जिसके पास से मोहर सिंह स्टमक पंप लेने गया था। वहां पहुंचने पर सुनील को मालूम हुआ कि डॉक्टर लोहानी उपलब्ध नहीं था, लेकिन उसके स्थान पर उसका सहकारी डॉक्टर देशमुख मौजूद था। पूछने पर मालूम हुआ कि पिछले रोज भी डॉक्टर लोहानी वहां नहीं था और स्वयं डॉक्टर देशमुख भी उस वक्त विजिट पर गया हुआ था जब बैंक की बख्तरबंद गाड़ी का ड्राइवर वहां स्टमक पंप लेने पहुंचा था। पंप उसे किसने दिया था? सुनील ने पूछा। हमारे कंपाउंडर ने, डॉक्टर देशमुख बोला। वो पंप आपको मालूम है, आपके यहां से लाने के लिए ड्राइवर को किसी डॉक्टर आहूजा ने भेजा था। मालूम है, कंपाउंडर ने बताया था। क्या आप डॉक्टर आहूजा को जानते हैं? मैं नहीं जानता। और आपका कंपाउंडर या डॉक्टर लोहानी? कंपाउंडर नहीं जानता। डॉक्टर लोहानी जानते होते तो मैं भी जानता होता। यानी कि यहां कोई भी डॉक्टर आहूजा को नहीं जानता? जी हां। फिर भी आपके कंपाउंडर ने आहूजा के भेजे में भेजे आदमी को स्टमक पंप दे दिया। वो पंप कोई ऐसी कीमती चीज नहीं थी जिसे कोई हमारे यहां से धोखे से हत्या कर उसका कोई बहुत बड़ा फायदा उठा लेता। ऊपर से पंप मांगने वाला आदमी कोई मामूली आदमी नहीं था। वो बैंक के सिक्योरिटी स्टाफ की पूरी वर्दी पहने था। और फिर ये मत भूलिए कि वो एक आदमी की जिंदगी का सवाल था। उस वक्त हम अपना फर्ज पहचानते या पंप की कीमत का नुकसान हो जाने के बारे में सोचते। आप ठीक कह रहे हैं। बाद में जब मैं विजिट से वापस लौटा था और मुझे कंपाउंडर से सारी बात मालूम हुई थी तो मैं खुद शॉपिंग सेंटर गया था। इस नियत से गया था कि शायद मैं डॉक्टर आहूजा के मरीज को संभालने के मामले में कोई मदद कर सकूं, लेकिन मरने वाला वहां पहुंचने से पहले ही मर चुका था और डॉक्टर आहूजा वहां से गायब हो चुका था। क्यों? डॉक्टर आहूजा ने ऐसा क्यों किया?
वास्तव में उसने ऐसा क्यों किया, ये तो वही जाने। लेकिन लेकिन मेरी अक्ल तो यही कहती है कि शायद वो पुलिस के पचड़े में नहीं पड़ना चाहता था। ये भी हो सकता है कि वो राजनगर के बाहर कहीं से यहाँ आया हो और उसे भय हो कि गार्ड की मौत के सिलसिले में यहाँ की पुलिस कहीं उसे यहीं ना अटका ले। किसी परदेसी को पुलिस के अड़ंगे में दो चार दिन वहीं फंसा रहना पड़ जाए तो वो उसके लिए जहमत की बात ही है ना। आप ठीक कह रहे हैं। घटनास्थल पर डॉक्टर की पुकार होने पर तो उसने मानवता के नाते अपने आप को पेश कर दिया होगा। मरीज को संभालने की कोशिश भी जाहिर है कि उसने पूरी की थी। अपनी सेवाएं पेश करने से पहले उसे ये थोड़े ही मालूम था कि मरीज मर जाने वाला था। भाई साहब, डॉक्टर आहूजा अगर वहां से खिसक गया तो उसने कोई अपराध नहीं किया। बुरी पब्लिसिटी से बचने की कोशिश हर कोई करता है। आपकी तमाम बातें दुरुस्त हैं, लेकिन फिर भी डॉक्टर आहूजा के वहां से एकाएक गायब हो जाने के पीछे कोई गहरी वजह हो सकती है। डॉक्टर देशमुख ने उत्तर देने के स्थान पर लापरवाही से कंधे झटकाए। प्रत्यक्षतः डॉक्टर आहूजा के कार्यकलापों में उसकी कोई दिलचस्पी नहीं थी। सुनील ने भी बात आगे नहीं बढ़ाई। उसने डॉक्टर देशमुख का शुक्रिया अदा किया और वहां से विदा हो गया। वो पुलिस हेडक्वार्टर पहुंचा। इंस्पेक्टर प्रभुदयाल वहां मौजूद नहीं था। वो ब्लास के ऑफिस में लौट आया। शाम तक वो ऑफिस में ही मौजूद रहा और डकैती के केस में किसी नई प्रगति की खबर की प्रतीक्षा करता रहा, लेकिन कुछ नहीं हुआ। शाम को उसने ब्लास की नई एम्बेसडर फिर हथिया ली और उस पर सवार होकर झेरी के लिए रवाना हो गया। झेरी राजनगर से लगभग पैंसठ मील दूर एक पिकनिक स्पॉट था। वहां पहुंचते पहुंचते सुनील को रात हो गई। वहां की खूबसूरत झील के गिर्द बने कई कॉटेजों में से एक कॉटेज बीस नंबर रमाकांत का था। सुनील ने बीस नंबर कॉटेज के सामने जाकर कार रोकी। वो कॉटेज अन्य कॉटेजों से अपेक्षाकृत बड़ा था। सुनील जानता था कि वो कॉटेज सुख सुविधा के हर साधन से परिपूर्ण था। रमाकांत वहां कभी कभार ही आता था, लेकिन फिर भी कॉटेज को हर लिहाज से हर वक्त तैयार रखा जाता था। इसी काम के लिए रमाकांत ने मोहनीवाल नाम का एक केयर टेकर रखा था। मोहनीवाल लगभग पैंतीस साल का एक खूबसूरत व्यक्ति था। वो सुनील को खूब अच्छी तरह से जानता था। उसने सुनील को कॉटेज की बड़ी खूबसूरती से सजे ड्राइंग रूम में ले जाकर बिठाया। फिर वो चांदी के खूबसूरत टी सेट में सुनील के लिए चाय ले आया। उसने चांदी के कप में चाय बनाकर सुनील को दी। सुनील ने चाय ले ली और साथ ही एक सिगरेट भी सुलगा लिया। मोहनीवाल, कुछ क्षण बाद सुनील बोला, तुम्हारी जानकारी के लिए मैं यहाँ तफरी के लिए नहीं आया। तो फिर कैसे आना हुआ साहब? उसने पूछा। तुम ये समझ लो कि आज मैं तुम्हारी चौकसी और सूझबूझ का इम्तिहान लेने आया हूं। अच्छा, हाँ, तुम एक मुद्दत से यहां रह रहे हो। झेरी में झील के किनारे मुट्ठी भर कॉटेज है और उनमें से भी आधे से ज्यादा आईटीडीसी के हैं और उनका दर्जा होटल जैसा है। बाकी बचे प्राइवेट कॉटेजों में जो लोग रहते हैं, मेरे हिसाब से उन सब की खबर तुम्हें होनी चाहिए। मैं झील के किनारे के तकरीबन सभी लोगों को जानता हूं साहब। तो बताओ कि ऐसी कोई युवती कौन से कॉटेज में रहती है जिसके पास नीले रंग की फिएट है और जो अपने बॉयफ्रेंड्स को तफरी के लिए अपने कॉटेज पर आमंत्रित करती रहती है? ऐसी युवती तो नौ नंबर कॉटेज वाली ही है। क्या तुमने उस युवती को देखा है? जी हाँ, कई बार देखा है, उसे भी और उसकी नीली फिएट को भी। वैसे कभी कभी मैंने उसे एक सफेद एम्बेसडर भी चलाते देखा है। देखने में कैसी है वो? वो कोई पच्चीस छब्बीस साल की बेहद जवान, बेहद खूबसूरत लड़की है साहब। फिल्म अभिनेत्रियों जैसी फिगर है उसकी। रेशम जैसे मुलायम लंबे भूरे बाल, बड़ी बड़ी आंखें, लंबी गर्दन, पतली कमर, भारी नितंब, लंबी सुडोल टांगे, रख रखाव बेहद शानदार और सलीके का। तुमने तो उसे बहुत गौर से देखा मालूम होता है। वो लड़की है ही ऐसी शानदार कि उसे जो भी देखेगा बहुत गौर से ही देखेगा। क्या नाम जानते हो उसका? मैंने उसे देवबाला के नाम से पुकारे जाते सुना है। नौ नंबर कॉटेज उसका अपना है क्या? जी नहीं, शहर की किसी पार्टी का है जिससे उसने उसे किराए पर लिया हुआ है। ये देवबाला स्थायी तौर से यहीं रहती है क्या? जी नहीं, वो अक्सर छुट्टी वाले दिन से पहले दिन की शाम को यहां आती है और अगले दिन की सुबह चली जाती है। विवाहित है? ये तो मुझे मालूम नहीं। तुमने बहुत मर्दों के साथ देखा है उसे? मैंने गिनती तो नहीं की साहब, लेकिन मैंने उसे जब भी देखा है किसी नए ही मर्द के साथ देखा है। कहीं वो कोई हाई प्राइस्ड कॉल गर्ल तो नहीं? ऐसा ही कुछ लगता है मुझे तो। आज इतवार है, यानी कि छुट्टी का दिन। क्या आज वो अपने कॉटेज में होगी?
मैंने आज देखा तो नहीं उसे साहब, लेकिन उम्मीद तो यही है कि होगी। जरा चलकर दिखाओ तो ये नौ नंबर कॉटेज कहाँ है? मोहनीवाल फौरन उसके साथ हो लिया। पेड़ों के झुरमुट के बीच में से गुजरती सड़क पर पैदल चलते वो आगे बढ़े। आसमान में चांद ना होने की वजह से वातावरण में अंधेरा छाया हुआ था। किसी किसी कॉटेज की खिड़कियों से बाहर फूटती रोशनी ही वहां प्रकाश का इकलौता साधन था। झील को छूकर जाते खुशगवार ठंडी हवा के झोंके सुनील के चेहरे से टकरा रहे थे और उसे बड़ी सुखद अनुभूति हो रही थी। एक कॉटेज के सामने पहुंचकर मोहनीवाल ठिठका। ये नौ नंबर कॉटेज है, वो धीरे से बोला। खिड़कियों में रोशनी दिखाई दे रही है, लगता है वो भीतर है। सुनील ने देखा वो एक छोटा सा अधिकतर लकड़ी का बना कॉटेज था। उसके कंपाउंड में एक नीली फिएट खड़ी थी जिसका number R J S nine one four six Sunil ने नोट कर लिया। दोनों चुपचाप कंपाउंड में दाखिल हुए। कॉटेज की खिड़कियों पर पड़े पर्दे, जिनकी वजह से भीतर नहीं झांका जा सकता था। सुनील एक खिड़की के समीप पहुंचा और कान लगाकर सुनने लगा। भीतर संगीत बज रहा था और उसकी आवाज में रची बसी एक स्त्री और एक पुरुष की बातें करने की और अट्टहास करने की आवाज आ रही थी। जरूर भीतर तरुण नांगिया मौजूद था, जो अपनी ऊंचे दर्जे की गर्लफ्रेंड के साथ वहां तफरी के लिए आया हुआ था। सुनील ने कान लगाकर सुनने की खूब कोशिश की, लेकिन उसे वार्तालाप की आवाजें ही सुनाई दी। वो ये नहीं समझ सका कि कहा क्या जा रहा था। सुनील ने दरवाजे पर दस्तक देने के लिए हाथ बढ़ाया, लेकिन फिर ठिठक गया। अगर भीतर तरुण नांगिया ना हुआ तो? नीली फिएट की ही वजह से वो भीतर मौजूद स्त्री को तरुण नांगिया की गर्लफ्रेंड समझ रहा था, जबकि नीली फिएट राजनगर में हजारों हो सकती थी। संभव था कि भीतर मौजूद स्त्री तरुण नांगिया को जानती तक ना हो। लेकिन इतनी दूर आने के बाद अब बिना कुछ जाने समझे तो वो लौट जाने वाला था नहीं। फिर कुछ सोचकर वो दरवाजे के पास से हटा और मोहनीवाल के पास पहुंचा। तुम पिछवाड़े चले जाओ, वो धीरे से बोला। अगर तुम्हें उधर से कोई चुपचाप खिसकता दिखाई दे तो आवाज दे देना। क्या मैं उसे पकड़ू नहीं साहब? नहीं, मैं तुम्हें किसी झमेले में नहीं फंसाना चाहता। वो आदमी तुम पर वार कर सकता है।
फिर मैं भी तो उस पर वार कर सकता हूं सुनील साहब, वो बड़ी दिलेरी से बोला। तुम वही करो जो मैंने कहा है। बेहतर। वो दबे पांव पिछवाड़े की ओर बढ़ चला। सुनील ने एक मिनट और इंतजार किया और फिर आगे बढ़कर दरवाजे पर दस्तक दे दी। तुरंत संगीत बंद हो गया। एक क्षण खामोशी रही। फिर एक पुरुष स्वर ने सवाल सवाल किया, कौन है? मेरा नाम सुनील है, वो तनिक कुछ स्वर में बोला। कौन सुनील? वही जो आखिरी कश तक मजा देता है और कपड़ों पर दाग नहीं लगाता। भाग जाओ। मैं इतनी आसानी से यहां से भाग जाने वाला नहीं हूं। तो फिर ठीक से बताओ कौन हो तुम? मैं प्रेस रिपोर्टर हूं। क्या चाहते हो? मैं मिस देवबाला से बात करना चाहता हूं। किस बारे में? तरुण नांगिया के बारे में। मुझे तरुण नांगिया की तलाश है। कल देवबाला की बाहर खड़ी नीली फिएट तरुण नांगिया के पास थी, इसलिए मैं उम्मीद कर रहा हूं कि देवबाला को मालूम होगा कि वो कहाँ है। ठीक है, एक मिनट ठहरो। Thank you. Sunil दरवाजे के सामने ठिठका खड़ा रहा। एक मिनट की जगह दो मिनट गुजर गए, लेकिन दरवाजा नहीं खुला। सुनील ने झुंझलाकर दोबारा दस्तक देने के लिए हाथ उठाया ही था कि एकाएक दरवाजा खुला और उसको पहले वाला ही पुरुष स्वर सुनाई दिया, तशरीफ लाइए सुनील साहब। सुनील ने आगे कदम बढ़ाया। बाहर के अंधेरे की आधी उसकी आंखें भीतर की तेज रोशनी से चौंधिया गई। उसे अपने सामने एकदम से रोशनी की चमक के अलावा कुछ भी दिखाई नहीं दिया, लेकिन दरवाजा खुलने के फौरन बाद से ही इंटीमेट की तीखी गंध उसके नथुनों से टकराने लगी थी। चौखट लांघते ही उसने अपने आप को एक ड्राइंग रूम में पाया। मैं, वो बोला, आप लोगों को यूं डिस्टर्ब करने के लिए माफी चाहता हूं, लेकिन। वो बोलता बोलता रुक गया। उसने महसूस किया कि कमरे में वो अकेला था। उसके सामने एक दीवार पर एक साड़ी, एक ब्लाउज और उन दोनों के ऊपर एक अंगिया पड़ी थी। दीवार के समीप के मेज पर विस्की की खुली बोतल, काजू की एक प्लेट, सोडा साइफन और विस्की के दो गिलास पड़े थे। एशट्रे में एक जलता सिगरेट रखा हुआ दिखाई दे रहा था। हेलो। सुनील एक कदम और आगे बढ़ा और पिछवाड़े के एक बंद दरवाजे की ओर देखता हुआ बोला, कहाँ हो बंदा नवाज?
तभी एकाएक क्लिक की आवाज के साथ कमरे की रोशनी गुल हो गई। सुनील को अपनी दाईं ओर से किसी की वहां मौजूदगी की आहट मिली। अंधकार में वो अंदाजन आहट की दिशा में घूमा, लेकिन तभी एकाएक किसी की भारी चीज का प्रहार उसकी खोपड़ी पर पड़ा। उसके सारे शरीर में पीड़ा की लहर दौड़ गई। उसकी आंखों के सामने सितारे नाचने लगे और घुटने मुड़ने लगे। उसने पुकार कर मोहनीवाल को आवाज देनी चाहिए, लेकिन उसकी जुबान नहीं चल पाई। वो त्योराकर आगे को गिरा तो उसके सामने को फैले हुए हाथ किसी मानव शरीर से टकराए। किसी रेशम जैसी मुलायम चीज से उसकी उंगलियां छुई और एक क्षण के लिए उसके गिर्द कस गई। अपनी उस खस्ता हालत में भी सुनील ये महसूस किए बिना नहीं रह सका कि उसका हाथ एक भरपूर जवान स्त्री के पत्थर से कठोर पुष्ट उन्नत वक्ष पर पड़ा था। स्त्री खिलखिलाकर हंसी। उसने सुनील का निढाल हाथ थामा और उसे अपने से परे कर दिया। अच्छा है, उसने पूछा। तब तक सुनील अर्धचेतनावस्था में पहुंच गया था। उसके घुटने कालीन बिछे फर्श से टकराए। तभी सुनील के सिर पर एक और प्रहार पड़ा। उसका हाथ स्त्री के वक्ष से हट गया और वो औंधे मुंह फर्श पर ढेर हो गया। थोड़ी देर बाद उसे लगा जैसे कहीं कोई कार स्टार्ट हुई हो। फिर गोली चलने की आवाज, फिर मोहनीवाल के जोर से चिल्लाने की आवाज, फिर एक अजीब सी कटर कटर की आवाज जैसे जलती हुई लकड़ियां चटक रही हों। सुनील ने सब आवाज सुन रहा था, लेकिन वो उठकर अपने पैरों पर खड़े हो जाने में स्वयं को सर्वथा असमर्थ पा रहा था। फिर दो मजबूत हाथ उसकी बगलों के नीचे से होते हुए उसकी छाती पर बंध गए। उन्हीं हाथों ने उसे सहारा देकर उसके पैरों पर खड़ा किया। फिर कोई उसे एक कंधे का सहारा देकर तेजी से बाहर ले जाने लगा। बाहर कंपाउंड में आकर उसने देखा कि उसे यूं लगभग उठाकर बाहर लाने वाला व्यक्ति मोहनीवाल था। नीली फिएट कार कंपाउंड में से गायब थी और कॉटेज में आग लगी हुई थी और वो धू धू कर जल रहा था। क्या वो भाग गए? सुनील ने हांफते हुए पूछा। औरत भाग गई साहब, मोहनीवाल आतंकित स्वर में बोला। आदमी तो उधर कंपाउंड में मरा पड़ा है। कैसे मर गया वो? उस औरत ने उसे शूट कर दिया था। क्या? मैं सच कह रहा हूं, मैंने अपनी आंखों से औरत को आदमी पर गोली चलाते देखा था।
तुम तो पिछवाड़े में थे। जी हाँ, लेकिन भीतर की रोशनी एकाएक गुल हो गई तो मुझे शक होने लगा कि आप जरूर किसी गड़बड़ में फंस गए थे। मैं फौरन सामने की तरफ भागा था। मेरे सामने एक औरत और एक आदमी कॉटेज से निकले थे और नीली फिएट की ओर बढ़ने लगे थे। मेरे देखते ही देखते औरत कार में बैठी थी और जब आदमी दूसरी ओर का दरवाजा खोलकर भीतर बैठने लगा था तो उसने उसे शूट कर दिया था। वो वहीं कार के पास जमीन पर ढेर हो गया था। फिर मेरे भागते कदमों की आहट पाकर औरत ने मुझ पर भी गोली चला दी थी। मैं बाल बाल बचा भाई साहब। मेरी फिर आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं हुई। नतीजा ये हुआ कि मेरे देखते ही देखते फिएट यहां से भाग निकली। फिर एकाएक इमारत के अंदर से आग की लपटें निकलने लगी। मुझे आप कहीं दिखाई नहीं दिए तो मैंने सोचा कहीं आप अंदर ना हो। मैं अंदर घुसा तो मैंने ड्राइंग रूम में आपको फर्श पर औंधे मुंह पड़ा पाया। आगे आपको मालूम ही है। कॉटेज को आग कैसे लग गई? अपने आप तो नहीं लगी, जाहिर है कि लगाई गई है। तभी एक जोर की आवाज के साथ कॉटेज की छत ढह गई। अगर मैं अभी भी भीतर होता, सुनील के शरीर ने झुरझुरी ली, तो मेरा पुलंदा बंद गया होता। मोहनीवाल खामोश रहा। लाश कहां पड़ी है? सुनील ने पूछा। मोहनीवाल उसे लाश के पास ले आया। सुनील ने फ्रेडरिको से तरुण नांगिया का हुलिया जो सुना था, उसके आधार पर उसे वो उसी की लाश लगी। उसकी छाती में तीन गोलियां लगी थी और वो कब का मर चुका था। क्या तुमने औरत की शक्ल देखी थी? सुनील ने मोहनीवाल से पूछा। एक झलक मिली तो थी मुझे उसकी सूरत की, मोहनीवाल बोला। सुनील साहब, वो वही युवती थी जिसका मैंने आपसे जिक्र किया था। देवबाला? जी हाँ, वो तो बड़ी खतरनाक औरत हुई जो यूं चुटकियों में अपने साथी का खून कर गई और कॉटेज में आग लगा गई। भीतर मुझे भुनने के लिए छोड़कर। आओ चलें। मोहनीवाल सुनील के साथ हो लिया। आगजनी और कत्ल की उस घटना की वजह से स्थानीय पुलिस के फेर में सुनील ऐसा फंसा कि अगले दिन शाम तक उसकी खलासी नहीं हो सकी। बाद में इस बात की तस्दीक हो गई कि मरने वाला तरुण नांगिया ही था। उसके ये बताने पर कि मरने वाला और उसको मारने वाला कॉटेज की वो दुर्दशा बनाने वाले और सुनील पर आक्रमण के लिए जिम्मेदार उन लोगों का संबंध शनिवार को राजनगर में पड़ी डकैती से भी हो सकता है, तो उसे और भी सख्ती से आगाह कर दिया कि जब तक उसे इजाजत ना दी जाए वो झेरी से बाहर जाने की कोशिश ना करे। और फिर सारी स्थिति की सूचना फौरन राजनगर पुलिस को भिजवाई गई। अगली सुबह इंस्पेक्टर प्रभुदयाल झेरी पहुंचा। उसने वहां आकर सारी बात सुनी तो वो सुनील पर बहुत खफा हुआ।
अजीब आदमी हो तुम, वो बोला। जब तुम्हें मालूम था कि इस देववाला नाम की स्त्री का डकैती से या डकैतों से कोई संबंध था तो तुम पुलिस के पास क्यों नहीं आए? अकेले यहां क्यों चले आए? अरे मेरे बाप, सुनील झल्लाकर बोला, यहां आने से पहले मुझे कुछ नहीं मालूम था। मैं इतनी मामूली सूत्र के सहारे यहां पहुंचा था कि अगर मैं बात तुम्हें बताता तो तुम मेरा मजाक उड़ा देते। लेकिन तुम्हें इस तरुण नांगिया के बारे में तो हमें बताना चाहिए था। मैंने सोचा था कि तुम्हें मालूम होगा। आखिर उसके बारे में मुझे किससे मालूम हुआ था? फ्रेडरिको से। फ्रेडरिको तुम्हारी हिरासत में है और तुम लगातार उससे जवाब तलबी कर रहे हो। मुझे क्या सपना आना था कि तरुण नांगिया के बारे में उसने तुम्हें कुछ भी नहीं बताया था? तरुण नांगिया के बारे में उसने हमें सिर्फ ये बताया था कि वो उसके एक कर्मचारी का नाम था। और क्या ये नहीं बताया था कि पेड्रो ने उसे डकैतों में से एक की सूरत में पहचाना था? ये नहीं कहा था उसने कि जिस जोकर ने पेड्रो को शूट किया था वो नांगिया था, और ये बात पेड्रो फ्रेडरिको को बताकर मरा था। नॉनसेंस। खुद फ्रेडरिको के कथनानुसार पेड्रो ने केवल इतना कहा था कि वो कोई छोकरा था। इससे ये कैसे साबित हो गया कि वो छोकरा तरुण नांगिया था? लेकिन फ्रेडरिको कहता है कि वो तरुण नांगिया को ही छोकरा कहकर पुकारता था। फ्रेडरिको ही तो कहता है वो फंस जो गया है, अपनी खाल बचाने के लिए वो कुछ भी कह सकता है। मुझे तो इसी बात पर विश्वास नहीं कि पेड्रो ने मरने से पहले कुछ कहा भी हो। प्रभु, ये तुम्हारी हठधर्मी है। तुम क्योंकि एक बार फ्रेडरिको को अपने मन में अपराधी मान चुके हो, इसलिए तुम्हें उसकी हर बात झूठ लगती है। नॉनसेंस। मगर तरुण नांगिया का इन सारी बातों से कोई रिश्ता नहीं है, तो फिर एकाएक उसका कत्ल क्यों हो गया और डकैती वाले दिन से वो गायब क्यों हो गया था? तुमने खुद ही बताया है सुनील कि उसके हत्थे कोई रईस गर्लफ्रेंड चढ़ गई थी और वो उसके साथ मौज कर रहा था। वो मौज यही हो रही थी। उसने और उसकी गर्लफ्रेंड ने ही वहां मेरी हत्या करने की कोशिश की थी और कॉटेज को आग लगाई थी। अगर इन लोगों के मन पर किसी अपराध का बोझ नहीं था तो उन्होंने ऐसा क्यों किया और लड़की ने तरुण नांगिया का कत्ल क्यों किया? कत्ल की कोई भी वजह हो सकती है, जरूरी नहीं कि उसका डकैती से रिश्ता हो। उन दोनों में कोई आपसी मतभेद भी हो सकता है जिसकी वजह से नौबत कत्ल तक पहुंच गई हो सकती है।
तो फिर उन्होंने मेरा कत्ल करने की कोशिश क्यों की? उन्होंने सिर्फ तुम पर आक्रमण किया था, वो भी इसलिए क्योंकि तुमने उनकी तन्हाई में खलल डाला था। मेरी निगाह में जरूरी नहीं कि यहां जो कुछ हुआ है उसका डकैती से कोई रिश्ता हो। कमाल है यार, तुम तो चाहते हो कि चित भी तुम्हारी हो और पट भी तुम्हारी। अभी तो तुम इस बात के लिए मुझ पर खफा हो रहे थे कि देवबाला नाम की स्त्री के पीछे मैं अकेले क्यों चला आया, मैंने तुम्हें खबर क्यों नहीं की थी, और अभी तुम कह रहे हो कि यहां जो कुछ हुआ उसका डकैती से कोई रिश्ता होना जरूरी नहीं है, उसकी कोई अहमियत नहीं है। प्रभुदयाल खामोश हो गया। कुछ क्षण बाद जब वो दोबारा बोला तो उसके स्वर में नम्रता का पुट था। मैंने ये नहीं कहा कि यहां जो कुछ हुआ उसकी कोई अहमियत नहीं है। मैंने कहा है कि डकैती के संदर्भ में उसकी कोई अहमियत नहीं है। अगर ये बात है तो तुम यहां क्यों दौड़े चले आए प्रभु? ये फैसला तो तुम राजनगर में बैठे भी कर सकते थे कि यहां की घटना का डकैती से कोई रिश्ता नहीं था। तुम तो मुझे उलझा रहे हो सुनील। मैं कहां उलझा रहा हूं, तुम खुद उलझ रहे हो। देखो, जिन बातों की वजह से तुम फ्रेडरिको को निर्दोष मान रहे हो वो सब लिफाफेबाजी वाली बातें हैं। वो सब एक बेहद चालाक मुजरिम के खुराफाती दिमाग की उपज है, लेकिन उसके खिलाफ जो बातें हैं वो बहुत तगड़ी हैं, बहुत वजनी हैं। तुम्हारी राजनगर से गैर हाजिरी के दौरान हमें एक दो बातें और भी मालूम हुई हैं जो हमारी इस धारणा की पुष्टि करती हैं कि फ्रेडरिको ही असली अपराधी है। अच्छा, और क्या मालूम हुआ है तुम्हें? एक तो यही मालूम हुआ है कि फ्रेडरिको पैसे से बहुत तंग था और पिछले दिनों वो हर वक्त इसी उधेड़बुन में रहता था कि कैसे कहीं से कोई मोटा माल उसके हाथ लगे। बहुत जल्द उसके सिर पर एक ऐसी जिम्मेदारी आने वाली है जिसकी वजह से उसकी माली हालत सुधरनी जरूरी थी। कैसी जिम्मेदारी? उसकी बीवी गर्भवती है, उसके पेट में दो मास का गर्भ है। रिपोर्टर साहब, मुफलिसी के आलम में सिर पर खड़ी औलाद की जिम्मेदारी ने फ्रेडरिको के हाथ पांव फुला दिए हों तो ये कोई बात नहीं। मोटे माल की फिराक में तो वो था ही। उस बात ने उसे फौरन कुछ कर डालने के लिए मजबूर कर दिया। जो आदमी एक बार पैसे का सुख देख चुका हो उसके लिए अभाव की जिंदगी गुजारना और भी मुश्किल होता है। लेकिन अभी और सुनो, तुम्हें मालूम ही होगा कि कार्निवल का सारा सामान फ्रेडरिको ने किराए पर हासिल किया हुआ था। उसकी गिरफ्तारी के बाद कार्निवल तो चलने वाला नहीं था, इसलिए उस सामान के मालिकों ने सब कुछ उखाड़ना आरंभ कर दिया था। रिपोर्टर साहब, जिस मैरी गो राउंड के सामने पेड्रो की लाश के पास फ्रेडरिको बैठा पाया गया था, उसके एक लकड़ी के घोड़े के खोखले पेट में से सौ रुपए की दस गड्डियां बरामद हुई हैं। बैंक की उस साध्वी कैशियर से हमें डकैती में लूटे सौ सौ के नोटों की लिस्ट हासिल हुई है और उस लिस्ट के मुताबिक खोखले घोड़े में से बरामद हुए नोट डकैती के ही माल का हिस्सा साबित हुए हैं। जरूर ये भी फ्रेडरिको को फंसाने की डकैतों की एक चाल है प्रभु। तुम्हारी अक्ल खराब हो गई है सुनील। लगता है उन मियां बीवी ने तुम पर कोई जादू कर दिया है, जिसकी वजह से उनके खिलाफ जाती हर बात तुम्हें किसी की चाल मालूम होती है। प्रभु, सुनील गंभीर स्वर में बोला, मैं तुम्हें एक ऐसी बात बता सकता हूं जो निर्विवाद रूप से फ्रेडरिको को बेगुनाह साबित कर सकती है। ऐसी कौन सी बात है? सुनील ने उसे शनिवार के ब्लास्ट के इवनिंग एडिशन में छपी तस्वीर दिखाई और बोला, इसमें मैरी गो राउंड के लकड़ी के घोड़े पर चढ़ी घाघरे झोली वाली इस बच्ची को देखो। देख रहा हूं। इसका नाम जयललिता आयंगर है। ये बैंक के चपरासी रामास्वामी आयंगर की लड़की है। तुम मानते हो कि इतनी छोटी बच्ची कोई बात घड़कर नहीं कह सकती, वो झूठ नहीं बोल सकती। ठीक है, तुम आगे बढ़ो। इस लड़की ने साफ साफ डकैती का सारा नजारा देखा था। इसके कथनानुसार फ्रेडरिको के अलावा वहां केवल दो और जोकर थे और गोली उस जोकर ने चलाई थी जो पहले बख्तरबंद गाड़ी पर चढ़ा नोट लुटा रहा था। उसे क्या मालूम कि वो जोकर कौन था? जोकरों में जोकर वो कैसे पहचान गई? उसे ये मालूम था कि गोली चलाने वाला जोकर फ्रेडरिको नहीं था। कैसे मालूम था? क्योंकि फ्रेडरिको अपना जोकर का मेकअप इस प्रकार करता था कि वो रोता हुआ मालूम होता था, जबकि बाकी जोकरों के चेहरों पर ऐसा मेकअप था कि वो हंसते हुए लगते थे। वो बच्ची फ्रेडरिको को आंसू वाला अंकल कहती थी और उसके उस विशिष्ट मेकअप को अच्छी तरह पहचानती थी। इंस्पेक्टर साहब, फ्रेडरिको को फंसाने के सिलसिले में डकैत यहीं चूक गए थे। फ्रेडरिको के मेकअप की इस विशिष्टता को नोट नहीं कर पाए, अन्यथा उन्होंने भी अपनी सूरतें रोती हुई बनानी थी। प्रभुदयाल सोच में पड़ गया। कितनी ही देर खामोश रहने के बाद वो बोला, क्या तुमने खुद इस लड़की से बात की थी? हाँ, सुनील बोला, मैं तो उसे फौरन तुम्हारे पास लाना चाहता था, लेकिन उसकी मां ने ऐसी नौबत नहीं आने दी।
लड़की का पता बोलो। सुनील ने उसे पता बता दिया और इत्तेफाक से नीली फिएट का नंबर भी मैंने देखा था, सुनील बोला। तुम चाहो तो बड़ी आसानी से ये मालूम कर सकते हो कि वास्तव में वो कार किसकी है। फिर कार के माध्यम से हो सकता है कुछ नए तथ्य सामने आए। कार का नंबर बोलो। आर जे एस नौ एक चार छह। और मेरे ख्याल से तुम्हें देवबाला नामक उस रहस्यमय युवती को तलाश करने की भी पूरी कोशिश करनी चाहिए। रिपोर्टर साहब, प्रभुदयाल झुंझलाकर बोला, मुझे मेरा धंधा सिखाने की कोशिश मत करो। सॉरी। देखो, तुम मुझे सिर्फ एक बात समझा दो तो मैं मान जाऊंगा कि फ्रेडरिको और उसकी बीवी बेगुनाह है। कौन सी बात? उमेश सक्सेना के पेट में जहर कैसे पहुंचा? अगर उसे मारिया ने जहर नहीं दिया तो किसने दिया, कैसे दिया? यही तो समझ में नहीं आ रहा, सुनील असहाय भाव से बोला। हालात तो यही बताते हैं कि मारिया के अलावा उसे कोई जहर दे ही नहीं सकता था। There you are. लेकिन मुझे उस इंजेक्शन पर बहुत शक है इंस्पेक्टर साहब, जो आहूजा नाम के उस डॉक्टर ने उमेश को दिया था। ये शक तो तुम अपने दिमाग से निकाल दो। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में ये निश्चित रूप से सिद्ध हो चुका है कि उसे इंजेक्शन से जहर नहीं दिया गया था। जहर उसकी आंतों से बरामद हुआ था, जहां कि वो इंजेक्शन द्वारा नहीं पहुंच सकता था। क्या डॉक्टर आहूजा का कुछ पता लगा? अभी नहीं, लेकिन तलाश जारी है। कोई और बात जो पुलिस को मालूम हुई हो? प्रभुदयाल आदतन एक बार हिचकिचाया और फिर बोला, उमेश सक्सेना के बारे में पूछताछ करने पर हमें मालूम हुआ है कि वो लड़का औरतों का बहुत रसिया था। अभी तक ऐसी पांच लड़कियों की तो हमें खबर लग चुकी है जो कि उसकी गर्लफ्रेंड्स थी, और कोई बड़ी बात नहीं कि ऐसी ही कई और लड़कियां हों जिनकी अभी हमें खबर नहीं लगी। ये हो सकता है कि उन लड़कियों में से ही किसी की उमेश के साथ ऐसी अदावत हो कि उसने उसको जहर दे दिया हो। होने को क्या नहीं हो सकता भाई, लेकिन फिर भी सवाल वही सामने आता है कि अगर मारिया के अलावा किसी और ने उमेश को जहर दिया तो कैसे दिया? ये कैसे हुआ कि मारिया के पाइनएप्पल जूस का गिलास भरने और उस गिलास के उमेश के हाथ में पहुंचने के दस सेकंड से भी कम के अरसे में कोई तीसरा शख्स जूस में जहर मिलाने में कामयाब हो गया? सुनील के पास इसका कोई जवाब नहीं था। सुनील, मैं एक बात सोच रहा हूं। क्या? क्या तुम्हारी ये देवबाला नाम की रहस्यमय युवती भी कोई उमेश की ही गर्लफ्रेंड हो सकती है?
मेरे ख्याल से तो नहीं हो सकती। जो बातें मुझे देवबाला के बारे में मालूम हुई है, उनसे तो वो कोई कॉल गर्ल मालूम होती है। प्रभु, जिस आदमी को कोई चीज मुफ्त में हासिल हो, वो उसके लिए पैसे क्यों खर्चेगा? तुम ठीक कह रहे हो। अब जरा उमेश की गर्लफ्रेंड्स के बारे में तो बताओ। प्रभुदयाल ने उसे पांच लड़कियों के नाम और पते बता दिए। सोमवार शाम को सुनील राजनगर पहुंचा। वो सीधा मुगल बाग पहुंचा। इस बार रामास्वामी आयंगर भी अपने क्वार्टर पर मौजूद था। उसकी पत्नी ने बड़े संदिग्ध भाव से सुनील को देखा और फिर जल्दी जल्दी तमिल में अपने पति को कुछ बताने लगी। सुनील बड़ी कठिनाई से रामास्वामी को समझा सका कि वो कोई बच्चे उठाने वाला नहीं था, वो प्रेस रिपोर्टर था और किसी की भलाई की खातिर उसका उसकी बेटी से वो विस्तृत वार्तालाप करना जरूरी था जो कल सुबह अधूरा रह गया था। रामास्वामी ने सुनील का प्रेस कार्ड देखा। ब्लास के ऑफिस में फोन करके उसने सुनील के बारे में पूछताछ की और तब कहीं जाकर उसकी तसल्ली हुई और उसने सुनील को जयललिता के साथ दोबारा बात करने का मौका दिया। बच्ची के याददाश्त पर जोर ना पड़े, इसलिए सुनील ने बात को शुरू से शुरू किया। उसने उसे वो बातें भी दोहराने दी जो वो पहले सुनील को बता चुकी थी। लकड़ी के घोड़े पर तुम काफी देर बैठी थी जयललिता? सुनील ने पूछा। हाँ, वहां मुझे अच्छा लगता था, वहां से मुझे सब कुछ दिखाई देता था, जयललिता बोली। तुमने एक गार्ड को गूंगी आंटी के स्टॉल पर जाते देखा था? हाँ, गूंगी आंटी ने उसे शरबत का एक गिलास भरकर दिया था। उस वक्त आंसू वाले जोकर अंकल कहाँ थे? वो थोड़ी दूर खड़े थे। क्या उन्होंने ठाई ठाई की थी? नहीं। गूंगी आंटी ने शरबत का गिलास कहां से भरा था? शरबत की मशीन में से। उसमें से एक गिलास निकालकर उसने खुद भी पिया था। क्या गूंगी आंटी ने गार्ड वाले शरबत के गिलास में शरबत के अलावा कुछ और भी डाला था? नहीं। तुमने अच्छी तरह देखा था जयललिता? हाँ। फिर क्या हुआ था? फिर शरबत पीकर गार्ड जमीन पर गिर पड़ा था। उसके साथ के आदमी ने उसके नोटों के झोले उठाए और वापस नोटों वाली गाड़ी की तरफ भागा। उसने गाड़ी का दरवाजा खटखटाया तो एक और गार्ड बाहर निकला। उसने दूसरे आदमी से दोनों झोले लेकर भीतर रखे और बाहर कूदा। उसने गाड़ी को ताला लगाया और भागकर जमीन पर गिरे गार्ड के पास पहुंचा। फिर डॉक्टर आया। उसने बीमार गार्ड को सुई लगाई, लेकिन बीमार गार्ड उठकर खड़ा नहीं हुआ। फिर डॉक्टर ने सुई अपने बैग में रख ली और लंगड़ाता हुआ वहां से चला गया।
लंगड़ाता हुआ सुनील चौंका। हाँ, जयललिता निर्विकार भाव से बोली, आंसू वाले जोकर अंकल की तरह। वो डॉक्टर लंगड़ाता हुआ चलकर गया कहाँ था जयललिता? वो सफेद रंग की बड़ी सी गाड़ी में जा बैठा था। वो बड़ी सी गाड़ी कैसी थी? बिल्कुल वैसी ही जैसी आपकी है, सिर्फ रंग का फर्क है। आपकी गाड़ी काली है, वो सफेद थी। यानी कि सफेद एम्बेसडर, सुनील ने मन ही मन दोहराया। फिर प्रत्यक्षतः वो फिर जयललिता से संबोधित हुआ, क्या उस सफेद गाड़ी में कोई और भी था जयललिता? हाँ, जयललिता बोली, कार में एक बड़ी सुंदर आंटी पहले से बैठी थी। कार में बैठी आंटी तुम्हें साफ दिखाई दी थी? जब डॉक्टर अंकल कार के पास पहुंचा था तो वो एक बार बाहर निकली थी, तभी मैंने उसे ठीक से देखा था। देखने में कैसी थी वो? बहुत सुंदर, लंबे बालों वाली, सिनेमा की फोटो जैसी। उसने बड़ी अच्छी और बड़े बड़े फूलों वाली साड़ी पहनी हुई थी। तुम उस आंटी को दोबारा देखो तो पहचान लोगी? हाँ। और उस लंगड़ाकर चलने वाले डॉक्टर को? उसे भी पहचान लूंगी। तुमने आंसू वाले जोकर अंकल के हाथ में कोई कैनवस का झोला देखा था? नहीं। क्या वो नोटों वाली गाड़ी के पास गया था? नहीं, वहां तो सिर्फ वही खराब जोकर गया था जो नोट हवा में फेंक रहा था। क्या तुमने उसके हाथ में कोई कैनवस का झोला देखा था? नहीं, कैनवस का झोला किसी जोकर के हाथ में नहीं था। सुनील बहुत हैरान हुआ। सोलह लाख के नोट कोई जेबों में भरकर तो ले जा नहीं सकता था। अगर नोटों के झोले किसी के भी हाथ में नहीं थे तो लूट का माल गाड़ी में से ले जाया कैसे गया? उमेश को जहर किसने दिया? इसी की तरह सब अब ये एक नया सवाल मुंह बाएं उसके सामने खड़ा था। और वो सफेद एम्बेसडर वाली युवती देवबाला हो सकती थी। मोहनीवाल ने उसके अधिकार में एक सफेद एम्बेसडर होने का भी जिक्र किया था। अगर वो युवती देवबाला थी और डॉक्टर आहूजा उसकी कार में बैठकर वहां से गया था तो उन दोनों का ही डकैती से गहरा संबंध हो सकता था। फिर सुनील ने आयंगर पति पत्नी और पुत्री का धन्यवाद किया और वहां से विदा हो गया। वो एक बार फिर डॉक्टर लोहानी के क्लिनिक में पहुंचा। इस बार डॉक्टर लोहानी अपने क्लिनिक में मौजूद था। वो लगभग साठ साल का एकदम सफेद बालों वाला बड़ा कृशकाय वृद्ध था और उस वक्त वो अपने मरीजों में इतना व्यस्त था कि लगभग आधे घंटे तक वो सुनील से बात करने की फुर्सत नहीं निकाल सका।
अंत में उसने सुनील को अपने कंसल्टेशन रूम की तन्हाई में बुलाया। सुनील ने उसे अपना परिचय दिया। बरखुरदार, डॉक्टर लोहानी बोला, अगर तुम भी उस डॉक्टर आहूजा के बारे में ही पूछताछ करना चाहते हो तो तुम अपना और मेरा दोनों का वक्त खराब कर रहे हो। मैंने पुलिस को भी यही कहा था और तुम्हें भी यही कह रहा हूं कि मैं किसी डॉक्टर आहूजा को नहीं जानता। डॉक्टर साहब, सुनील बड़े विनम्र स्वर में बोला, हो सकता है आप उसे डॉक्टर आहूजा के नाम से नहीं बल्कि किसी और नाम से जानते हो। हो सकता है, लेकिन अब ऐसे मुझे कैसे मालूम हो कि मेरी वाकफियत में कौन से डॉक्टर ने अपना नाम डॉक्टर आहूजा बताया था। मुझे अभी अभी एक ऐसी बात मालूम हुई है डॉक्टर साहब, जो आपकी याददाश्त को तरोताजा करने में आपकी मदद कर सकती है। कौन सी बात? वो कथित डॉक्टर आहूजा लंगड़ाकर चलता था। क्या लंगड़ाकर चलता था? डॉक्टर लोहानी फौरन चौंका। जी हाँ, लेकिन पुलिस ने तो इस बात का जिक्र नहीं किया था। पुलिस को अभी ये बात मालूम नहीं है। लेकिन तुम्हें मालूम है? जी हाँ। लोहानी ने नए सिरे से सुनील का निरीक्षण किया और फिर एकाएक बदले स्वर में बोला, क्या नाम बताया था तुमने अपना? सुनील, सुनील कुमार चक्रवर्ती। तुम ब्लास्ट वाले सुनील हो? जी हाँ, मैंने आते ही अर्ज किया था। तब मैंने ध्यान नहीं दिया था, लेकिन बरखुरदार, तुम्हारे कारनामे तो मैं बड़े चाव से पढ़ता हूं। मैं तो तुम्हारा फैन हूं। मेरी खुशकिस्मती सर। तुम्हारी नहीं मेरी। मैं तो बहुत इच्छुक था तुमसे मिलने का। डॉक्टर लोहानी ने नए सिरे से सुनील से हाथ मिलाया। फिर वो कुछ क्षण विचार पूर्वक मुद्रा बनाए खामोश बैठा रहा। देखो बरखुरदार, अंत में वो बोला, मेरे जहन में एक आदमी की तस्वीर उभर तो रही है, लेकिन अगर वो कथित डॉक्टर आहूजा नहीं हुआ तो मुझे डर है कि वो खामखा किसी जहमत में न फंस जाए। आप ये मुझे बता रहे हैं, सुनील बोला, पुलिस को नहीं। मैं ऐसी नौबत नहीं आने दूंगा, मैं आपसे वादा करता हूं। रजनीकांत नाम का एक डॉक्टर काफी देर पहले मेरे क्लिनिक में काम करता था। अगर तुम उसकी लंगड़ी टांग का जिक्र नहीं करते तो मुझे उसका ख्याल भी नहीं आता। डॉक्टर आहूजा का जो हुलिया अखबार में छपा था उसकी तरफ मैंने पहले ध्यान नहीं दिया था, लेकिन अब मैं कह सकता हूं कि वो जरूर रजनीकांत ही था। बचपन में हुए एक एक्सीडेंट की वजह से रजनीकांत की एक टांग दूसरी टांग से कोई एक इंच छोटी हो गई थी। इस विकार को छुपाने के लिए हालांकि वो स्पेशल जूता पहनता था, लेकिन फिर भी उसकी चाल में से लंगड़ाहट साफ जाहिर होती थी।
क्या वो क्वालिफाइड डॉक्टर था? हाँ, लेकिन कोई एक साल पहले कानूनी तौर पर उसका रजिस्ट्रेशन रद्द कर दिया गया था, जिसकी वजह से अब वो प्रैक्टिस नहीं कर सकता। ऐसा क्यों हुआ? पैसे के लालच में पड़कर वो किसी गर्भपात के केस में हाथ डाल बैठा था। लड़की नाबालिग थी और ऑपरेशन के दौरान ही मर गई थी। रजनीकांत के खिलाफ पुलिस का बड़ा लंबा चौड़ा केस बन गया था। उसकी तकदीर ही अच्छी थी जो वो जेल जाने से बच गया था, लेकिन मेडिकल प्रैक्टिस करने का उसका लाइसेंस उससे फिर भी छिन गया था। वैसे डॉक्टर कैसा था वो? अच्छा डॉक्टर था, समझदार था, लेकिन ख्यालात बड़े खराब थे उसके। एक तो पैसे पर बहुत पक जान देता था, ऊपर से पक्का औरत खोर था। मुझे उसकी कुछ ऐसी शिकायतें भी मिली थी कि क्लिनिक में दवा लेने कई नौजवान लड़की जाती थी तो वो उसका मुआयना करने के बहाने उनके साथ छेड़खानी करने लगता था। सुनील के जहन में फिर देवबाला का नाम गूंज गया। इस डॉक्टर रजनीकांत के से कब से आपका संपर्क नहीं है? प्रत्यक्षतः सुनील ने पूछा। ढाई तीन साल तो मेरा उससे संपर्क टूटे हो ही गए हैं, डॉक्टर लोहानी बोला। लेकिन पिछली गर्मियों में एक दिन मैंने उसे हार्बर पर देखा था। वो उस वक्त बड़े यॉट के डेक पर बैठा था। ये यॉट किसका था? मुझे क्या पता किसका था, लेकिन जिस शान से रजनीकांत डेक पर बैठा था उससे तो लगता था कि जैसे यॉट उसी का था। आपका मतलब है भी कि आपके क्लिनिक की नौकरी छोड़ने के बाद से उसकी यॉट खरीदने लायक हैसियत हो गई थी। ये बात तो गले के नीचे नहीं उतरती। वैसे रजनीकांत कोई बड़ा स्मगलर बन गया हो तो बात दूसरी है। या फिर वो यॉट किसी और का होगा, किसी ऐसे आदमी का जिससे रजनीकांत के बहुत ही गहरे ताल्लुकात होंगे, या फिर ऐसी रईस औरत का। जी हाँ, आपने उस यॉट का नाम देखा था डॉक्टर साहब? नहीं, वो खेदपूर्ण स्वर में बोला। अगर देखा भी होगा तो नाम इस वक्त मुझे याद नहीं। डॉक्टर साहब, अगर बाद में भी आपको रजनीकांत के बारे में कोई ऐसी बात याद आ जाए जो उसकी तलाश में सहायक सिद्ध हो सकती हो तो बराए मेहरबानी मुझे खबर कर दीजिएगा। हाँ जरूर, ये मेरा कार्ड है। सुनील ने उसे अपना एक विजिटिंग कार्ड दिया। इस पर मेरे ऑफिस और घर दोनों जगह के टेलीफोन नंबर लिखे हुए हैं।
डॉक्टर ने कार्ड लेकर अपनी जेब में रख लिया। अब मुझे इजाजत दीजिए, सुनील उठता हुआ बोला। डॉक्टर ने उठकर सुनील से हाथ मिलाया। सुनील क्लिनिक से बाहर निकल आया। वहां से वो सीधा ब्लास के ऑफिस में पहुंचा। इत्तेफाक से अर्जुन अभी वहां मौजूद था। सुनील उसे पकड़कर अपने कैबिन में ले आया। अर्जुन, सुनील बड़ी गंभीरता से बोला, फर्ज करो तुमने अभी जोकर बनना है, तुम क्या करोगे? मैं तो कुछ भी नहीं करूंगा, अर्जुन बड़ी संजीदगी से बोला। क्या मतलब? गुरुजी, वो टाइपिंग पोल में रीता खोसला है ना, उसने मुझे अभी आज ही कहा था कि हेलमेट पहनकर मैं जोकर लगता हूं। अब बताइए, मुझे कुछ करने की जरूरत कहाँ है? मेरे तो हेलमेट सिर पर रखने की देर है कि। बकवास बंद करो, सुनील चिढ़कर बोला। कभी किसी बात की गंभीरता से भी लिया करो। यस सर, अर्जुन तुरंत बड़े तत्पर स्वर में बोला। मैंने क्या पूछा था तुमसे? आपने पूछा था कि अगर मैंने अभी जोकर बनना हो तो मैं क्या करूंगा। करेक्ट, अब जवाब दो। जोकरों की तो सुना है कि कई किस्में होती हैं, पहले ये तो बताइए मैंने कौन सा जोकर बनना है? सर्कस जैसा, जैसा डकैती वाले रोज फ्रेडरिको बना हुआ था। उसके लिए तो सबसे पहले मैं जोकर वाली पोशाक मुहैया करूंगा। कहां से? मैंने सुना है फैंसी ड्रेस का सामान बेचने वाले लोग ऐसी चीजें रखते हैं। राजनगर इतना बड़ा शहर है, यहाँ ऐसे किसी दुकानदार को तुम तलाश कैसे करोगे जो फैंसी ड्रेस का सामान बेचता हो? अर्जुन सोच में पड़ गया। बच्चों के स्कूलों में फैंसी ड्रेस के प्रोग्राम आम होते हैं, सुनील बोला। ऐसी ड्रेसें अधिकतर माँ बाप बच्चों को किराए पर लाकर देते हैं। तुम किसी स्कूल जाते बच्चे के माँ बाप से बात करो तो तुम्हें मालूम हो सकता है कि फैंसी ड्रेस का सामान कौन सी दुकान पर मिलता है। ऐसे बच्चे तो मेरे अपने भतीजे ही हैं। अभी कुछ ही दिन पहले मेरा एक भतीजा स्कूल में काबुली वाला बना था और एक भतीजा मीराबाई बनी थी। तो अपने भाई या भाभी से मालूम करो कि बच्चों को पठान और मीराबाई बनाने का तामझाम वो कहाँ से लाए थे। ऐसी एक दुकान मालूम हो जाने पर उसी दुकानदार से तुम्हें ऐसी अन्य दुकानों के बारे में भी जानकारी हासिल हो सकती है। असली बात क्या है गुरुजी? असली बात यह है कि पहले तो तुमने ऐसी दुकानों का पता मालूम करना है और फिर ये मालूम करना है कि शुक्रवार शाम से पहले कौन सी दुकान से जोकरों की दो पोशाकें किराए पर ली गई थी और उन पोशाकों को किराए पर लेने वाला कौन था।
आपके ख्याल से शनिवार को शॉपिंग सेंटर पर पड़ी डकैती में जिन जोकरों का हाथ था, उन्होंने वो पोशाकें किराए पर हासिल की थी? हाँ, वैसी पोशाकें अपनी बनवाना शक का बायस हो सकता है, लेकिन अगर उन्हें किसी ऐसा ही धंधा करने वाले दुकान से किराए पर यह कहकर हासिल किया जाए कि लेने वाले ने फैंसी ड्रेस पार्टी में हिस्सा लेना था, तो किसी को इसमें कुछ असाधारण नहीं लग सकता। मेरे ख्याल से डकैतों ने जोकरों वाली पोशाकें किराए पर ही हासिल की होंगी। हम्म अगर ऐसी किसी दुकान का पता तुम्हें अपने भैया भाभी से ना मालूम हो सके तो इसी जानकारी को हासिल करने के और साधन ये हो सकते हैं कि ऐसी किसी दुकान के बारे में किसी नाटक करने वाले से पूछताछ करो, किसी रामलीला में हिस्सा लेने वाले से पूछताछ करो, किसी फोटो स्टूडियो से भी पूछताछ काम आ सकती है। ये लोग भी फैंसी ड्रेस में तस्वीरें खींचते हैं। वे जानते होंगे कि फैंसी ड्रेस के लिबास कहाँ किराए पर मिलते हैं। राजनगर में अगर ऐसी सौ पचास दुकानें निकल आई तो क्या मुझे सबसे पूछताछ करनी होगी? हो सकता है, लेकिन ये भी हो सकता है कि ऐसी जिस पहली दुकान पर तुम पहुंचो वहीं से तुम्हें वांछित जानकारी हासिल हो जाए। अगर वे दुकानें सारे राजनगर में बिक्री हुई तो मुझे सारे शहर की खाक छाननी पड़ेगी। हाँ, हो सकता है। गुरुजी, शायद आपको अभी मालूम नहीं हुआ कि पेट्रोल और महंगा हो गया है। मुझे सब मालूम है। अर्जुन, ये काम फुर्ती से करके दिखाओ। मैं तुम्हें पेट्रोल के पैसे भी दिलवाऊंगा और कल की छुट्टी भी दिलवाऊंगा। फिर तो बात ही क्या है भाई साहब, अर्जुन हर्षित स्वर में बोला। मैं कल सुबह से ही इस काम के फेर में पड़ता हूं। कल सुबह से नहीं, सुनील कठोर स्वर में बोला, अभी से। आपका मतलब है कि? मेरा मतलब वही है जो तुमने समझा। ये कर दी आपने फ्यूज उड़ाने वाली बात। मैं तो आज पिक्चर देखने जाने की सोच रहा था। पिक्चर फिर कभी अर्जुन। अच्छी बात है गुरुजी, लीजिए छोड़ दिया पिक्चर का ख्याल। आप भी क्या याद करेंगे कि किसी। सुनील को घूरता पाकर उसने अपनी बात बीच में ही अधूरी छोड़ दी। फिर वो अपने स्थान से उठा और सुनील का अभिवादन करके फौरन कमरे से बाहर निकल गया। तुरंत बाद सुनील भी वहां से बाहर निकल गया। उसके बाद सुनील ने उन पांचों पतों पर चक्कर लगाए जहां उमेश सक्सेना की कथित पांच गर्लफ्रेंड रहती थी। सुनील की पांचों से मुलाकात हुई। सबने उमेश सक्सेना से अपने संबंधों को स्वीकार किया, लेकिन हर किसी ने यही कहा कि उसके अलावा उमेश की कोई गर्लफ्रेंड नहीं थी और वो बहुत जल्द उससे शादी करने वाला था।
जाहिर था कि लड़कियां फंसाने के मामले में उमेश असली प्रोफेशनल था। उन पांचों लड़कियों में एक बेला श्रीवास्तव नाम की लड़की ने भी एक यॉट का जिक्र किया। वो यॉट उमेश सक्सेना के किसी कथित मित्र का था और वो उस पर तफरी मनाने के लिए अक्सर जाया करता था। जिस रोज उसकी हत्या हुई थी, उस शाम को भी वो उस यॉट पर जाने वाला था। क्या यॉट वाले उस दोस्त का नाम रजनीकांत आहूजा या कोई और आहूजा था? सुनील ने पूछा। नाम तो मुझे मालूम नहीं, बेला बोली। उस यॉट पर कभी वो तुम्हें भी लेकर गया था क्या? हाँ, दो तीन बार मैं उसके साथ गई थी। फिर तो तुम्हें उस यॉट का नाम मालूम होगा, सुनील आशापूर्ण स्वर में बोला। यॉट का नाम मालूम होने पर भी उसके मालिक के बारे में जानकारी हासिल की जा सकती थी। हाँ, यॉट का नाम जलपरी था। लेकिन यॉट के मालिक के बारे में तुम कुछ नहीं जानती? नहीं। उमेश जब तुम्हें उस यॉट पर लेकर जाता था तो क्या उसका मालिक वहां नहीं होता था? वहां कई लोग होते थे, उनमें से यॉट का मालिक कौन था ये ना मुझे कभी किसी ने बताया था और ना मुझे मालूम हुआ था। तुमने उमेश के मुंह से कभी किसी रजनीकांत या डॉक्टर आहूजा का नाम सुना था? नहीं, कभी नहीं। उमेश के संपर्क में कभी कोई देवबाला नामक युवती थी क्या? सवाल ही नहीं पैदा होता। मेरे अलावा उमेश की कोई गर्लफ्रेंड नहीं थी। गर्लफ्रेंड ना सही, उमेश वैसे ही किसी देवबाला को जानता हो? नहीं। शायद वो तुमसे मुलाकात होने से पहले उसे जानता हो और बाद में कभी तुम्हारे सामने उसने देवबाला का जिक्र किया हो। ऐसा कभी नहीं हुआ। पक्की बात? हाँ। सुनील ने अपनी घड़ी पर दृष्टिपात किया। आधी रात होने को थी, लेकिन फिर भी उसने हार्बर का एक चक्कर लगाने का फैसला कर लिया। उसने बेला श्रीवास्तव का धन्यवाद किया और वहां से विदा हो गया। यॉट क्लब मैरीना बीच के पास स्थित थी। एम्बेसडर चलाता हुआ सुनील वहां पहुंचा। उसने यॉट क्लब के केयरटेकर को तलाश किया, उसे अपना परिचय दिया। उसे असमय कष्ट देने के लिए खामियाजे के तौर पर एक बीस का नोट दिया और फिर उसे जलपरी नामक यॉट के बारे में पूछा। इस यॉट को मैं खूब जानता हूं, केयरटेकर ने बताया। ये आठ नंबर पायर पर खड़ा है। यॉट का मालिक कौन है? सुनील ने पूछा।
रजनीकांत नाम का आदमी जलपरी पर स्थायी तौर पर रहता है, लेकिन मुझे ये नहीं मालूम कि यॉट का मालिक वो है या कोई और। आई सी, ये रजनीकांत आदमी कैसा है? बड़ा अय्याश किस्म का आदमी है साहब। मैंने उसे जलपरी पर हर बार नई लड़की के साथ तफरी करते देखा है। जलपरी पर जो पार्टियां होती हैं उनमें भी जरूरत से ज्यादा हो हल्ला मचता है। यॉट पर अकेला होता है तो डेक पर खड़ा होकर आसपास के यॉटों पर मौजूद लड़कियों को छेड़ता रहता है और उन पर फप्तियां कसता रहता है। लेकिन फिर भी उसकी सहेलियों के झुंड में कोई तो खास सहेली भी होगी उसकी। हाँ, एक लड़की है जो हफ्ते में दो या तीन बार नियमित रूप से आती है। क्या तुम उसका हुलिया बयान कर सकते हो? बिल्कुल कर सकता हूं, मैंने कई बार देखा है उसे। कैसी है वो? उत्तर में केयर टेकर ने रजनीकांत की सहेली का जो हुलिया बयान किया वो हूबहू देवबाला का था। पच्चीस छब्बीस साल उम्र, फिल्म अभिनेत्रियों जैसे फिगर, रेशम जैसे मुलायम भूरे बाल, पतली कमर, भारी कुल्हे, मजबूत जांघें वगैरह वगैरह। अभी तुमने कहा था, सुनील बोला, कि रजनीकांत स्थायी रूप से यॉट पर रहता है। क्या वो इस वक्त भी वहां होगा? होना तो चाहिए साहब। जरा दिखाओ तो आठ नंबर पायर कहाँ है? केयरटेकर उसे आठ नंबर पायर पर खड़े जलपरी नामक विशाल यॉट के पास ले गया। सुनील ने देखा यॉट के एक कैबिन की बत्ती जल रही थी। रजनीकांत साहब, सुनील ने उच्च स्वर में आवाज लगाई। कोई उत्तर नहीं मिला। अरे कोई है क्या? जवाब नदारत। अगर मैं यॉट पर चढ़ जाऊं, सुनील बोला, तो तुम्हें कोई ऐतराज? अगर रजनीकांत यॉट पर है तो मुझे कोई ऐतराज नहीं, केयरटेकर बोला। लेकिन अगर यॉट पर कोई नहीं है तो मुझे ऐतराज है। मैं यहां का केयरटेकर हूं। मालिकान की गैर हाजिरी में हर यॉट की रखवाली करना मेरी नौकरी का हिस्सा है। तुम समझते हो कि मैं इस यॉट से कुछ चुरा कर ले जाऊंगा? सुनील उपहासपूर्ण स्वर में बोला। केयरटेकर ने उत्तर नहीं दिया। ठीक है, तुम चौकसी से अपनी ड्यूटी भुगताओ। तुम ऐसा करो कि यॉट पर तुम भी मेरे साथ चलो। इस प्रकार तुम्हें तसल्ली रहेगी कि मैं यहां से कुछ चुरा कर नहीं ले जा रहा हूं। केयरटेकर ने सहमति में सिर हिलाया। दोनों जलपरी के डेक पर कूद गए।
सुनील उस कैबिन के पास पहुंचा जिसमें रोशनी थी। उसने दरवाजे पर दस्तक दी और आवाज लगाई, मिस्टर रजनीकांत। कोई उत्तर नहीं मिला। सुनील ने दरवाजे को धक्का दिया। दरवाजा खुला था। उसने एक कदम कैबिन के भीतर रखा। उसने अनुभव किया कि वातावरण में इंटीमेट के वही हल्की सी गंध बसी हुई थी जिसे उसने देवबाला के झरी वाले कॉटेज के ड्राइंग रूम में भी महसूस किया था। फिर उसे कैबिन के एक कोसे में लगे बिस्तर पर एक सर्वदा नग्न पुरुष शरीर पड़ा दिखाई दिया। उस शरीर में कोई हरकत नहीं थी और उसके चारों तरफ खून ही खून फैला दिखाई दे रहा था। पास ही एक मेज पर कई प्लेटें, दो गिलास और विस्की की एक आधी बोतल पड़ी थी। फर्श पर बियर और विस्की की कई खाली बोतलें लुढ़की पड़ी थी। सुनील ने आगे बढ़कर उसकी नब्ज टटोली। नब्ज गायब थी। वो कैबिन की चौखट पर ही मुंह बाएं ठिठके खड़े केयर टेकर की ओर घूमा। क्या ये रजनीकांत है? उसने पूछा। हाँ, केयर टेकर फंसे स्वर में बोला। मर गया क्या? हाँ, लाश की हालत बता रही है कि इसे मरे 48 घंटे से ऊपर हो चुके हैं। हे भगवान, ये दो दिन से यहां मरा पड़ा है। हाँ, चलो पुलिस को खबर करनी होगी। दोनों फौरन यॉट पर से उतर गए। मरने वाला रजनीकांत नामक डॉक्टर लोहानी का किसी समय का सहकारी डॉक्टर ही था। इस बात की पुष्टि डॉक्टर लोहानी को लाश की सूरत दिखाई जाने के बाद हो गई। जयललिता, रमेश सक्सेना और मोहर सिंह ने भी लाश देखते ही बेहिचक कह दिया कि वही वो रहस्यपूर्ण डॉक्टर आहूजा था जिसने शनिवार को उमेश सक्सेना का उपचार करने की कोशिश की थी और उसे एक इंजेक्शन दिया था। पुलिस के कथनानुसार रजनीकांत उर्फ डॉक्टर आहूजा शनिवार दोपहर और शाम के बीच के किसी समय गोली खाकर मरा था। गोली उसके दिल के पार गुजर गई थी और उसकी तत्काल मृत्यु हो गई थी। पुलिस के बैलिस्टिक एक्सपर्ट ने इस बात की पुष्टि की कि गोली बहुत करीब से चलाई गई थी। पुलिस के थ्योरी के अनुसार डॉक्टर आहूजा का शरीर संपूर्ण नग्नावस्था में कैबिन में मौजूद होना एक ही बात साबित करता था कि जिस समय उसे शूट किया गया था उस समय जरूर वो किसी स्त्री के साथ संभोगरत था और उसी स्त्री ने बाद में उसे शूट कर दिया था। और केयर टेकर का बयान और कैबिन में बसी इंटीमेट की सुगंध ये साबित करती थी कि वो को स्त्री कोई और नहीं देवबाला ही थी।
देवबाला की तलाश की दिशा में पुलिस ने जो पहला कदम किया, वो ये था कि उन्होंने रमाकांत के झेरी स्थित कॉटेज के केयर टेकर मोहनीवाल को राजनगर बुलवाया। पुलिस ने बेला श्रीवास्तव सहित उमेश सक्सेना की पांचों सहेलियों की शक्ल उसे दिखाई, लेकिन मोहनीवाल निश्चित रूप से ये नहीं कह सका कि उन्हीं पांचों में से कोई देवबाला थी या नहीं। वो पांचों युवतियां देवबाला जैसे ही खूबसूरत और जवान थी। सबकी फिगर भी देवबाला से मिलती थी, लेकिन फिर भी निश्चित रूप से कुछ कह पाना उसके लिए संभव नहीं हो सका। सुनील के आग्रह पर पुलिस ने उन युवतियों से बारी बारी ये भी पूछा कि उनमें से इंटीमेट नामक सेंट कौन लगाती थी, लेकिन जवाब में यही सुनने को मिला कि इंटीमेट कोई भी नहीं लगाती थी। पुलिस को जलपरी के कैबिन में बिखरी पड़ी बोतलों और गिलासों में से किसी पर भी किसी स्त्री की उंगलियों के निशान नहीं मिले, जो कि उनके लिए भारी मायूसी की बात थी। अब वो ये भी नहीं कह सकते थे कि वो स्त्री पीती नहीं थी या उसने उस रोज नहीं पी थी और या उसने अपनी उंगलियों के निशान जानबूझकर हर जगह से पोंछ दिए थे। जलपरी की भरपूर तलाशी के बावजूद भी वहां से लूट का माल या उसका कोई अंग बरामद नहीं हुआ। मंगलवार सुबह बैंक खुलने से थोड़ी ही देर बाद सुनील बैंक के लिंक रोड स्थित हेड ऑफिस पहुंचा। वहां वो कृष्णा से मिला। कृष्णा तब भी अपने उसी जोगिया रंग के परिधान में थी जिसमें वो उसे पहले भी देख चुका था। ये देखकर उसे बड़ी राहत महसूस हुई कि कृष्णा ने उसे फौरन पहचान लिया। सुनील ने उसका अभिवादन किया, उसे बताया कि वो उससे कुछ सवाल पूछना चाहता था, तो वो अपने कैशियर के पिंजरे से निकली और उसे एक खाली कमरे में ले आई। फरमाइए, वो बोली। कृष्णा जी, सुनील अपने स्वर में मिश्री घोलता हुआ बोला, कुछ भी कहने से पहले मैं एक बात की तसल्ली कर लेना चाहता हूं। कौन सी बात? यही कि मेरी किसी उल्टी सीधी बात की वजह से आप मुझसे खफा नहीं हैं। मैं कभी किसी से खफा नहीं होती। ये आपकी महानता है। वो खामोश रही। तो मैं निश्चिंत हो जाऊं कि आपने शनिवार की मेरी किसी बात का बुरा नहीं माना है। उसने सहमति में सिर हिलाया और बोली, मुझसे क्या पूछना चाहते हैं आप? क्या आपने आज का अखबार देखा है? हाँ, देखा है। उसमें आपने जलपरी नामक यॉट पर हुई रजनीकांत उर्फ डॉक्टर आहूजा नाम के एक आदमी के कत्ल की खबर भी पढ़ी होगी। पढ़ी है। आप इस केस से वाकिफ हैं। क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि इस डॉक्टर आहूजा का भी डकैती से रिश्ता है?
हो सकता है मुझे इन बातों की कोई खास समझ नहीं। मरने वाले की तस्वीर अखबार में छपी थी, क्या आपने कभी इसे देखा था? नहीं, कभी नहीं। क्या उमेश सक्सेना ने कभी जलपरी नाम के किसी यॉट का आपके सामने जिक्र किया था? नहीं। या कभी अपनी किसी ऐसी गर्लफ्रेंड का जिक्र किया हो जिसके पास नीले रंग की फिएट है और सफेद रंग की एम्बेसडर है और झेरी में झील के किनारे जिसका कॉटेज है? उमेश ने कभी ऐसी कोई बात मुझसे नहीं की थी। या कभी किसी तरुण नांगिया नामक युवक या देवबाला नाम की युवती का जिक्र किया हो? नहीं। लेकिन ये लोग हैं कौन? तरुण नांगिया तो फ्रेडरिको के कार्निवल में काम करता था और देवबाला वो रहस्यमयी युवती है डकैती वाले दिन जिसकी कार पर सवार होकर डॉक्टर आहूजा वहां से खिसका था और जो शायद जलपरी पर उसकी मौत के समय उसकी सहचरी थी। इनमें से मैं किसी को नहीं जानती। शनिवार की सुबह शॉपिंग सेंटर वाली आपके बैंक की ब्रांच में साढ़े सोलह लाख रुपया पहुंचने वाला था। ये बात अगर कोई बाहरी आदमी चाहता था, जान सकता था। कैसे जान सकता था? ये तो ये बात या तो मुझे मालूम होती है या मैनेजर को। अगर आप ये समझते हैं कि मैंने या मैनेजर ने किसी को बताया होगा तो नहीं नहीं, ये मेरा मतलब नहीं। और फिर मुझे और मैनेजर को भी ये बात कुछ ही घंटे पहले मालूम होती है कि कितना रुपया कहाँ पहुंचाया जाना है। फिर तो ये बात मालूम हो जाने भर से ही डकैतों का मतलब हल नहीं होता। जिस योजना के अनुसार डकैती डाली गई थी वो आनन फानन तैयार की जा सकने लायक थी ही नहीं। उस डकैती की योजना की जान वो हालत थी जो ऐन मौके पर उमेश की हुई, और हालात साफ जाहिर कर रहे हैं कि कोई बाहरी आदमी उमेश की वो हालत नहीं बना सकता था। लेकिन मारिया ऐसा कर सकती थी? ये सवाल बहुत बार उठ चुका है। वो ऐसा कर सकती थी, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि उसने ऐसा नहीं किया था। लेकिन मारिया के सिवाय उसे और कोई जहर दे ही नहीं सकता था। यही तो मिस्ट्री है जो समझ में नहीं आ रही। सुनिए, ये तो जग विदित है कि उमेश की वो हालत बने बिना वो डकैती नहीं पड़ सकती थी। उमेश की उस हालत के कारण ही दूसरा गार्ड बख्तरबंद गाड़ी में से बाहर निकल आया, जबकि उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था। और मोहर सिंह ड्राइवर पंप लाने के बहाने डॉक्टर आहूजा द्वारा वहां से हटा दिया गया। इस तरह बख्तरबंद गाड़ी लावारिस खड़ी रह गई। लेकिन बात को इस स्थिति तक पहुंचाने में सबसे महत्वपूर्ण रोल उस पाइनएप्पल जूस के गिलास का था जो उमेश ने मारिया से लेकर पिया था।
अगर इस डकैती के पीछे फ्रेडरिको और मारिया का हाथ था तो आप मुझे ये बताइए कि वो उमेश को जूस पीने के लिए कैसे मजबूर कर सकते थे? उमेश अगर जूस पीने के लिए मारिया के स्टॉल पर नहीं आता तो उनकी कथित योजना की वही टांग नहीं टूट जाती क्या? ऐसी कच्ची योजना पर अमल का क्या फ़ायदा, जिसका पुलंदा उमेश को प्यास ना लगने से ही बन सकता हो? लेकिन ये बात तो जिसने भी डकैती डाली है, उस पर लागू होती है। आप ठीक कह रही हैं। इसी बात से तो मेरा दिमाग भन्नाया जा रहा है कि डकैती डालने वालों को ये कैसे मालूम था कि बख्तरबंद गाड़ी के वहाँ पहुँचते ही उमेश मारिया के स्टॉल पर जाकर पाइनएप्पल जूस पिएगा और फिर उसके जूस में जहर कैसे मिलाया गया। कृष्णा ने बड़ी संजीदगी से सहमति में सिर हिलाया। इतनी ही रहस्यपूर्ण बात यह है कि लूटा हुआ रुपया घटनास्थल से ले जाया कैसे गया। कृष्णा खामोश रही। एक बात और, सुनील आगे बढ़ा। उमेश की बेला श्रीवास्तव नामक गर्लफ्रेंड ने मुझे बताया था कि शनिवार शाम को वो तफरी मनाने के लिए जलपरी नामक यॉट पर जाने वाला था। वो रजनीकांत उर्फ़ डॉक्टर आहूजा के अधिकार में था। डॉक्टर आहूजा शनिवार को घटनास्थल से एक स्त्री के साथ कूच करता देखा गया था, जिसका नाम देवबाला बताया जाता है। फिर हालात बता रहे हैं कि उसी देवबाला ने शनिवार को डॉक्टर आहूजा के साथ उसके यॉट के कैबिन में आहूजा को शूट कर दिया था। ये बातें उमेश, डॉक्टर आहूजा और देवबाला के किसी आपसी गठजोड़ की तरफ़ संकेत करती है। इस लिहाज से तो डकैती के साथ उमेश का भी संबंध होना चाहिए। ये नहीं हो सकता। मैं उमेश को बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ। वो ऐसा आदमी हरगिज भी नहीं था। अगर वो डकैतों का साथी था तो वो अपनी जान से हाथ कैसे धो बैठा? ये भला कोई मानने वाली बात है कि डकैती की सहूलियत के लिए उसने जहर खाकर अपनी जान दे दी हो? आप ठीक कह रही हैं। सुनील को स्वीकार करना पड़ा। यही मेरी ये थ्योरी पिट जाती है। अगर मारिया ने उमेश को जहर नहीं दिया तो उसके पेट में जहर एक ही तरीके से पहुँच सकता था कि जहर उसने खुद खाया हो। ये बात वाकई गले से नहीं उतरती कि डकैतों को ओबलाइज करने के लिए उमेश ने जहर खाकर आत्महत्या कर ली हो। भाई साहब, एक मिनट के लिए फ़र्ज़ कीजिए कि डॉक्टर आहूजा और देवबाला से रिश्तेदारी उमेश की नहीं, फ्रेडरिको की थी और बैंक का माल लूटने की योजना फ्रेडरिको की ही थी। ये बात इस आधार पर कही जा सकती है कि उमेश को जहर देने की सुविधा मारिया के अलावा किसी को नहीं थी।
मेरे ख्याल से फ्रेडरिको का इरादा उमेश को जान से मार डालने का नहीं था। वो केवल इतना चाहता था कि जहर से उमेश की तबीयत खराब हो जाए, वो तड़पने लगे और उसकी उस हालत की वजह से उसका भाई रमेश और ड्राइवर मोहर सिंह बख्तरबंद गाड़ी से दूर हो जाएं। आप जानते ही हैं, डॉक्टर आहूजा ने उमेश को एक इंजेक्शन दिया था। वो इंजेक्शन जरूर उस जहर का तोड़ था जो उमेश को खिलाया गया था। तो फिर भी वो मर कैसे गया? जरूर मारिया ने या तो लापरवाही से और या जानबूझकर उमेश को जहर की इतनी बड़ी मात्रा खिला दी थी कि इंजेक्शन किसी काम नहीं आया था। लेकिन यहां फिर वही सवाल पैदा होता है कि फ्रेडरिको को कैसे मालूम था कि उमेश वहां पहुंचते ही जूस पीने के लिए मारिया के स्टॉल पर पहुंचेगा। अगर उमेश वहां नहीं जाता तो डकैती की योजना की तो वहीं छुट्टी हो जाती। हाँ, ये भी ठीक है। फिर उमेश का तो डॉक्टर आहूजा और उसके जलपरी नामक यॉट से संपर्क स्थापित हो चुका है। फ्रेडरिको की उससे ऐसी किसी रिश्तेदारी की बात साबित नहीं होती। दूसरी बात ये कि जयललिता आयंगर नाम की बच्ची ने साफ साफ देखा था कि मारिया ने उमेश के जूस के गिलास में कुछ नहीं मिलाया था। वो बच्ची है, नादान है, उसकी निगाहें बहुत तेज हैं और बुद्धि बहुत तीक्ष्ण है। वो ऐसा कोई धोखा खाने वाली नहीं। और फिर जब आप फ्रेडरिको को इतना उस्ताद मानती हैं कि इतने करामाती तरीके से वो बख्तरबंद गाड़ी लूटने में कामयाब हो गया, तो आपको ये भी मानना होगा कि इतना बेवकूफ वो नहीं हो सकता कि लूट के माल का एक हिस्सा जहां वो बैठा था वो उसी के पीछे मौजूद मैरी गो राउंड के लकड़ी के एक घोड़े में छुपा देता। इतनी अक्ल तो उसे होनी चाहिए थी कि बाद में जहां वो मौजूद पाया जाना था उसके आसपास की तलाशी तो बड़ी बारीकी से होने वाली थी। आप ठीक कह रही हैं, कृष्णा प्रभावित स्वर में बोली। आपकी तर्क शक्ति बहुत प्रबल है और ऐसे मामलों में आपकी सूझबूझ भी असाधारण है। अपने इन गुणों का आपको फायदा पहुंच सकता है मिस्टर सुनील। फायदा? कैसा फायदा? हमारे बैंक ने डकैतों की गिरफ्तारी और लूट के माल की बरामदगी पर पचास हजार रुपए के नकद इनाम की घोषणा की है। मुझे लग रहा है कि आप ये इनाम आसानी से जीत सकते हैं। अजी, हमारे ऐसे भाग कहाँ। आप कोशिश तो कीजिए। कोशिश तो मैंने करनी ही है, लेकिन अपने अखबार की खातिर किसी इनाम के लालच में नहीं। एक पंथ दो काज हो जाए तो हर्ष क्या है? जी हाँ, हर्ष तो कोई नहीं। क्या आप मुझसे कुछ और पूछना चाहते हैं? एक सवाल है तो सही मेरे जहन में, लेकिन मालूम नहीं आप उसका जवाब देंगी या नहीं। सवाल पूछिए, अभी मालूम हो जाएगा।
क्या आप सारी उम्र यूं ही रहेंगी? सुनील उसके जोगियों वाले लिबास पर निगाह फिराता हुआ बोला। नहीं, वो सहज भाव से बोली। क्या आपको अपनी इस जिंदगी से कोई ऐतराज नहीं? नहीं, मैं इससे पूरी तरह संतुष्ट हूं। आपने कहा था कि आपने अपनी ये जिंदगी अपनी किसी पारिवारिक परंपरा को जिंदा रखने के लिए अपनाई थी। आपने ये भी कहा था कि आज की तारीख में आप इस संसार में बिल्कुल अकेली हैं। कृष्णा जी, जब परिवार ही नहीं रहा तो ऐसी परंपराओं के साथ चिपके रहने का क्या फायदा, जिनसे जाहिरा तौर पर कुछ हासिल नहीं। मैं इस बारे में आपसे बहस नहीं करना चाहती, लेकिन मैं जैसी हूं ठीक हूं। मुझे अपनी मौजूदा जिंदगी से कोई शिकायत नहीं। ठीक है, जाने दीजिए। अब बराए मेहरबानी एक आखिरी बात और बताइए। पूछिए। आपने बताया था कि बख्तरबंद गाड़ी के रुपया रखने वाले कंपार्टमेंट की दो चाबियों में से एक बैंक के वॉल्ट में रहती है और दूसरी दोनों गार्डों में से एक के पास। मैं आपसे ये पूछना चाहता था कि जब बख्तरबंद गाड़ी इस्तेमाल में नहीं ला जा, लाई जा रही होती तो उस वक्त भी गार्ड वाली चाबी क्या गार्ड के पास ही रहती है? नहीं, गाड़ी जब वापस यहाँ के गैरेज में आ खड़ी होती है तो गार्ड अपने वाली चाबी मुझे सौंप देता है, फिर वो चाबी भी मैं वॉल्ट में जमा कराती हूँ। फिर तो रमेश ने तब हड़बड़ी में ताला खुला छोड़ दिया होगा जब मोहर सिंह के बुलाने आने पर वो अपने भाई के पास भागा था। मुझे इस बारे में कुछ नहीं मालूम। क्या रमेश इस वक्त बैंक पे हैं? वो पंद्रह दिन की छुट्टी ले गया है। वो तो अब अपने भाई की क्रिया के बाद ही वापस लौटेगा। और मोहर सिंह? वो शायद यहीं हो। आप जरा उसे यहां बुलवा सकती हैं? अभी लीजिए। वो एक कमरे से बाहर निकल गई। सुनील ने अपना लकी स्ट्राइक का पैकेट निकालकर एक सिगरेट सुलगा लिया और प्रतीक्षा करने लगा। थोड़ी देर बाद वयोवृद्ध मोहर सिंह ने कृष्णा के साथ भीतर कदम रखा। मैंने इनसे पूछा है, कृष्णा बोली। ये कहते हैं कि राकेश ने इनकी आंखों के सामने बख्तरबंद गाड़ी के पिछले दरवाजे को ताला लगाया था। अव्वल तो रमेश जैसे तजुर्बेकार गार्ड से ऐसी लापरवाही हो ही नहीं सकती थी, मोहर सिंह बोला। अगर हो भी जाती तो मैं वहां मौजूद था। मैं उसे गाड़ी का दरवाजा खुला छोड़कर हरगिज नहीं जाने देता। वो ताला कैसा था? सुनील ने पूछा। बहुत मजबूत, बहुत पेचीदा, बड़े से बड़ा उस्ताद ताला तोड़ भी उसके साथ घंटों कुश्ती लड़ते रहकर भी उसे खोल नहीं सकता था।
तो फिर डकैती ने उसे आनन फानन में कैसे खोल दिया? ये बात तो मेरी समझ में नहीं आ रही। जरूर डकैतों के पास उस ताले की डुप्लीकेट चाबी रही होगी, लेकिन उसकी डुप्लीकेट चाबी हासिल कर पाना असंभव है, कृष्णा बोली। फिर भी इस असंभव काम को किसी ने संभव किया है, इस बात की तो गारंटी है कि वो ताला खोला चाबी लगाकर ही गया है। वॉल्ट से चाबी निकाली नहीं जा सकती। कृष्णा जी, आप चाबी हासिल होते ही फौरन उसे वॉल्ट में जमा कराती हैं। इससे तो यही जाहिर होता है कि दोनों गार्डों में से ही किसी एक ने डकैत डकैत को वो चाबी मुहैया कराई है ताकि वो उसकी डुप्लीकेट चाबी तैयार करवा सकें। आप रमेश और उमेश पर डकैती का इल्जाम लगा रहे हैं, मोहर सिंह कठोर स्वर में बोला। अगर वो दोनों या उन दोनों में से कोई एक डकैती में शामिल नहीं था तो मुझे समझाइए कि किसी गाड़ी की डुप्लीकेट चाबी कैसे हासिल हो गई। मोहर सिंह कुछ क्षण चेहरे पर अनिश्चय के भाव लिए खामोश बैठा रहा और बोला, उमेश लड़कियों का बड़ा रसिया था। हो सकता है उसकी कई सहेलियों में से किसी ने उसे बेवकूफ बनाकर उसकी जानकारी के बिना उससे थोड़ी देर के लिए चाबी हासिल की हो और उसे साबुन या मोम के टुकड़े पर दबाकर उसका सांचा बना लिया हो। क्या ऐसी कोई लड़की है आपकी निगाह में जो उमेश को यूं बेवकूफ बना सकती हो? सुनील ने पूछा। मेरी निगाह में तो ऐसी लड़की मारिया ही है। उमेश को जहर देने का मौका भी उसी के पास था, इसलिए ये बात और भी मुमकिन लगती है। लेकिन मारिया तो उमेश से नफरत करती थी। कुछ दिन पहले उमेश ने उसे जरा छेड़ा था तो मारिया ने कोहराम मचा दिया था। वो सब दिखावा भी हो सकता है। अपने और उमेश के संबंध को अपने पति की शक की निगाहों से छुपाकर रखने के लिए हो सकता है उसने ड्रामा किया हो कि उसे उमेश से नफरत थी। मैं ये बात मानने को तैयार नहीं, सुनील तीव्र विरोधपूर्ण स्वर में बोला। मारिया एक निहायत शरीफ लड़की और बेहद निष्ठावान पत्नी है। ऐसी कोई हरकत वो हरगिज नहीं कर सकती। ना ही मैं उसके पति से ये उम्मीद कर सकता हूँ कि चाबी का सांचा हासिल करने के लिए उसने अपनी पत्नी को उमेश पर डोरे डालने जैसे जलील काम के लिए प्रेरित किया हो। अगर ऐसा होता तो उमेश के शनिवार वाली बातों से ताव खाकर उसका कत्ल कर देने की नीयत से वो अपनी रिवॉल्वर नहीं निकाल लाता। सुनील एक क्षण ठिठका और फिर बोला, उमेश की औरतों में दिलचस्पी की बात आपसे छुपी नहीं होगी। उसमें ऐसा कोई गुण था जिसकी वजह से दर्जनों एक से एक खूबसूरत और नौजवान लड़कियां उसके ऊपर मक्खियों की तरह भिन भिनाती रहती थी। ऐसा आदमी एक गूंगी विवाहित गोवानी स्त्री के चक्कर में पड़ा हो, ये बात गले से नहीं उतरती।
लेकिन मारिया से छेड़खानी करते उसे कुछ दिन पहले सबने देखा था। वो हरकत उसने फ्रेडरिको को चिढ़ाने के लिए भी की हो सकती है। और शनिवार सुबह भी कहा था कि आज वो मारिया के दूसरे गाल पर भी चिकोटी काट कर ही जाएगा। वो बात मैंने सुनी है, लेकिन बाद में उसने ऐसा कुछ किया नहीं था। इसी से ज़ाहिर होता है कि ऐसा कहने के पीछे उसका मंतव्य फ्रेडरिको को अपमानित करना था। ये हो सकता है उसे कुछ ही क्षण पहले उसने जानबूझकर यूँ गाड़ी का हॉर्न बजा दिया था कि वो बेचारा लंगड़ा घबराहट में अपना संतुलन खो बैठा था और ज़मीन पर गिर गया था। तब उमेश ने बड़े गुस्से में उसे लंगड़ा कहकर पुकारा था और उसे फ़ौरन रास्ता छोड़ने के लिए कहा था। लेकिन उमेश ने उसे अपमानित क्यों किया और यूँ जानबूझकर क्यों भड़काया? क्या पता क्यों किया उसने ऐसा, लेकिन हो सकता है कि उसी अपमान का बदला लेने के लिए मारिया ने उमेश को जहर पिला दिया हो और बैंक की गाड़ी लूट ली हो। हाँ, उस मामूली अपमान के बदले में खून और डकैती तो चींटी मारने के लिए तोप लाने जैसा काम हो गया। फिर हमें यह भी सोचना पड़ेगा कि मारिया के गाल पर उमेश द्वारा चिकोटी काटे जाने वाली घटना के बाद से ही मारिया अपनी जेब में इस इरादे से एक जहर की पुड़िया लिए फिर रही थी कि कब उमेश उसके पति को दोबारा अपमानित करे या उसके दुर्व्यवहार की धमकी दे और कब वो उसे जहर खिलाकर उसकी जान ले। क्या ये सब बात संभव लगती है? नहीं, मोहर सिंह ने स्वीकार किया, लेकिन ये बात फिर भी अपनी जगह अटल है कि उमेश को जहर खिलाने की सुविधा केवल मारिया की थी। यही तो बखेड़े वाली बात है, सुनील खेदपूर्ण स्वर में बोला, जिसका कोई जवाब नहीं सूझ रहा मुझे। ये मैं सात जन्म नहीं मान सकता कि मारिया ने उमेश को जहर दिया था, लेकिन मैं इस हकीकत को भी नहीं झुटला सकता कि मारिया के अलावा और कोई उमेश को जहर खिला ही नहीं सकता था। कोई कुछ नहीं बोला। फिर सुनील ने सहयोग के लिए दोनों का शुक्रिया अदा किया और वहाँ से विदा हो गया। सुनील पुलिस हेडक्वार्टर पहुँचा। वहाँ से उसे मालूम हुआ कि पुलिस राजनगर निवासी उस व्यक्ति का पता लगा चुकी थी, जिसका झेर स्थित कॉटेज देवबाला ने किराए पर लिया था। उस व्यक्ति के कथनानुसार उसने अपने किराएदार की सूरत कभी नहीं देखी थी। उसने कॉटेज किराए पर खाली होने के सिलसिले में अखबार में विज्ञापन दिया था। फिर किसी स्त्री ने फ़ोन पर कॉटेज के बारे में बात की थी और बाद में मनी ऑर्डर द्वारा उसे तीन महीने का किराया भेज दिया था। चाबी के बारे में उसे कहा गया था कि वो उसे फला दिन कॉटेज खोलकर ताले में ही लगी रहने दे।
क्या नीली फिएट का कुछ पता लगा? सुनील ने पूछा। इतना ही पता लगा है कि किसी देवबाला नामक स्त्री के नाम रजिस्टर्ड है। रजिस्ट्रेशन के रिकॉर्ड में देवबाला का जो पता लिखा है, उस पर पहुंचने पर मालूम हुआ कि वहां ना कोई देवबाला रहती है और ना कभी रहती थी। ओ, वैसे हमने एक ऑल पॉइंट बुलेटिन इशू करवा दिया है कि वो कार जहां कहीं भी दिखाई दे उसे रोक लिया जाए, बशर्ते कि वो कहीं दिखाई दे, सुनील ने कहा। उस कथित देवबाला के पास एक सफेद एम्बेसडर भी तो है जिसका कि नंबर तुम्हें मालूम नहीं। हाँ, वैसे उसके इस ठाट बाट से इतना तो साफ जाहिर है कि वो कोई पैसे वाली औरत है। जरूरी नहीं कारें उसके यारों की हो सकती है और झेरी के कॉटेज का किराया भी उसके किसी यार ने भरा हो सकता है। फिर भी उसकी पैसे वाली औरत होने की संभावना ज्यादा है। कैसे? तरुण नांगिया जैसे मामूली हैसियत के नौजवान को जो औरत अपनी कार उधार दे सकती है, उसकी पैसे वाली होने की ही संभावना ज्यादा है। अभी तुम्ही ने बताया है कि नीली फिएट उसके अपने नाम रजिस्टर्ड है। फिर भी उसकी खरीद के लिए पैसे किसी और की जेब में से निकले हो सकते हैं। जयललिता आयंगर से तुम लोगों ने भी बात की है क्या? की है, और आज के अखबार में उससे लिए इंटरव्यू के आधार पर जो कुछ तुमने छापा है वो भी मैंने पढ़ा है। उस बच्ची की बातों से पब्लिक ओपिनियन बहुत फ्रेडरिको और उसकी पत्नी के हक में हो गई है। लोग उनसे बेतहाशा हमदर्दी दिखाने लगे हैं। हमें टेलीफोन पर राय दी जा रही है कि हम उन दोनों को फौरन छोड़ दें और असली अपराधी को तलाश करने की कोशिश करें। एक किसी ज्यादा ही उतावले आदमी ने टेलीफोन पर कहा था कि अगर हमने फौरन उन्हें रिहा नहीं किया तो वो पुलिस हेडक्वार्टर को आग लगा देगा। उस बच्ची की बातों से यह भी साबित होता है कि एंड डकैती के समय देवबाला नाम की वो रहस्यमयी रमणी घटनास्थल पर मौजूद थी। हाँ, लेकिन उसी बच्ची का बयान ये भी बताता है कि वो उमेश के या कोल्ड ड्रिंक के स्टॉल के पास भी नहीं फटकी थी, इसलिए ये नहीं हो सकता कि उमेश की मौत में उसका कोई हाथ हो। वो तो जाहिर है कि डॉक्टर आहूजा उर्फ रजनीकांत को ही वहां से निकाल ले जाने के लिए मौजूद थी। इससे तुम क्या नतीजा निकालते हो? वही जो मैं पहले भी निकाल चुका हूं, यही कि उमेश को जहर मारिया ने ही खिलाया है। लेकिन इससे यह नतीजा भी तो निकालो कि डॉक्टर आहूजा और देवबाला भी डकैती में शरीक थे। हाँ, वो तो जाहिर है। जाहिर है तो ये साबित करके दिखाओ कि उनका रिश्ता फ्रेडरिको और मारिया से था। ये तो होगा ही, हालात पुकार पुकार कर कह रहे हैं।
मुझे तो ये पुकार सुनाई नहीं दे रही। तुम पुलिस वाले हो, इसलिए ये सहूलियत की पुकार तुम्हें सुनाई दे रही है। भाई, ये तो हो ही नहीं सकता कि वो सब एक ही थैली के चट्टे बट्टे ना हो। अगर ये बात है तो फिर देवबाला ने डॉक्टर आहूजा उर्फ रजनीकांत का और तरुण नांगिया का कत्ल क्यों किया? उन दोनों का डकैती के माल में हिस्सा दबाने के लिए, या शायद इसलिए क्योंकि वो महसूस कर रही थी कि उन दोनों को आसानी से तलाश किया जा सकता था और फिर वे उसे भी फंसवा सकते थे। अगर ये बात थी तो उसने सीधे सीधे ही दोनों का कत्ल क्यों नहीं कर दिया? उन्हें कत्ल करने से पहले वो उनके साथ रंगरलियां क्यों मनाती रही? उन्हें साफ असावधान करने के लिए। तुमने तो यार हर बात का जवाब सोचकर रखा मालूम होता है। अगर मेरे सोचने में कोई नुक्स है तो बताओ क्या नुक्स है? ये देवबाला है कौन? ये मुझे अभी नहीं मालूम, लेकिन देर सवेर मालूम होकर रहेगा। फ्रेडरिको और मारिया इस वक्त यही कह रहे हैं कि वो किसी देवबाला को नहीं जानते, लेकिन देर सवेर उन्हें इस बारे में अपनी जुबान खोलनी ही पड़ेगी। इसी में उनकी भलाई है। तुम्हारे ख्याल से इस सारे फसाद की जड़ देवबाला है? वो तो अंधे को भी दिखाई दे रहा है। उसी ने अपने रूप जाल में फांस कर फ्रेडरिको को बेवकूफ बनाया है, डॉक्टर आहूजा और तरुण नांगिया को बेवकूफ बनाया है और उनका कत्ल किया है। कोई बहुत ही खतरनाक औरत है वो, जो इतनी कामयाबी से इतना प्रपंच फैला सकी। और हौसला देखो कमबख्त का। शनिवार को वो यॉट पर डॉक्टर आहूजा के पहलू में लेटी, फिर उसने उसका कत्ल किया और उसी रोज तरुण नांगिया के साथ ऐश करने झेरी पहुंच गई। हो सकता है उमेश भी देवबाला के यारों में से ही एक हो। इस बारे में मैंने उसके भाई रमेश से बात की थी। उसके कथनानुसार उमेश की देवबाला नाम की कोई सहेली नहीं थी, और नहीं तो कम से कम इतना वो दावे के साथ कह सकता था कि उमेश किसी लड़की के चक्कर में कभी झेरी नहीं गया था। गया होता तो उसे मालूम होता। तुम उन दो आदमियों के बारे में क्या कहते हो जिन्होंने शुक्रवार रात को मेरे फ्रेडरिको से इंटरव्यू लेने के लिए रवाना होने से पहले मुझे रोक लिया था और फ्रेडरिको के नाम संदेश भिजवाया था? ये भी फ्रेडरिको की ही करतूत थी, प्रभुदयाल बड़े इत्मीनान से बोला। क्या मतलब? सुनील ने पूछा। वो महज एक प्लांट था। वो चालाकी फ्रेडरिको ने अपने आप को शक से दूर रखने के लिए घड़ी थी। कोई भी अपराधी इतना बेवकूफ नहीं हो सकता कि जो अपराध वो करने जा रहा हो, एक दिन पहले वो किसी को उसका संकेत दे दे और फिर उन्हें ये मालूम कैसे हो सकता था कि तुम फ्रेडरिको का इंटरव्यू लेने जा रहे थे। उस इंटरव्यू के इंटरव्यू का क्या तुमने ढोल पीटा हुआ था?
नहीं, उसके बारे में तो किसी को भी नहीं मालूम था, सुनील को स्वीकार करना पड़ा। लेकिन फ्रेडरिको को जरूर मालूम होगा। हाँ, उसे तो मालूम था। उसी ने अपने दो आदमियों को तुम्हारे बारे में बताया, जिन्होंने तुम्हें ब्लास के बगल की अंधेरी गली में पकड़कर वो फर्जी संदेश दिया, जिसकी वजह से अगले दिन डकैती पर जाने के बाद ये समझा जा सकता कि वो अपराध करने वाले फ्रेडरिको या उसके साथी नहीं, बल्कि कोई और लोग थे। सुनील खामोश रहा। रिपोर्टर साहब, ये बात फ्रेडरिको की निर्दोषिता प्रमाणित करने के स्थान पर और भी ज्यादा मजबूती से ये साबित करती है कि तमाम किया धरा उसी का है और फ्रेडरिको के गुनाह की तरफ इशारा करने वाली एक बात और भी है। वो कौन सी? सुनील ने पूछा। उसने बख्तरबंद गाड़ी पर उस रोज हाथ डाला जब उसमें साढ़े सोलह लाख रुपए ढोए जा रहे थे। ये काम अगर किन्हीं पेशेवर डकैतों का होता तो वो इतनी छोटी रकम पर हाथ नहीं डालते। वो किसी ऐसे दिन का इंतजार करते जब बख्तरबंद गाड़ी में कोई मोटी रकम ढोई जा रही होती। लेकिन डाकुओं को ये पता कैसे लगता कि कौन से दिन गाड़ी में मोटी रकम ढोई जा रही थी? सुनील ने पूछा। जो लोग गाड़ी के दरवाजे की डुप्लीकेट चाबी हासिल कर सकते थे वो ये भी मालूम कर सकते थे। तुम ठीक कह रहे हो, सुनील को स्वीकार करना पड़ा और वार्तालाप फिर वहीं समाप्त हो गया। होटल टूरिस्ट मरीना बीच के पास स्थित एक ऐसा होटल था जिसके अस्तित्व की जानकारी राजनगर के केवल एक खास वर्ग को थी। वहां या तो वो लोग आते थे जिन्हें तन्हाई पसंद होती थी, या फिर वो लोग आते थे जो अपनी गुनाह भरी जिंदगी पर होटल टूरिस्ट के तन्हा वातावरण में पर्दा डालकर रखना चाहते थे। होटल के संचालकों को मालूम था कि आमतौर पर स्वयं को पति पत्नी घोषित करके वहां ठहरने वाले अधिक जोड़े या तो पति पत्नी होते नहीं थे, और अगर होते थे तो पति किसी और पत्नी के साथ होता था और पत्नी किसी और पति की। वहां ठहरने आते थे बड़ी बड़ी कंपनियों के एग्जीक्यूटिव अपनी नौजवान सेक्रेटरियों के साथ, समाज के सम्मानित आधार स्तंभ अपने पड़ोसियों की बीवियों के साथ, फिल्मों में काम पाने की इच्छुक युवतियां ऐसे फिल्मी लोगों के साथ जो उन्हें फिल्मों में काम दिलाने का पक्का वादा करते थे, लेकिन अपना मतलब हल हो जाने के बाद अक्सर मुकर जाते थे। मौज मेले के रसियां ऐसे ही लोगों की वजह से होटल टूरिस्ट का धंधा खूब चलता था।
होटल टूरिस्ट की इमारत आयताकार थी, एक मंजिली थी और उसकी आयत में एक बहुत बड़ा, बहुत खूबसूरत लॉन था। आयत की एक भुजा खुली थी, जिसका वहां ठहरने वालों को ये फायदा था कि वो बिना रिसेप्शन पर गए चुपचाप भी वहां से चेकआउट कर सकते थे। होटल वाले ऐसे चेकआउट से ऐतराज इसलिए नहीं करते थे क्योंकि मेहमान से किराया वो हमेशा एडवांस में वसूल कर लेते थे और वो किराया साधारण दरों से दुगना होता था। मंगलवार रात को बारह बजने से थोड़ी देर बाद एक भरपूर जवान युवती होटल के रिसेप्शन पर पहुंची। उसके भूरे बाल रेशम जैसे मुलायम थे और उसके पुष्ट कंधों पर सागर की लहरों की तरह बल खा रहे थे। उसके जिस्म से इंटीमेट सेंट की सोंधी सोंधी खुशबू आ रही थी और चाल में एक ईमान खराब कर देने वाली मस्ती थी। वो चलते समय आगे कदम रखती थी तो उसकी पुष्ट झांके उसके सिल्क की साड़ी में से यूं नुमाया होती थी जैसे पारा थरथरा रहा हो। रिसेप्शन पर राजकिरण नाम का जो युवा क्लर्क उसके उस समय मौजूद था, युवती पर निगाह पड़ते ही उसका दिल धड़कने लगा और उसकी आंखों में रंगीन सपने तैरने लगे। वो युवती वहां अक्सर आती थी और हमेशा चौदह नंबर स्वीट में ही ठहरती थी। एक बार जब उसका कथित पति यहां नहीं पहुंच पाया था तो उसने रिसेप्शन पर फोन करके राजकिरण से जिन की एक बोतल मंगवाई थी। वो जिन की बोतल लेकर खुद चौदह नंबर कमरे में गया था और फिर उसका जो अंजाम हुआ था जिसे वो आज तक नहीं भूला था। हेलो, वो रिसेप्शन पर पहुंचकर मधुर स्वर में बोली, नमस्ते मिसेस भटनागर। राजकिरण आंखों ही आंखों में उसके आगे बिछता हुआ बोला, आज तो मौसम सुहावना है, रात में मस्ती घुली हुई है। वो मुस्कुराई। क्या मेरा स्वीट खाली है? उसने पूछा। जी हाँ, राजकिरण बोला, आपका फोन आते ही मैंने चौदह नंबर स्वीट को आपके नाम रिजर्व कर दिया। राजकिरण ने देखा युवती के कंधे से लटक रहे खुले बैग में से जॉनी वॉकर की एक बंद बोतल की गर्दन बाहर झांक रही थी। वो तनिक निराश हो उठा। युवती द्वारा उसे अपने कमरे में बुलाए जाने का बहाना जो खत्म था। हमेशा की तरह युवती ने होटल के रजिस्टर पर मिस्टर एंड मिसेस एम के भटनागर लिखा, नाम के आगे नेपियन हिल की एक कोठी का पता लिखा और सौ सौ रुपए के दो नोट काउंटर पर डाल दिए। मिस्टर भटनागर अभी थोड़ी देर में आते ही होंगे। वो अपने खूबसूरत होंठों पर एक चित्ताकर्षक मुस्कुराहट लाती हुई बोली। वो रास्ते में गाड़ी में पेट्रोल डलवाने के लिए रुक गए थे।
यस मैडम, राजकिरण आदरपूर्वक स्वर में बोला। कोई सोडा, बर्फ वगैरह भिजवाऊं मिसेस भटनागर? नहीं, वो बोली, जरूरत नहीं, अगर होगी तो खबर कर दूंगी। मन में निराशा का भाव लिए राजकिरण ने सहमति में सिर हिलाया। युवती ने काउंटर पर से अपने स्वीट की चाबी उठाई। एक चमकती हुई मुस्कुराहट बेचारे चारों खाने चित काउंटर क्लर्क पर डाली और अपनी मदमाती चाल चलती हुई वहां से बाहर निकल गई। आयताकार कंपाउंड को पार करके वो सामने कतार के सिर के दरवाजे पर पहुंची। वो दरवाजा खोलकर भीतर दाखिल हुई। उसने भीतर की बत्ती जलाई और अपना कीमती कोट पलंग पर एक और डाल दिया। उसने अपना बैग कंधे पर से एक कुर्सी पर डाल दिया और उसमें से जॉनी वॉकर की बोतल निकाल ली। उसने बोतल की सील तोड़ी और फिर वहीं पड़े एक गिलास को उठा जो उसमें विस्की डाली, जिसे वो माथे पर हल्की सी शिकन लाए बिना गटागट पी गई। नीट विस्की उसके पेट की भीतरी परतों में जाकर टकराई तो उसके सारे जिस्म में करंट दौड़ गया। उसके चेहरे पर आनंद की चमक पैदा हुई। उसने गिलास में और विस्की डाली और गिलास हाथ में लेकर वो बाथरूम की तरफ बढ़ने लगी थी कि उसे ख्याल आया कि स्वीट का दरवाजा बंद नहीं किया था। उसने आगे बढ़कर दरवाजा बंद किया। उसके ताले के छेद में चाबी डाली, लेकिन घुमाई नहीं। वो बाथरूम में पहुंची। वहां नीट विस्की की छोटी छोटी चुस्कियों के बीच वो एक एक करके अपने जिस्म से कपड़े उतारने लगी। अब एक ही अड़चन रह गई थी जिसे उसने दूर करना था। वो जानती थी कि वो डरने या घबराने वाली नहीं थी। उस अड़चन को भी वो हमेशा की तरह बड़ी सहूलियत से दूर कर सकती थी। उसने पीठ पीछे हाथ ले जाकर अपने ब्रेजियर का हुक खोला तो उसकी मद भरी छातियां बंधन मुक्त होकर झूमने लगी। उसने ब्रेजियर को बाकी कपड़ों के साथ एक और टांग दिया। शीशे के प्रतिबिंब में जो कुछ उसे दिखाई दिया उससे वो खुद ही बहुत खुश हुई। उसका संपूर्ण नग्न शरीर उस वक्त शीशे की तरह चमक रहा था। ऊंची एड़ी की सैंडल वो अभी भी पहने हुए थी। इस वजह से उसकी जांघें और उभर कर सामने आ रही थी और कूल्हों का खम ज्यादा दिलकश लग रहा था। उसके होंठों पर एक कुटिल मुस्कुराहट आई और वो धीरे से बुदबुदाई, वैसे ही मर जाएगा कमीना। उसने अपना विस्की का लगभग खाली गिलास उठा लिया और सारे जिस्म पर ऊंची एड़ी के सैंडल पहने वो बाथरूम से बाहर आई। कपड़ों के बंधन से मुक्त होकर उसे हमेशा बड़ी राहत महसूस होती थी। उसे यूं लग रहा था जैसे अभी तक वो गिरफ्तार थी और अभी वो आजाद हुई थी।
उसे लग रहा था कि तरीके से चैन की सांस उसे आई ही अब थी। उसने अपने बैग में से सिगरेट का पैकेट और लाइटर निकालकर एक सिगरेट सुलगा लिया। उसने अपने गिलास में और विस्की डाली और फिर पलंग पर जाकर अधलेटी सी बैठ गई। पास ही मेज पर उस रोज का अखबार पड़ा था। उसने लापरवाही से अखबार उठा लिया और उसके पन्ने पलटने लगी। मुगल बाग के शॉपिंग सेंटर में डकैती पड़े चार दिन हो गए थे, लेकिन चार ही दिन में अखबार के लिहाज से डकैती की खबर ठंडी पड़ चुकी थी। उससे संबंधित खबर एक मुख्य पृष्ठ की हकदार नहीं रही थी। डकैती के बारे में जो चंद सतरें छपी थी, वो पांचवें पृष्ठ पर छपी थी और उनमें भी नया कुछ नहीं था, सिवाय इस बात के कि जयललिता आयंगर नामक किसी मद्रासी बच्ची ने फर्जी डॉक्टर आहूजा को एक बड़ी खूबसूरत युवती के साथ उसकी सफेद एम्बेसडर कार में बैठकर वहां से कूच करते देखा था। डकैती की रकम में से पचास हजार रुपए पब्लिक लूट कर ले गई थी। एक लाख रुपया पुलिस ने मैरी गो राउंड के एक घोड़े के खोखले पेट में से बरामद किया था और बाकी के पंद्रह लाख की रकम का पुलिस को अभी तक भी कोई सुराग नहीं मिला था और ना मिलने वाला था। युवती सिगरेट का एक लंबा कश लेने के बाद होंठों में बुदबुदाई। उसने अखबार पर आगे निगाह डाली। डकैती की खबर से अलग झेरी के नौ नंबर कॉटेज में लगी आग और तरुण नांगिया के कत्ल का भी जिक्र था। खबर के अनुसार उस संदर्भ में भी पुलिस को देवबाला नाम की एक युवती को बड़ी सरगर्मी से तलाश थी। पड़े तलाश करते रहो, वो बुदबुदाई, नहीं मिलने की देवबाला तुम्हें। अखबार में जल परी पर से रजनीकांत उर्फ डॉक्टर आहूजा की लाश की बरामदी की खबर नहीं छपी थी। शायद ये खबर वहां पहुंचने तक अखबार छप चुका था, लेकिन उसे मालूम था कि लाश बरामद हो चुकी थी और उस संदर्भ में भी पुलिस को देवबाला की तलाश थी। खबर के अंत में पुलिस की एक अपील छपी थी कि जिस किसी को भी आर जे एस नौ एक चार छह नंबर की नीली फिएट कहीं दिखाई दे, वो फौरन पुलिस को इत्तला करें। युवती ने एकाएक झुंझलाकर अखबार को फर्श पर फेंक दिया और अपना बैग फिर अपने समीप सरका लिया। बैग में से उसने एक बत्तीस कैलिबर की रिवॉल्वर निकाली। उसने रिवॉल्वर का चैम्बर खोलकर एक बार फिर से तसल्ली कर ली कि रिवॉल्वर भरी हुई थी, हर खांचे में गोली मौजूद थी। फिर संतुष्टिपूर्ण ढंग से गर्दन हिलाते हुए उसने रिवॉल्वर तकिए के नीचे सरका दिया और तकिए पर सिर रखकर लेट गई। लेकिन रिवॉल्वर छुपाने के लिए वो जगह उसे जची नहीं। तकिए के थोड़ा सा भी इधर उधर सरकाने से रिवॉल्वर बाहर झांकने लगती थी। वो उठ बैठी।
तकिए के नीचे से उसने रिवॉल्वर निकाल ली। उसने अपने सैंडलें भी उतार फेंकी और पलंग पर चित लेट गई। अपना रिवॉल्वर वाला हाथ उसने पलंग पर बिछे डनलप पिलो के गद्दे के नीचे पहुंचाने की कोशिश की, जहां की वो बड़ी सहूलियत से पहुंच गया। उसने रिवॉल्वर को गद्दे के नीचे रखकर खाली हाथ बाहर निकाल लिया। उसने पलंग पर दो तीन करवटें बदली और फिर अंदाजन गद्दे के नीचे हाथ डाला। रिवॉल्वर फौरन उसके हाथ में आ गई। उसने रिवॉल्वर से हाथ खींच लिया और संतुष्टिपूर्ण ढंग से गर्दन हिलाई। हाँ, ये इंतजाम ठीक था। यहाँ रिवॉल्वर ज्यादा अच्छी तरह छुपी रह सकती थी। जब उसके साथी का ध्यान रति क्रियाओं में लगा होगा तो वो धीरे से गद्दे के नीचे हाथ सरकाएगी, वहां से रिवॉल्वर निकालेगी और फिर काम तमाम। बिल्कुल वैसे ही जैसे रजनीकांत का काम तमाम हुआ था। उसने विस्की का गिलास खाली किया, सिगरेट का आखिरी कश लगाकर उसे एशट्रे में झोंका और पलंग पर चित लेट गई। उसके मानस पटल पर उन पुरुषों के अक्स उभरने लगे जिनके साथ वो हम बिस्तर हो चुकी थी। कुछ क्षण बाद अपनी रंगीनियों की पुरानी कहानियां याद करके वो उत्तेजित हो उठी। दिलीप दत्त का आगमन अब वहां किसी भी क्षण अपेक्षित था। मंगलवार रात को नौ बजे अर्जुन ने प्रेस क्लब के मेन हॉल में कदम रखा। एक कोने की मेज पर सुनील उसे अपने कुछ दोस्तों के साथ बैठा दिखाई दिया। अर्जुन ने समीप पहुंचकर उसके कंधे को छुआ। उसे देखते ही सुनील अपना विस्की का गिलास हाथ में लिए वहां से उठ खड़ा हुआ। वो अर्जुन को साथ लेकर लाउंज में आ गया। कहाँ मर गए थे? सुनील झुंझलाकर बोला। मरा कहाँ था गुरुजी? अर्जुन आहत भाव से बोला, एकदम जिंदा था और आपका ही बताया काम कर रहा था। शुक्र है, मैं तो समझा था तुम भूल भाल गए। कहा साहब, सारे राजनगर की सारा दिन खाक छान कर अभी लौटा हूं। क्या काम बना? हाँ, इसीलिए तो आपको तलाश करता फिर रहा हूं। मैं यूथ क्लब भी गया था। ओ, बोलो क्या खबर है? गुरुजी, अर्जुन तनिक शिकायत भरे स्वर में सुनील के विस्की के गिलास की ओर इशारा करता हुआ बोला, सोने की रंगत वाले इस तरह पदार्थ से भरा ऐसा ही एक पात्र क्या आपके इस बालक बालक के भी हाथ में होना चाहिए? सुनील की बेसाख्ता हंसी निकल गई। अर्जुन को लेकर वो बार काउंटर पर पहुंचा और उसने अपना गिलास खाली किया और दो लार्ज ड्रिंक्स का ऑर्डर किया। दोनों अगल बगल दो स्टूलों पर बैठ गए। सुनील ने लकी स्ट्राइक का एक सिगरेट सुलगा लिया।
बारटेंडर ड्रिंक सर्व कर गया तो अर्जुन बोला, फैंसी ड्रेस का सामान किराए पर देने वाली तो बहुत दुकानें निकल आई राजनगर में। सारा दिन बेशुमार जगहों पर धक्के खाने के बाद दुकानें बंद होने के समय मैं रौनक बाजार में पहुंचा। वहां की एक दुकान पर पूछताछ करने पर मुझे वो जवाब दिया था जिसे सुनने के लिए दिन भर से मेरे कान तरस रहे थे। क्या वहां से जोकरों की पोशाकें किराए पर ली गई थी? सुनील आशापूर्ण स्वर में बोला, जी हाँ, दो पोशाकें और जोकरों की सूरत में रबड़ के मुखौटे भी। दुकानदार ने मुझे रबड़ के मुखौटे दिखाए थे। उन पर जोकरों की परंपरागत सूरत इतनी नफासत से पेंट की हुई थी कि वो मुखौटा मुंह पर चढ़ा लेने और ऊपर से सिर पर जोकरों जैसी टोपी पहन लेने के बाद वो मुखौटा मुखौटा लगता ही नहीं था। वो तो रंगों में पेंट किया हुआ असली चेहरा मालूम होता था। ओह, तो ये बात है, तभी तो वे जोकर भीड़ में इतनी जल्दी गायब हो गए। उन्होंने मुखौटे और टोपियां उतारकर जेब में रख ली होंगी और जिस्म पर लंबे ओवरकोट पहन लिए होंगे, जिसकी वजह से जोकरों की पोशाकें छुप गई होंगी। ऐसा ही हुआ मालूम होता है। तुम आगे बढ़ो। अर्जुन ने विस्की का एक घोट पिया और बोला, उस दुकानदार के कथनानुसार शुक्रवार शाम एक बड़ी चमचमाती हुई औरत उसकी दुकान पर आई थी। उसने कहा था कि वो और उसका पति किसी फैंसी ड्रेस पार्टी में भाग लेने वाले थे, जिसके लिए उन्हें जोकरों के दो पूरे कॉस्ट्यूम चाहिए थे। युवती का हुलिया बयान किया क्या उसने? हाँ, दुकानदार के कथनानुसार उसके कंधों पर लहराते हुए रेशम से मुलायम भूरे बाल थे, बड़ी बड़ी आंखें थी, लंबी गर्दन थी, कमर पतली थी, कूल्हे भारी थे, कद लंबा था। वो इंटीमेट सेंट लगाए हुए थी और एक सफेद एम्बेसडर कार चलाती हुई वहां पहुंची थी। फिर देवबाला, अपना कुछ नाम दाम बताया था क्या उसने? प्रत्यक्षता सुनील ने पूछा। जी हाँ, अर्जुन बोला, नाम मिसेस एम के भटनागर और पता नंबर सत्रह, Nepean Hill Road, Rajnagar. Costume किराए पर लेने के लिए नाम पता लिखवाना जरूरी होता था। क्या दुकानदार ने कार का नंबर देखा था? नहीं। और गुरुजी, उस युवती का दुकानदार को लिखवाया पता भी नकली है। क्या मतलब? मैं नेपियन हिल रोड की सत्रह नंबर इमारत का चक्कर लगा आया हूं। वो इमारत खाली पड़ी है। वहां ना कोई मिसेस एम के भटनागर अब रहती हैं और ना पहले कभी रहती थी। ओह, सुनील निराश स्वर में बोला, दुकानदार से उसे कॉस्ट्यूम देते समय उसका पता चेक नहीं किया था? उसे क्या जरूरत पड़ी थी ऐसा करने की? वो सिक्योरिटी के तौर पर पोशाकों की पूरी कीमत भी तो रखवाता है।
तो फिर पता लिखने की क्या जरूरत थी? खाना पूरी के लिए। अगर वो युवती वो पोशाकें किराए पर ले गई थी तो वो उन्हें वापस भी लाई होगी। हाँ, शनिवार दोपहर के बाद किसी समय वो दोनों पोशाकें दुकानदार को लौटाकर अपनी सिक्योरिटी वापस ले गई थी। यानी कि टाई टाई फिश। वो दुकानदार उस युवती की तलाश के सिलसिले में हमारी कोई मदद नहीं कर सकता। उसे ये एडवांस में थोड़े ही मालूम था कि वो युवती वो पोशाकें किस लिए ले जा रही थी। लेकिन डकैती की खबर अखबार में पढ़ने के बाद तो उसे ये बात सोचनी चाहिए थी। तब तो उसे पुलिस को खबर करनी चाहिए थी। मैंने ये सवाल उससे किया था गुरुजी। वो कहता था कि उसे पुलिस से डर लगता है, वो पुलिस के किसी झमेले में नहीं पड़ना चाहता। कमाल है, सिविक सेंस भी तो कोई चीज होती है जो कि जरूरी नहीं हर किसी में हो। सुनील खामोश रहा। उसने सिगरेट का एक लंबा कश लगाया। अर्जुन ने अपना विस्की का गिलास खाली किया और फिर बोला, लेकिन गुरुजी, एक शाबाशी के काबिल काम मैंने फिर भी किया है। क्या? सुनील अनमने स्वर में बोला। जोकरों की जो दोनों पोशाकें वो औरत किराए पर ले गई थी, मैंने उनका मुआयना करने के लिए वो दुकानदार से मांगी थी। गुरुजी, मैंने पोशाकों की जेबें टटोली थी तो एक की जेब में यह बरामद हुआ था। और अर्जुन ने एक तय किया हुआ कागज सुनील को थमा दिया। ये क्या है? सुनील ने पूछा। खोलकर देखिए। सुनील ने कागज को खोलकर सीधा किया। अरे, सुनील हैरानी से बोला, ये तो तरुण नांगिया के बिना लाइसेंस गाड़ी चलाने और रॉन्ग पार्किंग के चालान का पर्चा है। जी हाँ, अर्जुन बोला, और इसका जोकरों की पोशाक की जेब से निकलना निर्विवाद रूप से यह साबित करता है कि वो डकैती में शामिल था। सुनील ने गौर से सारे पर्चे को फिर से पढ़ा। उस पर तरुण नांगिया के नाम के साथ साथ उसका विक्रमपुरे का पता भी लिखा हुआ था। गाड़ी के नंबर के स्थान पर उस पर नीली फिएट का number R J S nine one four six दर्ज था। पर्चे के अनुसार शनिवार सुबह साढ़े नौ बजे hotel tourist Marina beach road पर वो चालान काटा गया था और चालान काटने वाले पुलिस अधिकारी का नाम एएसआई अनूप सिंह लिखा हुआ था। अब एएसआई अनूप सिंह को तलाश करना होगा, सुनील बोला, ताकि इस बारे में और कुछ मालूम हो सके। अर्जुन खामोश रहा। सुनील ने वो कागज तय करके अपनी जेब में रख लिया और स्टूल से उतर पड़ा। अब मेरे लिए क्या हुक्म है? अर्जुन ने पूछा।
तुम्हारे लिए ये हुक्म है कि आज तुम मेरी ओर से यहां जी भरकर पियो और फिर कल पूरे दिन की छुट्टी मनाओ। Thank you, Arjun हर्षित स्वर में बोला। Thank you गुरुजी। तुमने वाकई बहुत अच्छा काम किया है अर्जुन। मैं इसका जिक्र रॉय से और हो सका तो मलिक साहब से भी करूंगा। Thank you sir. Bartender को आवश्यक निर्देश देकर सुनील वहां से बाहर निकल गया। एएसआई अनूप सिंह का अता पता मालूम करते करते सुनील को आधी रात हो गई, लेकिन फिर भी उसने तभी उससे मिलने का फैसला किया। उसकी जानकारी के अनुसार वो सिविल लाइंस में बने पुलिस क्वार्टरों में रहता था। कोई पौने एक बजे सुनील ने सिविल लाइन के उसके क्वार्टर की कॉल बेल बजाई। ये देखकर उसे बड़ी राहत महसूस हुई कि भीतर क्वार्टर में अभी भी बत्ती जल रही थी। दरवाजा एक युवती ने खोला। वो गले से लेकर टखनों तक आने वाला कोई बोरे जैसा ढीला परिधान पहने थी और अपने सिर के बाल उसने बहुत कसकर अपनी गर्दन के पीछे बांधे हुए थे। युवती को देखकर न जाने क्यों सुनील को कृष्णा की याद आ गई। क्या ये एएसआई अनूप सिंह का घर है? सुनील ने पूछा। हाँ, युवती बोली। क्या वो घर में है? हाँ है, लेकिन तुम कौन हो? मेरा नाम सुनील है, प्रेस रिपोर्टर हूं। किसी वजह से मेरा उनसे फौरन मिलना बहुत जरूरी है। इस वक्त? जी हाँ, लेकिन वो सो रहे हैं। आप बराए मेहरबानी उन्हें जगा दीजिए। मैं वादा करता हूं मैं उनका ज्यादा वक्त जाया नहीं करूंगा। ठीक है, तुम यहीं ठहरो। युवती ने उसके मुंह पर दरवाजा बंद कर दिया। सुनील प्रतीक्षा करता रहा। थोड़ी देर बाद दरवाजा फिर खुला। इस बार चौखट पर एक लगभग पैंतीस साल का दुबला पतला आदमी प्रकट हुआ। क्या आफत आ गई है? वो झल्लाकर बोला। चौधरी साहब, सुनील अनुनयपूर्ण स्वर में बोला, मैं बड़ी दूर से चलकर आया हूं और ये मेरी नौकरी का सवाल है। सिर्फ पांच मिनट के लिए मेरी खातिर थोड़ी सी जहमत गवारा कर लीजिए। आओ। शुक्रिया शुक्रिया। सुनील उसके चौखट से हटते ही भीतर दाखिल हुआ। अनूप सिंह उसे एक बैठकनुमा कमरे में ले आया। उसने सुनील को एक सोफे पर बिठाया, स्वयं उसके सामने बैठा और एक जम्हाई लेकर बोला, क्या तुम अखबार वाले हो? जी हाँ। कौन सा अखबार? ब्लास्ट। आधी रात को ब्लास्ट का ऐसा कौन सा काम है जो मेरे बिना अटका जा रहा है?
सुनील ने अपनी जेब से चालान का पर्चा निकाला और उसे अनूप सिंह को दिखाता हुआ बोला, जरा इसे देखिए। क्या है ये? ये एक चालान है जो शनिवार सुबह आपने काटा था। अनूप सिंह ने कागज उसके हाथ से लिया और सरसरी तौर पर उसका मुआयना करता हुआ बोला, ठीक, सब कुछ तो दर्ज है इसमें, मैं इसमें क्या देखूं? क्या आपको इस चालान के बारे में कुछ याद है? कुछ क्या, सब कुछ याद है। क्यों नहीं याद होगा? ये चालान काटे मुझे कौन से साल छह महीने हो गए हैं, शनिवार की ही तो बात है। आपका तो जनाब काम ही ऐसे चालान काटना है, इसलिए मैंने सोचा कि इसके बारे में शायद आप भूल भाल गए हों। मैं नहीं भूला हूं, मुझे सब याद है। वो छोकरा साला मुझे अकड़ नहीं दिखाता तो शायद मैं उसका चालान काटता ही नहीं। वो फैलने लगा तो मैंने भी नहीं छोड़ा उसे। क्या आप उस छोकरे का हुलिया बयान कर सकते हैं? हाँ हाँ, क्यों नहीं। अनूप सिंह ने जो हुलिया बयान किया वो सरासर तरुण नांगिया का था। चालान की नौबत कैसे आई थी? सुनील ने नया सवाल पूछा। उसकी गाड़ी सड़क पर यूं तिरछी खड़ी थी कि ट्रैफिक रुक रहा था। मैं आगे चौराहे पर ड्यूटी दे रहा था, जबकि किसी ने मुझे बताया कि टूरिस्ट होटल के सामने एक गाड़ी ऐसे बेहुदे ढंग से खड़ी थी कि रास्ता रुका हुआ था। मैं फौरन होटल के सामने पहुंचा। गाड़ी वहां वाकई बड़े अटपटे ढंग से खड़ी हुई थी। वो वही नीली फिएट थी जिसका आपने बाद में चालान काटा था, नंबर आर जे एस नौ एक चार छह। हाँ वही, नंबर मुझे याद नहीं, लेकिन अगर चालान पर लिखा है तो यही होगा। फिर फिर मैंने होटल के एक कर्मचारी से पूछा कि वो गाड़ी होटल में ठहरे किसी आदमी की तो नहीं थी। मालूम हुआ कि उस गाड़ी का मालिक होटल में ही था। मैंने उसे बुलवाया तो वो वो छोकरा निकला जिसका मैंने अभी तुम्हें हुलिया बताया है। वो आकर बजाय इसके कि अपनी गलती माने, मुझे पर लाल पीला होने लगा था पट्ठा। कहने लगा कि कोई गाड़ी को ठोकर मार गया था, जिसकी वजह से गाड़ी धक्का खाकर उस पोजीशन में पहुंच गई थी। तब भी अगर उसने बात तरीके से की होती तो मैं मान जाता, लेकिन वो तो ससुरा सिर पर ही चढ़ा जा रहा था। मुझे भी गुस्सा आ गया। पहले तो मैंने उसका रॉन्ग पार्किंग का चालान किया और फिर जब वो गाड़ी में सवार होकर उसे सीधी खड़ने खड़ी करने लगा तो मैंने उसे लाइसेंस दिखाने के लिए कहा। वो लगा हील हुज्जत करने, लेकिन मैं अड़ा रहा। बोला लाइसेंस होटल में है। मैंने कहा जाकर लिया। फिर बोला कि शायद घर रह गया है। मैंने कह दिया कि ठीक है, मैं चालान काट देता हूं, तो लाइसेंस कचहरी में दिखा दियो।
चौधरी साहब, चालान पर आपने उसका विक्रमपुरे का पता लिखा है, लेकिन आप कहते हैं कि ठहरा वो होटल में था। आपने उससे पूछा नहीं कि वो क्या चक्कर था? मुझे ऐसी बात से क्या मतलब था? मुझे तो अपनी ड्यूटी भुगतानी ठहरी। वैसे मेरे ख्याल से पट्टा तफरी मार रहा था होटल में। कैसी तफरी? अरे वही जो आजकल काम खराब करे दे रही है, छोकरी बाजी और क्या। पट्टा होटल में कमरा लेकर किसी माशुका के साथ मजे लूट रहा होगा। अच्छा? हाँ, और उसकी सूरत से ऐसा लगता भी था जैसे सारी रात किसी लुगाई के साथ बिस्तर में ही लोट लगाता रहा हो। वो नशे में तो नहीं था, लेकिन उसके मुंह से पिछली रात भी दारू की महक भी आ रही थी। वो होटल भी तो ससुरा ऐसा वैसा ही है। उस वक्त क्या ऐसा लग रहा था जैसे बिस्तर से निकल कर आया हो? नहीं, यूं तो नहाया धोया कहीं जाने को तैयार लग रहा था, लेकिन फिर भी हुलिया खास तौर से आंखें बता रही थी कि पिछली रात उसने बहुत मस्ती मारी थी। उस वक्त क्या पहने था वो? उस वक्त वो एक लंबा ओवरकोट पहने था। कोट के बटन गले तक बंद थे और नीचे वो घुटनों से भी नीचे तक आ रहा था। उस ओवरकोट के अलावा उसके सफेद पतलून के सिर्फ पौंछे दिखाई दे रहे थे। क्या ये हो सकता है कि उस ओवरकोट के नीचे वो जोकर की पोशाक पहने रहा हो? अब ये मुझे क्या मालूम, मैंने उसका ओवरकोट उठाकर तो देखा नहीं था। तभी जिस युवती ने दरवाजा खोला था वो शीशे के दो गिलासों में चाय ले आई। ये क्या? सुनील सक पकाकर बोला। चाय है, अनूप सिंह बोला। चाय नहीं पहचानते क्या? लेकिन चौधरी साहब, इस तकलीफ की क्या जरूरत थी? पकड़ लो पकड़ लो, मेरी जोरू घर आए मेहमान को चाय भी पिए बिना नहीं जाने देती। सुनील ने युवती के हाथ से चाय का गिलास ले लिया। उसने देखा युवती ने अपना बोरे जैसे ढीले ढाला लबादा उतार दिया था और उसके स्थान पर खूब कसा हुआ ब्लाउज और साड़ी पहन ली थी। अपने सिर के बाल भी उसने खोल दिए थे, जो कि अब ढीले ढाले से उसके कंधों पर लटक रहे थे। एकाएक सुनील के कानों में घंटियां सी बजने लगी। वो जल्दी जल्दी चाय पीने लगा। अरे आराम से पियो, अनूप सिंह बोला, गरम है। चौधरी साहब, सुनील बोला, मैंने इतनी रात गए आपको तंग तो जरूर किया है, लेकिन आज आपके घर में कदम रखने से एक ऐसी गुत्थी सुलझ गई है जो शायद और किसी तरीके से कभी नहीं सुलझ पाती। हो सकता है आपकी दुआ से किसी का पुलंदा बंधने से बच जाए।
क्या बंधने से बच जाए? अनूप सिंह हैरानी से बोला। पुलंदा, वो क्या होता है? यही जो कभी बंध जाता है तो कभी बंधने से बच जाता है। सुनील ने चाय का गिलास रखा और उठकर खड़ा हुआ। चौधरी साहब, मैं फिर आऊंगा, कम से कम एक बार और आपके यहां जरूर आऊंगा। किस लिए? आपको मिठाई खिलाने के लिए। नमस्ते। अपने पीछे भौचक्के से बैठे अनूप सिंह को छोड़कर सुनील वहां से बाहर निकल आया। सुनील होटल टूरिस्ट के रिसेप्शन पर पहुंचा। रिसेप्शन पर एक युवक मौजूद था जो काउंटर पर सिर टिकाए सोया पड़ा था। सुनील ने उसे झिंझोड़ कर जगाया। उसने हड़बड़ाकर आंखें खोली और बोला, सॉरी सर, we are full tight now. मुझे तुम्हारे होटल में कमरा नहीं चाहिए, सुनील बोला। तो पहले जाग जाओ फिर बताता हूं। मैं जागा हुआ हूं सर। तो सुनो, मेरा नाम सुनील है, मैं प्रेस रिपोर्टर हूं। मैं तुमसे कुछ पूछने जा रहा हूं। सवाल खान कान खोलकर सुनना, तभी ठीक से जवाब दे पाओगे। क्या पूछना चाहते हैं आप? तुम्हारा नाम क्या है? राजकिरण। राजकिरण, तुम्हारी ये रात की ड्यूटी कब से चल रही है? एक हफ्ते से। शुक्रवार रात को भी फिर तो तुम यहां ड्यूटी पर रहे होगे? हाँ। शुक्रवार रात को यहां तरुण नांगिया नाम का एक युवक ठहरा था। उसके साथ शायद कोई युवती भी थी। सॉरी, ऐसे सवालों का जवाब देने की हमें इजाजत नहीं। तो किसे इजाजत है? मैनेजर को। उसे बुलाओ। मैं उसे इस वक्त डिस्टर्ब नहीं कर सकता। प्यारेलाल, अगर तुम उसे डिस्टर्ब नहीं करोगे तो जो कुछ मैं करूंगा उससे तुम्हारी नौकरी चली जाएगी। आप क्या करोगे? मैं यहां रेड डलवा दूंगा। रेड? हाँ, तुम समझते हो मुझे मालूम नहीं है ये कैसा होटल है। उसने बेचैनी से पहलू बदला। और रेड की भी क्या जरूरत है? अगर मैंने अभी यूं ही गला फाड़ फाड़ कर पुलिस पुलिस चिल्लाना आरंभ कर दिया तो तुम्हारे आधे कमरों में ठहरे लोग खिड़कियों में से कूद कूद कर भागने लगेंगे। राजकिरण खामोश रहा। तो क्या मैं शुरू करूं अपना प्रोग्राम? सुनील धमकी भरे स्वर में बोला। आप क्या जानना चाहते हैं सर? सवाल तुम्हें मालूम है, फैसला ये करो कि जवाब तुम दोगे कि तुम्हारा मैनेजर। आप कोई झमेला तो नहीं खड़ा करेंगे? कैसा झमेला? जिससे मेरी नौकरी को आंच आए। सवाल ही पैदा नहीं होता। न सिर्फ तुम्हारी नौकरी पर आंच आएगी, बल्कि मैं तुमसे वादा करता हूं कि मैं रिजर्व बैंक के गवर्नर का अपने हाथ से साइन किया हुआ एक प्रशस्ति पत्र तुम्हें दिलवाऊंगा, जिससे यह साबित होगा कि तुम कितने चौकस कर्मचारी हो।
प्रशस्ति पत्र? ये, सुनील ने उसे बीस रुपए का एक नोट थमाया। ओह, क्या पूछ रहे थे आप? शुक्रवार रात को तरुण नांगिया नाम का कोई युवक ठहरा था क्या? राजकिरण ने होटल का रजिस्टर खोलकर उसमें शुक्रवार वाला पृष्ठ निकाला। नहीं, राजकिरण बोला, शुक्रवार रात को इस नाम का कोई आदमी यहां नहीं ठहरा था। प्यारेलाल, मुझे तुमसे इस बात की उम्मीद नहीं थी। लेकिन ये हकीकत है सर। सुनील एक क्षण संदिग्ध भाव से उसे घूरता रहा, फिर कुछ सोचकर बोला, देखो, हो सकता है रजिस्ट्रेशन के वक्त इस आदमी ने अपना नाम कुछ और बताया हो। मैं तुम्हारे सामने उसका हुलिया बयान करता हूं, गौर से सुनना और फिर बताना कि इस शक्लो सूरत का कोई युवक क्या होटल में ठहरा था। राजकिरण ने सहमति में सिर हिलाया। सुनील ने बड़ी बारीकी से तरुण नांगिया का हुलिया बयान किया। अच्छा वो, राजकिरण एकाएक बोल पड़ा। अब समझ में आया, सुनील आशापूर्ण स्वर में बोला, हाँ, ये साहब तो शुक्रवार की रात को होटल में थे। नाम क्या बताया था इन्होंने अपना? कोई नाम नहीं बताया था। नाम बताने की इन्हें जरूरत ही नहीं थी। ये साहब तो, हाँ हाँ, ये साहब तो मिसेस भटनागर के साथ थे। मिसेस भटनागर? कौन Mrs Bhatnagar? Mrs M K Bhatnagar, वो यहाँ की रेगुलर पैट्रन हैं, अक्सर यहाँ आकर ठहरती हैं। वो हमेशा पहले रिसेप्शन पर आती हैं और फिर मिस्टर एंड मिसेस भटनागर के नाम से स्वीट बुक कर लेती हैं। उनके साथ जो भी साहब होते हैं वो हमेशा बाद में आते हैं। क्या हर बार एक ही साहब नहीं आते? युवक हिचकिचाया। देखो, सुनील गंभीरता से बोला, मुझे तुम्हारे होटल के धंधे से कुछ नहीं लेना देना। मैं किसी और वजह से ये सवाल पूछ रहा हूं, इसलिए खामखा हिचकिचाओ मत। हर बार एक ही साहब तो नहीं आते, राजकिरण दबे स्वर में बोला, लेकिन हमारे होटल की खाना पूरी के लिहाज से उसके स्वीट ले लेने के बाद जो भी साहब आते हैं वो मिस्टर भटनागर होते हैं। ये मिसेस भटनागर यहाँ अक्सर आती हैं क्या? जी हाँ, हफ्ते में दो तीन फेरे तो लग ही जाते हैं इनके। और ठहरती हमेशा ओवरनाइट ही हैं, यानी कि रात को आती हैं और सुबह को चली जाती हैं। जी हाँ, और मिस्टर भटनागर हर बार कोई नए साहब होते हैं।
ऐसी बात तो नहीं, कई बार वो किन्हीं एक साहब के साथ कई कई बार आती थी। जिस लड़के का आपने हुलिया बयान किया था, आठ दस बार तो वही आ चुका है मिसेस भटनागर के साथ। आठ दस बार वो कितने अरसे में आया है? पिछले कुछ ही हफ़्ते में। हम्म अब जरा बड़ी सावधानी से मिसेस भटनागर का हुलिया बयान करो। वो राजकिरण ने शुरू किया, बड़ी खूबसूरत हैं, बड़ी जवान है। वो तो वो होंगी ही, इसके अलावा और क्या है वो? मेरा मतलब है उम्र, कद काट और रख रखाव वगैरह के बारे में बताओ। उम्र कोई पच्चीस छब्बीस साल, कद साढ़े पांच फुट से कम तो क्या होगा। लंबी गर्दन, बड़ी बड़ी मत भरी आंखें, पतली कमर, भारी कुल्हे, चाल बड़ी मस्तानी, आवाज बड़ी मीठी, हंसी बड़ी लुभावनी। बाल बाल कैसे थे उसके? देखने में तो वो भूरे रंग के लंबे रेशमी मुलायम बाल थे। देखने में क्या मतलब? राजकिरण हिचकिचाया। ओह कम ऑन, सुनील उतावले स्वर में बोला। भाई साहब, वो कठिन स्वर में बोला, बाल उसके नकली थे। वो भूरे रंग के रेशमी मुलायम बालों का विग लगाती थी। उसके असली बाल तो स्याह काले थे और वो खास लंबे भी नहीं थे। तुम्हें कैसे मालूम है कि वो विग लगाती थी? राजकिरण ने एक बार मुंह खोला और फिर भींच लिया। उसने बेचैनी से पहलू बदला। देखो, सुनील कठोर स्वर में बोला, अब टाल मटोल की कोशिश मत करो, जो कहना है फौरन कहो। रिजर्व बैंक के गवर्नर का जो प्रशस्ति पत्र आप मुझे दे रहे हैं, वो सुनील के हाथों में थमे बीस के नोट की ओर संकेत करता हुआ एकाएक बदले स्वर में बोला, ये जरा बड़े कागज पर छपा हुआ दे तो बात बने। सुनील ने जेब से एक पचास का नोट निकाला और उसकी मुट्ठी में ठूस दिया। अब बोलो, वो उतावले स्वर में बोला। राजकिरण काउंटर पर तनिक आगे को झुक गया और बड़े रहस्यपूर्ण स्वर में बोला, ये कोई एक महीना पहले की बात है। तब भी मेरी रात की ड्यूटी थी और मैं यहाँ रिसेप्शन पर मौजूद था जब वो हमेशा की तरह आधी रात के करीब यहाँ आई थी। हमेशा की तरह उसने रजिस्टर पर मिस्टर एंड मिसेस भटनागर लिखकर साइन किए थे और मुझे कहा था कि मिस्टर भटनागर रास्ते में कहीं अटक गए थे, वो थोड़ी देर बाद आने वाले थे। आमतौर पर कथित मिस्टर भटनागर पांच दस मिनट में ही यहाँ पहुंच जाया करते थे, लेकिन उस रोज एक बजे तक वो साहब नहीं पहुंचे। फिर एकाएक मिसेस भटनागर का अपने स्वीट से यहाँ रिसेप्शन पर फोन आया।
मैंने उनसे बात की तो उसने मुझे जिन की एक बोतल का इंतजाम करने के लिए कहा। मैंने होटल के स्पेशल स्टॉक में से जिन की एक बोतल निकाली और उसे लेकर खुद उसके स्वीट तक गया। मैंने दरवाजे पर दस्तक दी तो मुझे आदेश मिला कि मैं भीतर आ जाऊं। मैं दरवाजा खोलकर भीतर दाखिल हुआ। फिर वो कहते कहते ठिठक गया। फिर सुनील व्यग्र भाव से बोला, भाई साहब, राजकिरण कह पड़ा। वो पलंग पर एकदम नग्न अवस्था में लेटी हुई थी। कमरे की बत्ती जल रही थी और उसने अपने जिस्म पर कोई चादर या कंबल तक नहीं ओढ़ा हुआ था। ना मुझे आया देखकर उसने अपना जिस्म ढकने की कोशिश की। उसके चेहरे पर किसी तरह की झिझक या शर्म के भाव नहीं थे और वो बड़ी बेताबी से मुझे देख रही थी। मैं जिन की बोतल लिए बुत बना उसके सामने खड़ा था कि वो बोली कि वो मुझे कैसी लग रही है। मैं बोला, बहुत अच्छी। पूछने लगी कि क्या मैंने इतनी बढ़िया स्त्री शरीर यूं पहले कभी देखा है? मैंने कहा, नहीं। बोली, मुंह में पानी नहीं आ रहा क्या? मैंने कहा, आ रहा है। फिर उसने मुझे दरवाजा भीतर से बंद करने का आदेश दिया। मैंने कर दिया। वो बोली, कपड़े उतारो। मैंने मशीन की तरह अपने कपड़े उतार दिए। उसने मुझे पास बुलाया। मैं जाकर उसके पहलू में ढेर हो गया और भाई साहब, उसके बाद वो भूखे बाज की तरह मुझ पर झपटी। उसने मेरी बोटी बोटी झिझोड़ डाली। मेरी जान ले लेने में कसर नहीं छोड़ी उसने। सुबह चार बजे जब उसने मुझे छोड़ा तब मेरी हालत ये थी कि मैं उठकर अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो सकता था। गिरता पड़ता लड़खड़ाता बड़ी मुश्किल से मैं रिसेप्शन पर वापस पहुंचा। भाई साहब, इतनी प्यासी औरत तो मैंने किस्से कहानियों में भी नहीं पढ़ी थी। उसकी काम वासना तो शांत होने को ही नहीं थी। मेरी इतनी दुर्गति कर चुकने के बाद भी वो अभी प्यासी थी और मुझसे खफा थी कि मैं और कुछ कर पाने के काबिल क्यों नहीं रह गया था। वो तो काम वासना की बीमारी की हद तक सताई हुई औरत थी। ये बीमारी ही होती है, इसे निम्फोमैनिया कहते हैं। ऐसी औरत की यौन क्षुधा कभी शांत नहीं होती। ऐसी औरतों के बारे में सुना मैंने भी है साहब, लेकिन ऐसी कोई औरत मैंने कभी देखी नहीं थी। तुम्हारे साथ ऐसा वाक्य फिर कभी भी हुआ क्या? नहीं, दरअसल ऐसा पहली बार, ऐसा भी इसीलिए हुआ था क्योंकि उसका यार यहां नहीं पहुंच पाया था।
ये बात तुमने अभी भी नहीं बताई है कि तुम्हें ये कैसे मालूम है कि उसके भूरे बाल नकली थे। मैं तीन घंटे उसके साथ बिस्तर में कलाबाजियां खाता रहा था। उस दौरान एक बार उसका विग अपने स्थान से सरक गया था और मुझे नीचे से झांकते उसके काले असली बालों की झलक मिली थी। ओ, और क्या बीती थी उस औरत और तुम्हारे बीच? मेरा मतलब है अपने बारे में कोई बातचीत नहीं की थी उसने? अपने बारे में तो बातचीत नहीं की थी, लेकिन मेरी वहां तीन घंटों की मौजूदगी के दौरान वो खामोश भी नहीं रही थी। क्या कहती रही वो? सुने तो आप कान बंद कर लें। रख रखाव से तो इतनी सभ्य, शालीन और सलीके वाली औरत थी और उस वक्त ऐसी भाषा बोल रही थी कि पांच रुपए वाली धंधा करने वाली भी मात खा जाए। मेरे साथ लिपटी वो मेरी तारीफ में कुछ बोलती थी तो उसमें माँ बहन की गालियां पिरोई होती थी। बीच में जब कभी निढाल हो जाता था तो वो मेरा मजाक उड़ाने लगती थी और मेरी गैरत को ललकारने के लिए ऐसी गंदी भाषा बोलती थी कि सुनकर विश्वास नहीं होता था कि वो बातें किसी औरत के मुंह से निकल रही थी। अपने उस यार को जो उस रात वहां पहुंचा नहीं था, उसे तो उसने ऐसी चुनी चुनी गालियां दी कि रेड़े टांगे वाले सुन के शर्मा जाएं। हम्म, होटल के रजिस्टर में अपना पता भी तो लिखना होता है पैट्रन्स को। जी हाँ, मिसेस भटनागर हमेशा नेपियन हिल की सत्रह नंबर कोठी का पता लिखती थी। वो पता झूठा है, वहां कोई मिसेस भटनागर नहीं रहती। आपको कैसे मालूम? मालूम है, तुम मेरी बात सुनो। तुम्हारी निगाह में कोई और तरीका है जिससे इस कथित मिसेस भटनागर का पता मालूम किया जा सके? मेरी निगाह में क्या तरीका होगा भाई साहब? शायद कोई तरीका हो। तुम्हारा उस औरत से संपर्क रहा है, तुम उसके बेहद घनिष्ठ क्षणों के साथी रह चुके हो। शायद तुम्हारे जहन में कोई बात हो जो उस औरत का असली पता मालूम करने में सहायक सिद्ध हो सकती हो। वो खामोश रहा। देखो, सुनील उसे समझाने के उपक्रम में तनी कठोर स्वर में बोला, तुमने खुद कहा है कि वो औरत हफ्ते में दो तीन बार यहाँ तुम्हारे होटल में आती है। इसका मतलब है कि आजकल में वो यहाँ आती ही होगी। मैं सारी कहानी अगर जाकर पुलिस को सुना आया तो जानते हो क्या होगा? उस औरत के इंतजार में पुलिस यहाँ धरना देकर बैठ जाएगी और तुम्हारे होटल के दो नंबर के धंधे का पटरा हो जाएगा।
लेकिन ये तो बताइए कि उस औरत की पुलिस को क्यों तलाश है? क्या गुनाह किया है उसने? वैश्या तो वो हरगिज नहीं है, अलबत्ता आम की तरह मर्दों को चूसने का शौक जरूर है उसे। ये सब बातें तुम्हारी समझ में नहीं आएंगी, इसीलिए इन्हें छोड़ो और असली बात पर आओ। क्या आपको वाकई उस औरत की बहुत सख्त तलाश है? हाँ। ठीक है फिर, एकाएक राजकिरण निर्णयात्मक स्वर में बोला, सौ का पत्ता ढीला कीजिए, मैं अभी आपको उस औरत का पता बताता हूं। सुनील ने उलझनपूर्ण भाव से उसे घूर कर देखा। आप इतने बड़े अखबार के प्रतिनिधि हैं, राजकिरण पहले जैसे ही भाव से बोला, और उस औरत की तलाश में आप मरे जा रहे हैं, तो फिर एक सौ का पत्ता क्यों नहीं खर्च करते हैं आप? क्या तुम्हें उस औरत का पता मालूम है? न सिर्फ मालूम है, बल्कि मुझे इस बात की भी गारंटी है कि वो औरत इस वक्त उस पते पर मौजूद है। इससे ज्यादा और क्या चाहिए आपको? सुनील ने जेब से पचास का नोट निकालकर उसके सामने रख दिया। ये तो पचास का पत्ता है, राजकिरण बोला। प्यारेलाल, ऐसा एक पत्ता अभी तुम ले चुके हो, हो तो गया सौ का पत्ता। कहाँ हो गया? वो ऐसा पत्ता थोड़े ही था, वो तो रिजर्व बैंक के गवर्नर साहब का प्रशस्ति पत्र था मेरे पास। क्या कहने, हाथ के हाथ होशियार गए हो गए हो। सोहबत का असर है जनाब। सुनील ने काउंटर से पचास का नोट उठा लिया और उसके स्थान पर उसे सौ का नोट सौंपा। राजकिरण ने नोट को बड़े इत्मीनान से दोहरा करके अपने कोट की भीतरी जेब में रखा और फिर धीरे से बोला, वो यही है। क्या? सुनील चौंका। उसे क्लर्क से ऐसे उत्तर की आशा नहीं थी। क्या वो यहीं होटल में है इस वक्त? जी हाँ, हमेशा की तरह आधी रात के करीब यहां आई थी वो। थोड़ी देर बाद ही उसका बॉयफ्रेंड भी आ गया था। दोनों चौदह नंबर स्वीट में हैं। सवेरा होने से पहले वो कभी जाती नहीं, इसलिए जरूर अभी भी वहीं होगी। कुछ क्षण सुनील खामोश रहा। जिस औरत की उसे इतनी तलाश थी, उससे यूं एकाएक आमना सामना होने के ख्याल से ही वो बड़ा सस्पेंस महसूस कर रहा था। सुनो प्यारेलाल, एकाएक सुनील कठोर स्वर में बोला, मैं उसके स्वीट की तरफ जा रहा हूं। अगर मेरे वहां पहुंचने से पहले तुमने टेलीफोन पर उसे मेरे बारे में बताने की कोशिश की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।
मैं ऐसा नहीं करूंगा, राजकिरण बड़ी शराफत से बोला। गुड, अब बोलो चौदह नंबर स्वीट कहाँ है? सामने के कतार के एकदम सिरे वाला स्वीट नंबर चौदह है। सुनील एक चेतावनी भरी निगाह क्लर्क पर डालकर वहां से बाहर निकला। कंपाउंड पार करके वो सामने वाली कतार के कोने के दरवाजे के सामने पहुंचा। उसने कान लगाकर भीतर से कोई आहट सुनने की कोशिश की, लेकिन भीतर एकदम सन्नाटा था। उसने दरवाजे पर दस्तक दी, कोई उत्तर नहीं मिला। उसने एक बार फिर दस्तक दी, जवाब नदारत। उसने दरवाजे को धीरे से धक्का दिया। दरवाजा खुला था और भीतर की बत्ती जल रही थी। मिसेस भटनागर, उसने आवाज लगाई और उत्तर ना मिलने पर झिझकते हुए भीतर कदम रखा। कमरे में दाखिल होते ही सबसे पहले उसके नथुनों से इंटीमेट सेंट की तीखी गंध टकराई। फिर उसके साथ साथ कमरे में विस्की की गंध बसी होने का एहसास भी उसे हुआ। एक कदम और आगे बढ़ा और फिर ठिठक गया। पलंग पर एक आदमी की लाश पड़ी थी। उसकी कनपटी में तीन सुराग दिखाई दे रहे थे और उनसे निकलते खून में अभी वो चमक थी जो जाहिर करती थी कि वो पूरी तरह सूखा नहीं था। पलंग की सफेद चादरों पर खून बिखरा हुआ था। वहां खून से रंगी एक कम से कम चालीस साइज की ब्रेसियर पड़ी थी। नीचे फर्श पर एक जॉनी वॉकर की लगभग खाली बोतल लुढ़की हुई थी। एक और पड़ी एक कुर्सी पर एक मर्दाना सूट, कमीज, टाई वगैरह पड़ी थी। सुनील पलंग पर घेरा काटकर उसकी दूसरी तरफ पहुंचा और उसने लाश की सूरत पर निगाह डाली। हालांकि मरने वाले से वो केवल एक ही बार मिला था, लेकिन उसने उसे फौरन पहचान लिया था। वो मुगल बाग के शॉपिंग सेंटर का सिक्योरिटी ऑफिसर दिलीप दत्त था। सुनील सारे स्वीट में फिर गया। कथित मिसेस भटनागर उर्फ देवबाला कहीं नहीं थी। लाश की हालत बता रही थी कि मौत हुए पंद्रह मिनट से ज्यादा नहीं हुए थे। इसका मतलब था कि सुनील के वहां पहुंचने से एक या दो मिनट पहले ही वो औरत वहां से गई थी। वो बाथरूम में पहुंचा। वहां फर्श पर एक गीला तौलिया पड़ा था जिस पर खून में धब्बे दिखाई दे रहे थे। बाथरूम की हालत भी बता रही थी कि वहां थोड़ी ही देर पहले किसी ने शावर बाथ लिया था। जाहिर था कि खून के छींटे दिलीप दत्त के साथ हम बिस्तर औरत के शरीर पर भी पड़े थे और उन्हीं को साफ करने के लिए वहां से जाने से पहले उसने स्नान किया था।
सुनील ने तौलिया उठाकर उसका मुआयना किया। उसमें उसे कई स्याह काले जनाने बाल चिपके दिखाई दिए। बालों की लंबाई जाहिर कर रही थी कि वो सिर के बाल थे। सुनील एक बार फिर पलंग के पास पहुंचा। वहां एक तकिए पर उसे दो तीन निहायत लंबे भूरे बाल दिखाई दिए। उसने देखा उन बालों के सिरों पर जड़ें नहीं थी, निश्चय ही किसी विग से उतरे हुए बाल थे। अब सारी कहानी उसकी समझ में आ गई थी। सुनील हरनबी रोड पर पहुंचा। अभी पौ फटने में देर थी, लेकिन सड़क पर दूध वालों और अखबार वालों की आवाज ही शुरू हो गई थी और इक्की दुक्की लोकल बस वहां से गुजरती दिखाई देने लगी थी। तेईस नंबर इमारत तलाश करने में सुनील को कोई दिक्कत नहीं हुई। वो सीढ़ियों के रास्ते उसकी तीसरी मंजिल पर पहुंचा। उसने सात नंबर फ्लैट के दरवाजे पर दस्तक दी। कौन है? भीतर से एक स्त्री ने पूछा। सुनील, वो तनिक कुछ स्वर में बोला। कौन सुनील? सुनील से पूछा गया। प्रेस रिपोर्टर, मैं शनिवार शाम को पुलिस हेडक्वार्टर में इंस्पेक्टर प्रभुदयाल के कमरे में आपसे मिला था, कृष्णा जी। एक क्षण खामोशी रही। क्या काम है? फिर पूछा गया। दरवाजा खोलिए, बताता हूं, सुनील बोला। मैं यूं ही बाहर खड़ा चिल्लाता रहा तो सारे अड़ोसी पड़ोसी जाग जाएंगे। ठहरो। फिर खामोशी छा गई। सुनील बड़ी धैर्यपूर्ण मुद्रा बनाए खड़ा प्रतीक्षा करता रहा। थोड़ी देर बाद दरवाजा खुला और चौखट पर कृष्णा प्रकट हुई। उसने एक गले से टखनों तक आने वाले जोगी रंग का आकारहीन लबादा पहना हुआ था। उस आकारहीन लबादे में भी ये बात नहीं छुप रही थी कि उसकी छाती पर कतई कोई उभार नहीं था। उसने अपने बालों को एक जोगिए रंग के ही कपड़े में लपेटकर अपने सिर के पीछे खींचकर बांधा हुआ था। नमस्ते कृष्णा जी, सुनील दोनों हाथ जोड़ता हुआ मधुर स्वर में बोला। वो अपनी नाक की फुंगी पर टीका चश्मा ठीक करती हुई बड़े अनिश्चित भाव से मुस्कुराई और दरवाजे से एक और हट गई। सुनील भीतर दाखिल हुआ। कृष्णा ने उसके पीछे दरवाजा बंद कर दिया। तशरीफ रखिए, वो बोली। शुक्रिया, सुनील बोला और लकड़ी की एक कुर्सी पर बैठ गया। वहां एक कोने में एक तख्त पोश बिछा हुआ था। तख्त पोश पर एक जोगिए रंग की चादर बिछी हुई थी, जिस पर एक शेर की खाल बिछी हुई थी। तख्तपोश के सामने की दीवारों पर कई देवी देवताओं की तस्वीरें लगी हुई थी। कृष्णा सुनील के सामने तख्तपोश पर बैठ गई। उसने प्रश्न सूचक नेत्रों से सुनील की ओर देखा। बहुत सुबह सवेरे नहा लेती हैं आप, सुनील सहज स्वर में बोला। जी, वो सक पकाकर बोली। जी हाँ जी हाँ।
उसने सिर पर बंधे कपड़े से बाहर लटक आई अपने स्याह काले बालों की एक लट को वापस कपड़े में खोस लिया और बोली, पूजा पाठ करना होता है ना? जी हाँ, क्यों नहीं। सुनील एक क्षण ठिठका और बोला, आप हैरान तो हो रही होंगी कृष्णा जी कि इतनी सुबह सवेरे मैं यहाँ कैसे आ गया? कैसे आई? वो जबरन मुस्कुराती हुई बोली। उसकी नकली मुस्कुराहट उसके चेहरे पर उभरे उलझन के भावों को छुपा नहीं पा रही थी। लगता है आज आप खूब अच्छी तरह से नहीं नहाई। सुनील उसके सवाल की ओर ध्यान दिए बिना मुस्कुराता हुआ बोला, जी। वो फिर सकपकाई। आपके जिस्म से इंटीमेट सेंट की गंध अभी भी आ रही है। वो चौंकी, लेकिन फिर उसने अपने आप पर काबू पा लिया। वो भारी उलझनपूर्ण स्वर में बोली, इंटीमेट वो क्या होता है? इंटीमेट वो सेंट होता है जो आपको बहुत पसंद है और आपके नहा लेने के बावजूद भी जिसकी गंध आपके जिस्म से अभी पूरी तरह से नहीं गई है। मिस्टर सुनील, वो क्रोधित स्वर में बोली, आपको शर्म आनी चाहिए ऐसी कोई बात कहते हुए। मैं एक साध्वी हूं, कोई सांसारिक स्त्री नहीं हूं जो शरीर पर कोई खुशबू लगाऊंगी। आपकी जानकारी के लिए मैंने अभी भगवान के चरणों में धूप और अगरबत्ती जलाई है, जरूर उसी की खुशबू आप तक पहुंच रही है। हो सकता है, लेकिन स्कॉच विस्की की गंध भी क्या मेरी नाक तक भगवान के हुजूर में से ही आ रही है? क्या? पिछली रात होटल टूरिस्ट में आप लगता है कुछ ज्यादा ही पी गई। आपने जिस टूथपेस्ट से दांत साफ किए हैं उसकी आपके मुंह में बसी खुशबू स्कॉच की गंध को मुकम्मल तौर पर छुपा नहीं पा रही। मिस्टर सुनील, वो तमक कर बोली, क्या बक रहे हैं आप? क्या आप मेरे घर में मुझे अपमानित करने के लिए आए हैं? शांत शांत, आप जैसी साध्वी सन्यासिनी को गुस्सा करना शोभा नहीं देता। लेकिन आप ये क्या कह रहे हैं कि मैंने अभी कुछ भी नहीं कहा है, लेकिन कहना बहुत कुछ चाहता हूं। इजाजत हो तो कहूं। क्या कहना चाहते हैं आप? सबसे पहले तो मैं यही कहना चाहता हूं कि अब ये साध्वी वाला नाटक छोड़िए। आपकी पोल मेरे सामने खुल चुकी है। मैं आपकी हकीकत जान चुका हूं। कैसी पोल, कैसी हकीकत? वाह, उलझन और असमंजस के जो भाव आप इस वक्त अपने चेहरे पर लाई हैं वो हेमा मालिनी भी नहीं ला सकती। देखिए आप, आप देखिए देव बालाजी, देखिए और महसूस कीजिए कि मेरे सामने आपका अपना ये नाटक जारी रखना अब कितना बेमानी हो गया है। मैं देवबाला नहीं, कृष्णा हूं। एक ही बात है, देवबाला ही कृष्णा है। मैंने अखबार में देवबाला के बारे में पढ़ा है मिस्टर सुनील। वो अपने सपाट छाती पर एक निगाह डालकर आहत भाव से बोली, क्या मैं आपको देवबाला लगती हूं? अभी नहीं लगती हो, लेकिन अगर आपने अपना ये चोगा उतार दो तो लगने लगोगी। मिस्टर सुनील, मैं भी नौजवान हूं मैडम, और एक काम वासना से तड़पते हुए जिस्म का तलबगार भी। अपनी जो मेहरबानियां आप तरुण नांगिया, डॉक्टर आहूजा, दिलीप दत्त और उमेश सक्सेना जैसे लोगों पर बेसाख्ता लुटा चुकी हैं, उससे आप मुझे क्यों महरूम रखती हैं? जेरी के कॉटेज में जब मेरा हाथ आपके सीने पर पड़ा था तो आपने मुझसे एक सवाल किया था जिसका जवाब मैं उस वक्त नहीं दे पाया था। अगर वैसा ही एक मौका आप इस वक्त मुझे दें और वही सवाल मुझसे दोबारा पूछें तो मैं आपको बेहतर जवाब दे सकता हूं। इनायत फरमाइए ना मैडम। वो खामोश रही। लगता है, सुनील अपने स्थान से उठता हुआ बोला, ये काम मुझे खुद ही करना होगा। लगता है आपके दिल फरेब हुस्न को कपड़ों की कैद से आजाद भी मुझे ही करना होगा। सुनील ने अभी एक ही कदम आगे बढ़ाया था कि एकाएक कृष्णा कर्कश स्वर में बोली, खबरदार। सुनील ठिठका। उसने देखा कृष्णा के हाथ में एक रिवॉल्वर चमक रही थी। रिवॉल्वर शायद उसके लबादे की जेब में थी। बत्तीस कैलिबर की यही वो रिवॉल्वर है ना? सुनील बोला, जिससे आपने जेरी में तरुण नांगिया का, यॉट पर डॉक्टर आहूजा और होटल टूरिस्ट में दिलीप दत्त का खून किया था। वापस बैठो, वो कर्कश स्वर में बोली। सुनील वापस कुर्सी पर बैठ गया और बोला, शुक्र है आपने अपना पाखंड तो छोड़ा। आपकी ये कोड़े की फटकार जैसी करारी आवाज सुनने को तो मेरे कान तरस गए थे। आपकी वो साधु सन्यासिनी वाली दीनहीन और सेक्स रहित आवाज तो मुझे बहुत बोर कर रही थी। वो कई क्षण सुनील के चेहरे को यूं घूरती रही जैसे उस पर कुछ पढ़ने की कोशिश कर रही हो, और फिर बोली, कैसे जाना? क्या कैसे जाना? सुनील बोला, ये कि तुम्हें वो देव बाला हो जो हर जगह मौजूद पाई गई, लेकिन जिसकी हकीकत अव्वल तो कोई जानता नहीं था, और अगर जानता था तो जान से हाथ धो बैठता था।
हाँ, शक की बुनियाद तो कई थी मैडम, लेकिन तुम्हारे इस बहरूप ने मेरी आंखों पर ऐसा पर्दा चढ़ाया हुआ था कि मैं सब कुछ देखते हुए भी कुछ नहीं देख पा रहा था। ये मेरी कल्पना से भी परे था कि तुम्हारे जैसी लड़की के तुम्हारे जैसी लकड़ी के तख्ते जैसे सपाट जिस्म और मोम के पुतले जैसे विकृत से नक्शिक वाली औरत एकदम अपना ऐसा काया पलट कर सकती थी कि वो अप्सराओं को मात करने लगे। अब से कुछ घंटे पहले मैं एक आदमी के घर गया था। मैंने उसकी बीवी में अपनी आंखों के सामने ऐसा परिवर्तन होते देखा था कि एकाएक मेरे ज्ञान चक्षु खुल गए थे। वो औरत जब पहली बार मेरे सामने आई थी तो वो बोरे जैसा एक लबादा सा पहनी थी और उसने अपने बालों को इस कदर कसकर पीछे बांधा हुआ था कि उनका माथा खलवाट खोपड़ी जैसा लग रहा था और उसकी आंखें और भवें ऊपर को खींचकर विकृत हो गई थी। बाद में वही औरत जब साड़ी पहनकर और बाल खोलकर मेरे सामने आई तो ब्रेजियर और ब्लाउज मिलकर उसकी छातियों को बड़ी खूबसूरत बनावट दे रहे थे और वक्त शून्यत हो जाने भर से ही उसकी कमर पतली हो गई थी। बाल खोल देने से नया नक्श में खिंचाव खत्म हो गया था और खुले बालों के फ्रेम में वो लगभग खूबसूरत लगने लगी थी। तब उसी क्षण सारी कहानी मेरी समझ में आ गई। तुम्हारे इस साधवियों जैसे लिबास और तुम्हारे बात करने के दीनहीन ढंग के पीछे मुझे कुछ और ही दिखाई देने लगा। किसी ने तो मुझे बताया तुम भूरे बालों वाला विग लगाती हो, तो बात और भी साफ हो उठी। लेकिन इसका क्या हल था मेरे पास? वो अपने सपाट वक्ष को छूती हुई बोली, ये भी क्या मैं नकली लगाती थी? नहीं, तुम नकली को असली नहीं, असली को नकली बनाती थी। क्या मतलब? ये लबादा उतारो तो मतलब समझाऊं। वो स्थिर बैठी रही। तुमने जरूर अपने विशाल स्तनों को कसकर कपड़ा बांधकर दबाया हुआ है। इसके अलावा कोई और बात मुमकिन हो ही नहीं सकती। पुराने जमाने में जब विदेशी आतताइयों के जुल्मों की शिकार आम भारतीय जनता हुआ करती थी तो लोगों की विषयी निगाहों से अपनी औलाद को बचाए रखने के लिए समझदार माताएं अक्सर ऐसा ही किया करती थी। वो अपनी असाधारण रूप से जवान होती हुई लड़कियों की छातियों को यूं कपड़ा बांधकर दबा देती थी ताकि वो छोकरी जैसी लगे और किसी की मैली नियत का शिकार होने से बची रहे। तुम्हारे माँ बाप ने अंधविश्वासों की बलि पर तुम्हें चढ़ाकर तुम्हें साध्वी बनाया तो तुम पर झूम के आती जवानी का दमन उन्होंने भी शायद इसी प्रकार किया। कहो कि मैं गलत कह रहा हूं?
उसने सुनील की बात का जवाब मुंह से नहीं दिया। उसने अपने जोगिए रंग के लबादे की गले के पास बंधी डोरी खींची और उसका गिरेबान खोलकर उसे अपनी कमर से नीचे तक गिरा दिया। सुनील ने देखा उसकी छाती पर उसी रंग की लगभग छह इंच चौड़ी मोटी बंधी हुई थी, जिसकी वजह से उसके स्तन दबकर उसकी पसलियों के पिंजर के साथ जा लगे थे। उसने अपने पीछे हाथ ले जाकर वो पट्टी खोली तो बेहद सुडोल, बेहद उन्नत, बेहद कठोर उरोज गेंदों की तरह उछलकर सामने आ गए। अच्छे हैं ना? वो कुटिल स्वर में बोली। बहुत अच्छे हैं, सुनील बोला। ऐसा प्राइज विनिंग पेयर मैंने कभी नहीं देखा। अब कभी देखोगे भी नहीं। वो अपने रिवॉल्वर वाले हाथ को हल्का सा झटका देती हुई बोली, इसलिए जी भरकर देख लो। सिर्फ देखने से क्या हासिल होगा मुझे? मुझ पर शक की कोई और वजह? उसकी बात की ओर ध्यान दिए बिना उसने पूछा। एक बार तुम्हारे बहरूप की बात समझ में आने के बाद तो वजह ही वजह थी। मसलन कोई एक आध वजह तो बताओ। तो सुनो, तुम जानती ही हो कि जयललिता आयंगर नाम की एक बच्ची डकैती की छोटी से छोटी डिटेल की चश्मदीद गवाह थी। उसने बख्तरबंद गाड़ी पर चढ़े जोकर को नोट लुटाते देखा था, लेकिन भीतर सोलह लाख रुपए के नोट वहां से ले जाते नहीं देखा था। किसी ने भी इतनी बड़ी रकम वहां से ले जाई जाती नहीं देखी थी, लेकिन फिर भी रकम वहां से गायब हुई थी। ऐसा क्यों कर हुआ? तुम बताओ। ऐसा तुमने किया। तुम्हारे सिवाय ये करतब और कोई कर ही नहीं सकता था। नोट गायब करने का साधन सिर्फ तुम्हारे पास था। कृष्णा, वो बख्तरबंद गाड़ी में रखवाई ही नहीं गई थी, इसलिए उसे वहां से निकाला जाता किसी ने नहीं देखा था। तुमने बख्तरबंद गाड़ी में केवल पचास हजार के वही नोट रखवाए जो कि पब्लिक में लुटाए गए थे। बाकी के नोट तुमने पहले ही गायब कर दिए थे। मैडम, इस बात की वजह से मैं शुरू से ही तुम पर शक करता, लेकिन मैं तुम्हारे साध्वी के लिबास से धोखा खा गया। और और तुम जानती ही हो कि ऐसा ही हुआ था। आगे बढ़ो। यानी कि मानती हो? कहा ना आगे बढ़ो। इसी तरह एंड डकैती के समय मैरीगो राउंड के लकड़ी के घोड़े के पेट में लाख रुपए के नोट छुपाना मुमकिन नहीं था। ये काम बिना किसी की निगाह में आए न फ्रेडरिको कर सकता था न कोई और।
लेकिन नोट घोड़े में से ही निकले थे। हाँ, यही बात यह साबित करती है कि वो डकैती से पहले, यानी कि शुक्रवार की रात को वहां छुपाए गए थे। शनिवार दिन में पड़ी डकैती में लूटे नोट शुक्रवार को अगर किसी के हाथ पड़ सकते थे तो वो तुम थी। तरुण नांगिया तुम्हारा सहयोगी था और कार्निवल का कर्मचारी था। वहां रात को भी उसकी मौजूदगी पर कोई उंगली नहीं उठा सकता था। तुम्ही ने लाख रुपए के नोट घोड़े में छुपाने के लिए शुक्रवार को ही उसे दे दिए थे ताकि फ्रेडरिको का पुलंदा बंधने का सामान हो सकता। गुड। बख्तरबंद गाड़ी के दरवाजे की डुप्लीकेट चाबी डकैतों के पास उपलब्ध होना भी तुम्हारी ही करतूत की तरफ इशारा है। तुमने खुद कहा था कि बख्तरबंद गाड़ी जब बैंक के हेड ऑफिस में ला खड़ी की जाती थी तो उसकी चाबी तुम्हें सौंपी जाती थी। उसकी डुप्लीकेट चाबी बनवाने की सुविधा और साधन भी तुम्हें ही उपलब्ध थे। ऐसा दोनों गार्डों में से कोई भी कर सकता था। तब भी बात वहीं की वहीं रहती है। उमेश सक्सेना भी तो आखिर तुम्हारे हाथ की कठपुतली था। चाबी की डुप्लीकेट उसने तैयार करवाई या तुमने, बात एक ही थी। समझदार आदमी हो, वो प्रशंसात्मक स्वर में बोली। शुक्रिया, सुनील भी नकली अदब से सिर नवाकर बोला। अब मैं डकैती की उस घटना पर आता हूं जो एक तरह से सारे सिलसिले की रीढ़ की हड्डी थी। कौन सी घटना? उमेश को जहर दिए जाने की घटना। उमेश के पेट में जहर पहुंचे बिना डकैती की योजना कामयाब नहीं हो सकती थी। उमेश जहर की वजह से तड़पा। इसी कारण उसका भाई रमेश, जिसे कि गाड़ी के भीतर मौजूद रहना चाहिए था, वहां से बाहर निकला और उमेश के ही खातिर पंप लेने के लिए गाड़ी का ड्राइवर मोहर सिंह घटनास्थल से चलता कर दिया गया। डकैती की कामयाबी के लिए बख्तरबंद गाड़ी का लावारिस हो जाना जरूरी था और ऐसा होने के लिए उमेश के पेट में जहर पहुंचना जरूरी था। अब हालात पुकार कर कह रहे हैं कि उमेश को जहर अगर कोई दे सकता था तो वो मारिया थी, लेकिन मारिया ने उमेश को जहर नहीं दिया था। क्या सबूत है? इस बात के लिए अब किसी सबूत की जरूरत नहीं, क्योंकि तुम्हें हकीकत मालूम है। लेकिन फिर भी मारिया ने ऐसा नहीं किया था। ये इस बात से भी साबित होता है कि मारिया उमेश को जूस में जहर तो दे सकती थी, लेकिन वो उसे जूस पीने के लिए मजबूर नहीं कर सकती थी। अगर डकैती की योजना फ्रेडरिको की होती तो वो तो तभी धराशायी हो जाती अगर उमेश जूस पीने मारिया के स्टॉल पर नहीं आता। हम्म, आगे बढ़ो। मारिया ने उमेश को जहर नहीं दिया था, लेकिन मारिया के अलावा कोई और उमेश को जहर देने की स्थिति में नहीं था। लेकिन फिर भी उमेश के पेट में जहर पहुंचा कैसे? तुम बताओ।
ऐसा एक ही तरीके से हो सकता था, और वो तरीका ये था कि उमेश ने जहर खुद खाया था। क्यों? क्योंकि तुम्हारी डकैती की योजना में वो भी शामिल था। उसके पेट में जहर पहुंचने का क्या राज था, ये तुमने उसे अच्छी तरह समझा दिया हुआ था। तुम ये कहना चाहते हो कि वो मेरे कहने पर जहर खाकर आत्महत्या करने को तैयार हो गया? नहीं, अगर उसे मालूम होता कि जहर खाकर वो मर जाएगा तो जहर वो हरगिज नहीं खाता। तुमने उसे यही कहा था कि उस जहर से केवल इतना होगा कि उसके पेट में भयंकर दर्द उठेगा और वो जरा सांस लेने में कठिनाई महसूस करेगा। उसकी वो तकलीफ लंबी नहीं चले, इसके लिए तुमने अपने दूसरे सहयोगी डॉक्टर आहूजा का इंतजाम किया था। उसने घटनास्थल पर एक मुनासिब वक्त पर पहुंचकर जहां स्टमक पंप लाने की खातिर मोहर सिंह को घटनास्थल से चलता कर देना था, वहां उमेश को जहर की काट का इंजेक्शन भी देना था। उसने ऐसा इंजेक्शन दिया भी, लेकिन उमेश ठीक नहीं हुआ। इससे साफ जाहिर होता है कि उमेश डॉक्टर आहूजा की उम्मीद से ज्यादा जहर खा गया था और इंजेक्शन दिए जाने से पहले ही उमेश की हालत काबू से बाहर हो चुकी थी। ऐसा क्यों कर हुआ मैडम? ये इत्तेफाक था या तुमने जानबूझकर ऐसी स्थिति पैदा की थी कि उमेश ज्यादा जहर खा जाए और जान से हाथ धो बैठे? वो बड़े जहर से बुझे ढंग से हंसी। यानी कि तुमने जानबूझकर ऐसा किया था? उसने उत्तर नहीं दिया। ये तो बता दो कि जहर खाया कैसे था उमेश ने? एक कैप्सूल की सूरत में मैंने उसे एक कैप्सूल दिया था जो कि उसने अपने मुंह में रखना था और मारिया से हासिल हुए जो उसके साथ उसे निकल जाना था। इस संदर्भ में एक बड़ी मजेदार बात यह भी है कि ये बात भी मुझे तुम्ही ने सुनाई थी कि उमेश के जहर से केवल तबीयत खराब होनी ही अपेक्षित थी, उसका मर जाना नहीं। और ये कि डॉक्टर आहूजा ने उसे जो इंजेक्शन दिया था वो उस जहर का तोड़ था जो उमेश ने खाया था। ये भी तुम्ही ने मुझे सुझाया था कि डकैती के साथ उमेश का संबंध होना जरूरी था, क्योंकि इसके बिना उमेश को जूस पीने के लिए मारिया के स्टॉल पर जाने की गारंटी नहीं हो सकती थी। और मैं पहले ही कह चुका हूं कि उमेश अगर वहां नहीं जाता तो डकैती की योजना की वहीं टांग टूट जाती। वो चुप रही। डकैती में जिस ढंग से फ्रेडरिको और मारिया को लपेटा गया है, सुनील आगे बढ़ा, उससे साफ जाहिर होता है।
कि डकैती की योजना खूब सोच समझकर पहले से ही तैयार करके रखी हुई थी। फ्रेडरिको का कार्निवल जब लिंक रोड पर तुम्हारे बैंक के हेड ऑफिस के बगल में लगा हुआ था, तब उमेश ने मारिया को छेड़ा था और उसके गाल पर चिकोटी काटी थी। ये सब उसने तुम्हारी पूर्व निर्धारित योजना के अनुसार जानबूझकर किया था, ताकि बाद में जब उसे जहर दिए जाने की घटना हो तो लोग सहज ही मान ले कि जहर मारिया ने दिया होगा। इसी बात को बल देने के लिए शनिवार शनिवार को भी उसने फ्रेडरिको को जलील किया और उसे सुनाकर मारिया के बारे में बुरी भली बातें कही। तरुण नांगिया को भी तुमने अपनी योजना के ही अंतर्गत फ्रेडरिको पर थोपा था। शनिवार को जोकर की पोशाक पहनकर जोकर तरुण नांगिया ने बनना था, लेकिन वो ऐन मौके पर गायब हो गया था, इसलिए फ्रेडरिको को खुद जोकर बनना पड़ा था। फ्रेडरिको डकैती के समय अगर जोकर की पोशाक में नहीं होता तो जोकरों द्वारा डाली गई डकैती का शक उस पर कैसे होता? लेकिन अगर तरुण नांगिया की गैर हाजिरी के बावजूद वो जोकर की पोशाक ना पहनता तो हम उसका क्या कर लेते? कृष्णा ने पूछा। तुम्हारे पास उसका भी इंतजाम था। तब शॉपिंग सेंटर का सिक्योरिटी ऑफिसर दिलीप दत्त फ्रेडरिको के पास पहुंचता और उसे कहता कि शॉपिंग सेंटर के साथ उसके कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक बच्चों के मनोरंजन के लिए वहां एक जोकर का होना जरूरी था। तब वो फ्रेडरिको को जोकर की पोशाक पहनने पर मजबूर कर देता। आखिर था तो वो भी तुम्हारे आशिकों की ब्रिगेड का ही एक प्यादा। इस केस के बारे में तुमने जयललिता आयंगर नाम की बच्ची से बहुत कुछ जाना है, कृष्णा बोली। और जयललिता के बारे में तुम्हें दिलीप दत्त ने बताया था। अगर दिलीप दत्त मेरा प्यादा था तो उसने ऐसी बेवकूफी क्यों की? वो कोई बेवकूफी नहीं थी। वो जानता था कि उसकी अखबार में छपी तस्वीर दिखाकर पास पड़ोस से पूछताछ करने पर जयललिता के बारे में मुझे वैसे भी मालूम हो सकता था। और फिर उसने ये सोचा होगा कि इतनी छोटी बच्ची मुझे क्या बता सकती थी। बहुत समझदार आदमी हो तुम सुनील। मैं तुम्हारी सूझबूझ और तर्क शक्ति की पहले ही तारीफ कर चुकी हूं। तुमने झेरी के कॉटेज को आग क्यों लगाई थी? सुनील ने पूछा। दरअसल वहां आग लगाने का इंतजाम तो मैंने इसीलिए किया था कि तरुण नांगिया के कत्ल के बाद उसकी लाश वहीं जल खप जाती। पुलिस को तरुण नांगिया की तलाश थी, इसलिए अच्छा था कि इस प्रकार उनकी तलाश का कोई नतीजा निकल पाना असंभव हो जाता। तुमने एकाएक वहां पहुंचकर तरुण नांगिया के कत्ल की मेरी मूल योजना में व्यवधान डाल दिया।
तरुण नांगिया का कत्ल तो मैंने फिर भी किया, लेकिन उसकी लाश जलाकर उसकी हकीकत छुपाने का इंतजाम मैं नहीं कर पाई। मुझे कॉटेज से एकाएक भागना पड़ा था, इसलिए हो सकता था कि पीछे ऐसा कुछ रह गया होता जो मेरी पोल खोल देता। अपनी आइडेंटिटी छुपाए रखने के लिए मैंने कॉटेज को आग लगा देना ही मुनासिब समझा था। बेहतर तुम भी जल मरते तो एक पंथ दो काज वाली बात हो जाती और फिर ये नौबत नहीं आती जो इस वक्त आई हुई है। क्या तुम्हें इस बात का अफसोस है कि मैं जिंदा बच गया? बहुत ज्यादा, लेकिन कोई बात नहीं, वो गलती मैं अब सुधार लूंगी। वो जलपरी नामक यॉट किसका था? डॉक्टर आहूजा का नहीं था, यॉट किराए का था और उसका बहुत तगड़ा किराया भी देवबाला भरती थी। और वो दोनों कारें फिएट देवबाला की है और एम्बेसडर मिसेस एम के भटनागर की है। उन्हें तुम खड़ी कहां करती थी? नीचे हर्नबी रोड पर, अपनी इमारत के सामने? नहीं, शंकर रोड पर मैंने एक गैरेज किराए पर लिया हुआ है, वहां। क्या इस वक्त वो दोनों कारें वहीं हैं? हाँ। तुमने अपने पुरुष मित्रों से कभी कोई पैसा हासिल नहीं किया क्या? क्यों करती? मैं क्या कोई वैश्या हूं जो अपने जिस्म की कीमत वसूल करती? कोई कॉल गर्ल हूं जो अपनी सेवाओं की उजरत मांगती? तुम्हारी योजना की एक बहुत कमजोर कड़ी ये भी रही है कि तुमने फ्रेडरिको के जोकर के मेकअप की ये विशिष्टता नोट नहीं की कि वो रोता हुआ जोकर बनता था। तुम्हारे साथियों ने भी अपने चेहरे रोते हुए जोकर जैसे बनाए होते तो जयललिता अपने आंसू वाले जोकर अंकल में और खराब जोकरों में फर्क महसूस नहीं कर पाती। हाँ, उसने स्वीकार किया, यहां हम जरूर चूक गए। सुनील एक क्षण विचारपूर्ण मुद्रा बनाए खामोश बैठा रहा और फिर बोला, शुक्रवार को मैं फ्रेडरिको का इंटरव्यू लेने जाने वाला था। इस बात की खबर जरूर तुम्हें तरुण नांगिया से ली होगी। तभी तुमने अपने दो चमचे मुझ पर हाथ डालने के लिए भेज दिए। उन्होंने मुझे जोरों के लिए एक बेमानी संदेश दिया और भाग गए। ऐसा तुमने जाहिर है कि केस को उलझाने के लिए और इस बात पर बल देने के लिए कराया था कि फ्रेडरिको बख्तरबंद गाड़ी लूटने की फिराक में था और कोई और पार्टी उसे ऐसा ना करने की चेतावनी दे रही थी। इस प्रकार डकैती को पुलिस या तो फ्रेडरिको का काम समझती, जैसा कि उसने समझा, और या वो उसे फ्रेडरिको को मेरे माध्यम से धमकाने की कोशिश करने वाली उस पार्टी का काम समझती जिसका वास्तव में कोई अस्तित्व ही नहीं था। करेक्ट। जैसे जिन साहिबान ने मुझ पर आक्रमण किया था वो थे कौन? दिलीप दत्त और तरुण नांगिया। दिलीप दत्त तुम्हारे चक्कर में कैसे पड़ गया?
जैसे बाकी दुनिया पड़ गई। उमेश को तो तुमने एक तरह से अपनी डकैती की योजना पर बलि चढ़ाया था। फिर भी शनिवार को पुलिस हेडक्वार्टर में उसकी मौत का जिक्र आने पर तुम जार जार रोई थी। क्या वो सिर्फ ड्रामा था या उस रोने की कोई और वजह थी? ड्रामा भी था और वजह भी थी। आखिर उमेश मेरा पहला प्यार था। औरत अपने पहले प्यार को कभी नहीं भूलती। उमेश वो पहला शख्स था जिससे मैंने जिंदगी में पहली बार रति सुख प्राप्त किया था, जिसने विषय वासना की दुनिया के वो दरवाजे खोले थे जो मेरे खानदान की एक बेहुदी प्रथा की वजह से मेरे लिए हमेशा के लिए बंद कर दिए गए थे। उमेश वो शख्स था जिसने कृष्णा को देवबाला बताया था, एक देवदासी को विष कन्या बताया था। मुझे उसकी मौत का दिली अफसोस हुआ था, लेकिन मेरी जिंदगी के लिए उसकी मौत जरूरी थी। ये चश्मा, सुनील ने उसकी नाक की फुंगी पर तार के फ्रेम वाले चश्मे की ओर इशारा किया, जो तुम लगाती हो ये प्लेन शीशों का है। उसने नाक से चश्मा उतारकर तख्तपोश पर एक और फेंक दिया, जो कृष्णा के ढीले ढाले बहरूप को और भी अच्छी तरह से उजागर करता है। तुम कृष्णा से देवबाला कैसे बन गई? अभी बताती हूं, अभी बताती हूं। वो तख्तपोश से उठ खड़ी हुई। उसके उठने से उसकी कमर तक आया लबादा उसके कूल्हों से भी नीचे सरक गया और उसकी टांगों पर से होता हुआ उसके टखनों के गिर्द जा गिरा। वो उसमें से अलग हट गई। उसने अपने बालों में बंधा कपड़ा भी निकाल फेंका। अब वो एकदम नग्न अवस्था में सुनील के सामने खड़ी थी, लेकिन रिवॉल्वर अभी भी उसके हाथ में थी। यूं ही बैठे रहना, वो चेतावनी भरे स्वर में बोली, हिले तो गोली मार दूंगी। सुनील खामोश रहा। वो बगल के कमरे में चली गई। उसने दोनों कमरों के बीच का दरवाजा बंद नहीं किया ताकि कुर्सी पर बैठा सुनील उसे दिखाई देता रहे। उसने कमरे में जाकर लंबे भूरे चमकदार बालों का एक विग निकाला और उसे अपने सिर पर पहन लिया। तुरंत उसके काले रूखे बाल छिप गए और उनके स्थान पर सावन भादों की घटाओं जैसे लहराते बल खाते बाल उसकी छातियों और कंधों पर छितरा गए। फिर उसने बड़े सलीके से अपने गालों पर पाउडर की हल्की सी परत चढ़ाई, हल्की गुलाबी लिपस्टिक लगाई, आईब्रो पेंसिल से आंखों की नौ खलक सुधारी, भावों को व्यवस्थित किया और फिर आंखों पर लंबी लंबी नकली पलकें लगा ली। फिर उसने उरोजों को एक बड़े बड़े कपों वाली अंगिया में बांधा, ऊपर से बित्ते भर का ब्लाउज पहना।
फिर उसने नाभि से बहुत नीचे करके पेटीकोट बांधा और एक सिल्क की निहायत खूबसूरत साड़ी पहनी। अंत में उसने पैरों में ऊंची एड़ी की सैंडल पहन ली। उस सारे सिलसिले के दौरान एक क्षण के लिए भी उसका ध्यान सुनील की तरफ से या हर क्षण अपनी पहुंच में मौजूद रिवॉल्वर की तरफ से नहीं हटा था। फिर रिवॉल्वर उसने उठाकर हाथ में ले ली और एक बड़ी मदमाती चाल चलती हुई वो बाहर कमरे में आकर सुनील के सामने आ खड़ी हुई। वो बड़े चित्ताकर्षक ढंग से मुस्कुराई। उसने एक फैशन मॉडल की तरह अपने जिस्म में कई जगह खम पैदा करके एक दिलकश पोज बनाया और धीरे से बोली, कैसी लग रही हूं? बहुत खूबसूरत, सुनील के मुंह से निकला। बहुत दिलकश, तौबा शिकन, देवताओं के ईमान खराब कर देने वाली अप्सरा, किसी की तपस्या का फल, किसी की मन्नतों का नतीजा। हाँ, वो फिर उसके सामने बैठ गई और उदास स्वर में बोली, लेकिन अभिशप्त, बेहुदा रस्मों रिवाजों की बेड़ियों से जकड़ी हुई, स्त्री होते हुए भी स्त्री के अधिकारों अधिकारों से नकराई हुई, अपने भीतर धधकते ज्वालामुखी को छिपाए रखने के लिए मजबूर विष कन्या, वर्जित फल। सुनील खामोश रहा। मैं कृष्णा नाम की एक बंदगी की, एक चलती फिरती लाश की काउंटर ईगो हूं। मैं डॉक्टर जैकिल का मिस्टर हाइड हूं। मैं वो हूं जो होने को कृष्णा को अधिकार नहीं। मेरे बुजुर्गों ने मेरी छातियों के कपड़े से भींच कर समझ लिया कि मुझ पर झूम कर आती जवानी को उन्होंने फुल स्टॉप लगा दिया था। मुझे बालों को खींचकर पीछे बांधना सिखाकर उन्होंने मान लिया कि मेरी खूबसूरती पर अंकुश लग गया। मुझे साध्वियों जैसे वस्त्र पहनाकर उन्होंने तसल्ली कर ली कि मैं साध्वी हो गई। मुझे श्रृंगार की वस्तुओं को मिथ्या और सांसारिक बताकर उन्होंने सोच लिया कि मुझे उनकी बातों पर विश्वास हो गया। लेकिन क्या मैं वैसी बन गई जैसी बनी वो मुझे देखना चाहते थे? मैं नहीं बन सकी। पच्चीस साल तक मेरे भीतर स्त्री सुलभ महत्वाकांक्षा का ज्वालामुखी धधकता रहा, जो जब एकाएक फटा तो उसका लावा मुझ पर जबरन थोपी गई तमाम मान्यताओं का, तमाम पाबंदियों का जिगर काट गया। देवबाला देवदासी नहीं बनी रह सकी, वो विष कन्या बन गई। वो एक क्षण ठिठकी और फिर बोली, मिस्टर सुनील, मेरे नौ भाई बहन थे। मैं अपनी माँ की पांचवी औलाद थी, जो उस नामुराद मुहूर्त में पैदा हुई थी, जिसमें पैदा हुई औलाद को हमारे यहाँ साध्वी बनाया जाता था।
मेरी माँ ने मुझे तो पैदा होते ही संसारिक सुखों से विमुख हो जाने का फतवा सुना दिया, लेकिन खुद मेरे बाद भी उसने चार बच्चे और पैदा किए और शायद अभी और पैदा करती। नौवीं औलाद पैदा हो जाने के बाद अगर उसकी कोख में कोई विकार पैदा नहीं हो गया होता। मेरी माँ वासना की ऐसी दीवानी औरत थी कि रति सुख से उसका मन कभी भरता नहीं था। मैं जो संन्यासी बनाई जा रही थी, बचपन में अपनी माँ के बगल के कमरे में लेटी सारी सारी रात अपने बाप के पलंग पर मौजूद अपनी माँ की रति क्रियाओं के दौरान उत्पन्न होने वाली आहें कराहें और हाय हाय सुना करती थी। भाग्य की कैसी विडंबना थी कि स्त्रीत्व के जिस सुख से मेरे बुजुर्ग मुझे वंचित रखना चाहते थे, उसकी जानकारी मुझे साधारण लड़कियों के पहले हो गई थी। जिन बातों को मेरे लिए वर्जित बताया गया, उन्हीं की हसरत मेरे दिल से निकलती ही नहीं थी। जिन बातों की मुझ पर पाबंदी थी, उनके बारे में सोचते सोचते मैं सारी रात आंखों में गुजार दिया करती थी। मिस्टर सुनील, अपने खानदान की ऐसी बेहुदी ढकियानुसी रस्म के मुताबिक मेरे घर वालों ने मुझे देवदासी बनाना तो जरूरी समझा, लेकिन जिस वातावरण में मन वचन कर्म से निर्मल हो, वो वातावरण मेरे आसपास पैदा करना उन्होंने कभी जरूरी नहीं समझा। क्या उन्हें नहीं चाहिए था कि जिस सांचे में वो मेरे शरीर को ढालना चाहते थे, उनमें वो मेरे शरीर मस्तिष्क को भी ढालते? लेकिन मेरी खातिर अपने पर पाबंदी लगाना किसी को कहाँ गवारा था। लेकिन तुमने कहा था, सुनील ने कहा, कि तुम बीए पास हो। क्या शिक्षा ने भी तुम्हारे मन में उन बेहुदी मान्यताओं के खिलाफ इंकलाब का जज्बा पैदा नहीं किया? बहुत किया, लेकिन उससे हासिल कुछ नहीं हुआ। मेरे बदलते तेवर एक बार मेरी दादी को दिखाई दिए थे तो उसने मुझे कहा था कि अगर मैंने अपने जोगीय चोले का त्याग करके गृहस्थी में कदम रखने की कोशिश की तो मेरे परिवार पर भीषण विपत्ति टूट पड़ेगी। उन्हीं दिनों मेरा एक भाई चेचक से मर गया। फौरन मुझे उसकी मौत के लिए जिम्मेदार ठहरा दिया गया। मुझे डराया गया कि मेरे ख्यालात में जरा सी तब्दीली भर से परिवार को सजा के तौर पर घर में एक मौत हो गई थी। अगर मैंने परिवार की परंपरा को तोड़ा तो निश्चय ही परिवार का सर्वनाश हो जाएगा। मैं डर गई। मुझे उन लोगों की बातों पर विश्वास हो गया। मैं सच ही अपने आप को अपने भाई की मौत के लिए जिम्मेदार ठहराने लगी। अपने परिवार की हित की चिंता मुझे मजबूर किए जा रही थी कि मैं वैसे ही रहूं जैसी वो लोग मुझे रखना चाहते थे। मैं झुके कंधों वाली, मोम जैसे बेहिस चेहरे, भोहें, रूखे बालों वाली, रूखा खाने और मोटा पहनने वाली बनी रही, कृष्णा बनी रही।
नौकरी की नौबत कैसे आई? सुनील ने मंत्रमुग्ध स्वर में पूछा। वैसे ही जैसे शिक्षा की नौबत आई, मैंने जिद की कि जब मेरी शिक्षा पर ऐतराज नहीं किया गया था तो मेरी नौकरी पर ऐतराज किस लिए? जब मैं भगवे वस्त्रों में पहले स्कूल और फिर कॉलेज भेजी जा सकती थी तो दफ्तर क्यों नहीं जा सकती थी? अपनी सारी जिंदगी में नौकरी ही एक बात थी जिसके लिए मैं अपने घर वालों को दबा सकी थी। नेशनल बैंक का एक उच्चाधिकारी हमारे ही धर्म का अनुयायी था। उसने मेरे माँ बाप को ये आश्वासन देकर मुझे बैंक में नौकर रख लिया कि वो खुद मेरी देखभाल करेगा। बाद में यही नौकरी मजबूरी का दर्जा हासिल कर बैठी। कैसे? मेरे माँ बाप और सात भाई बहन एक बस में तीर्थ यात्रा के लिए जा रहे थे कि बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई और वो सभी मारे गए। हमारे लंबे चौड़े परिवार में मैं रह गई और मेरी दादी रह गई और वो नौकरी हम दोनों के भरण पोषण का जरिया बन गई। परिवार के इतने सदस्यों की सामूहिक मौत के लिए मेरी दादी ने सरासर मुझे दोषी ठहराया। उसने मुझ पर इल्जाम लगाया कि मेरे मन में पाप आ रहा था और अगर मैंने अपना मन निर्मल नहीं किया तो अभी और भी सर्वनाश हो सकता था। अब और क्या सर्वनाश हो सकता था? मुझे सजा मिल सकती थी। मैं जीते जी जहन्नुम की आग में झुलस सकती थी। मैं किसी व्याधि से ग्रस्त हो सकती थी कि मैं मौत की कामना करती, लेकिन मुझे मौत नहीं आती। परिवार की 400 साल से चली आ रही परंपरा को तोड़ने का ख्याल भी करने से मुझे ऐसी सजा मिल सकती थी कि मैं जीते जी मुर्दों से बदतर हो सकती थी। अपनी दादी के उस प्रचार से कम से कम वक्ती तौर पर मैं डर गई, वरना सोचा मैंने भी यही था कि अब और क्या सर्वनाश हो सकता था। मैं साध्वी बनी रही। मेरी दादी मेरे से कई तरह के नए नए जप तप करवाती रही। मुझे संयम के कई और कठिन इम्तिहानों से दो चार होने के लिए मजबूर करती रही। प्रयत्न में मैं मशीन की तरह सब कुछ करती रही, लेकिन मेरे भीतर का ज्वालामुखी और धधकता गया और धधकता गया। फिर दो बातें एक साथ हुई। क्या? एक दिन मेरे धीरज का बांध टूट गया। मैंने एक रोज मन ही मन फैसला किया कि जो नरक मैं इस वक्त भुगत रही थी, उससे बड़ा नरक और कौन सा हो सकता था। अभी ही मैं कौन से सुखों के हिंडोले में झूला झूल रही थी। मैंने मन में बगावत का फैसला कर लिया। मैंने फैसला किया कि जो अंजाम होगा मैं भुगत लूंगी, लेकिन अब मैं इस लिबास की कैद में और गिरफ्तार नहीं रहूंगी। जिस रोज मेरे मन में ये इंकलाबी ख्याल आया, उस रोज जन्माष्टमी थी और वो छुट्टी का दिन था। रात को समीप के मंदिर में भक्ति कीर्तन का आधी रात तक चलने वाला प्रोग्राम था।
जिसमें मेरी दादी मुझे अपने साथ लेकर गई थी। उस रोज दिन में मुझे बुखार था, लेकिन दादी मुझे फिर भी जबरदस्ती साथ ले गई थी। रात दस बजे के करीब मेरा बुखार इतना तेज हो गया कि मुझे मंदिर में बैठा रह पाना असंभव दिखाई देने लगा। मेरी दादी उस समय खड़तालें बजा बजा कर कीर्तन कर रही थी और कृष्ण जन्म की घड़ी से पहले वहां से उठने के कतई मूड में नहीं थी। दादी ने अपनी एक परिचित महिला के लड़के को, जो कि वहीं मंदिर में मौजूद था, उसे कहा कि वो मुझे घर छोड़ आए। लड़का रिक्शा पर बिठाकर मुझे यहाँ घर ले आया। वो लड़का उमेश सक्सेना था। एक बड़ी बदमजा जिम्मेदारी की तरह वो मुझे यहाँ लाया था। मैं बुखार में इतनी निढाल हुई थी कि उसके सहारे के बिना मैं सीढ़ियां नहीं चढ़ सकी। वो यहाँ तक मुझे साथ लाया और उसने मुझे मेरे बिस्तर पर लिटा दिया। उसी ने मेरे पैरों में से चप्पलें उतारी और सिर पर बंधा जोगिया वस्त्र खोला। तब मैं एक बड़ा भारी सा पूरी बाहों का स्वेटर पहने थी, जिसे पहनकर सोना बड़ा असुविधाजनक काम था। खुद मुझमें वो स्वेटर उतारने की हिम्मत नहीं थी। उसी ने स्वेटर उतारने में भी मेरी मदद की। जब वो स्वेटर उतार रहा था तो वो मेरी बगलों में कहीं अटक गया। फिर उसे उतारने के उपक्रम में जो खींचातानी हुई, उसमें मेरी छाती पर बंधा कपड़ा खुल गया। मैं बहुत मोटी कमीज पहने हुए थी। उसके बावजूद भी मेरे स्तनों की बनावट एकदम नुमाया बिना हुए नहीं रह सकी। उमेश के छक्के छूट गए। उसकी निगाह में जैसे जादू हो गया। उसे जैसे अपनी आंखों पर विश्वास नहीं हुआ। वो तो मुझे सीधी सपाट पत्थर की शिला समझ रहा था और मैं अप्सराओं जैसी यौवनवती स्त्री निकल आई। अपने उस सस्पेंस के आलम में एकाएक उसने मुझे अपने आलिंगन में ले लिया। उसका स्पर्श मुझे महसूस करने की देर थी कि मेरे बुखार से पहले ही तपते तन बदन में आग लग गई। मैं अपना आपा भूल गई। मैं पागल हो गई। मैं सुध बुध भूल कर उसके साथ लिपट गई। फिर फिर क्या हुआ? फिर क्या होना था? फिर वो ज्वालामुखी फट पड़ा जो 25 साल से मेरे भीतर धधक रहा था। मैं ब्रह्मचारिणी से दुराचारिणी बन गई। मैं कृष्णा से देवबाला बन गई। सुनील खामोश रहा। उस रात कोई पौने एक बजे मेरी दादी घर लौटी थी। वो आगे बढ़ी। तब मैं दीन दुनिया से बेखबर, तृप्ति और इत्मीनान की ऐसी नींद सोई हुई थी जैसे मुझे अपनी जिंदगी में याद नहीं कि कभी आई हो। मुझे अपना जिस्म फूलों सा हल्का लग रहा था और बुखार तो पता नहीं कहाँ गायब हो गया था। मेरी दादी के ख्याल से यूं इतनी जल्दी मेरा बुखार उतर जाना भगवान के उस प्रसाद का चमत्कार था जो उसने मंदिर से घर भेजते वक्त मुझे दिया था, लेकिन जो रास्ते में ही मेरे पास से कहीं गिर गया था।
उमेश से तुम्हारा सिलसिला आगे भी चला क्या? सुनील ने पूछा। सरासर चला। ना चलता तो मैं आज की स्थिति में कैसे पहुंचती? कैसे चला? काम तो वो भी मेरे वाले ही बैंक में करता था। अगले ही दिन वो जब मेरे सामने पड़ा तो उसके चेहरे पर ऐसे भाव थे जैसे पिछली रात वो किसी प्रेत लीला का शिकार होकर हटा था। उसके चेहरे पर लिखा था कि जो कुछ हम दोनों के बीच में हुआ था उसका उसे अगले दिन तक भी विश्वास नहीं हो रहा था। फिर मैंने ही उसे प्रोत्साहन दिया और रात ग्यारह बजे उसे चुपचाप अपने घर आने के लिए कहा। लेकिन तुम्हारी दादी? दादी को अनिद्रा की बीमारी थी। वो नींद की गोली खाकर सोती थी और रात को कभी नहीं जागती थी। ओ, उमेश उस रात आया और फिर उस रात के बाद की हर रात आया। किसी को पता नहीं चला क्या? किसी को तो नहीं लगा, लेकिन कोई दो महीने बाद बदकिस्मती से उसी को पता लगा जिसको पता लगने की मुझे कतई उम्मीद नहीं थी। क्या तुम्हारी दादी को? हाँ। दादी पता नहीं कैसे एक रात को जाग गई। मेरे कमरे में आती किसी आहट को सुनकर वो मेरे कमरे की तरफ बढ़ी। उसकी आहट हमें भी मिली। उमेश उसके बत्ती जगह पाने से पहले उठकर भाग गया। मेरी दादी को ये तो एहसास हुआ कि मेरे कमरे में कोई था, लेकिन वो ये नहीं जान सकी कि वो कौन था और ना ये समझ सकी कि वो वहां क्या कर रहा था। उसने यही समझा कि शायद घर में कोई चोर घुस आया था और वो शायद मेरे साथ कोई दुर्व्यवहार करने की तैयारी में था, जबकि दादी को उसकी आहट मिल गई थी। बाद में जब दादी ने बत्ती जलाई और मेरे कपड़े अस्त व्यस्त पाए तो उसने भगवान का शुक्र मनाया कि कोई अनर्थ नहीं हो गया था। उसने मुझे भी बहुत डांटा कि मैं यूं घोड़े बेचकर क्यों सोती थी कि कोई मेरे कमरे में आ गया और मुझे खबर भी नहीं लगी। मैंने आहत भाव से डांट सह ली और दादी से कहा कि आगे से मैं दरवाजा भीतर से अच्छी तरह से बंद करके सोया करूंगी। लेकिन दादी को इससे तसल्ली नहीं हुई। उसने मेरे कमरे में पास सोना शुरू कर दिया और नींद की गोली भी खानी बंद कर दी। इस तरह दस दिन गुजर गए। मिस्टर सुनील, मैं बयान नहीं कर सकती कि वो दस दिन मैंने किस तरह काटे। उमेश के सहवास के बिना कटे वो दस दिन मुझे अपनी पच्चीस साल की वीरान जिंदगी से भी ज्यादा वीरान लगे। फिर तुमने क्या किया? फिर मैंने अपनी दादी का खून कर दिया। सुनील बुरी तरह चौंका। बात को उसने ऐसे सहज भाव से कहा था कि बात सुन लेने के बाद भी फौरन उसकी अहमियत उसके जहन में नहीं आई। क्या? वो बोला।
दादी की नींद की गोलियों की शीशी में जितनी गोलियां बाकी थी वो सहज भाव से बोली, एक रात वो सारी की सारी मैंने उसे दूध में घोलकर पिला दी। दादी का नींद में ही काम तमाम हो गया। किसी को शक नहीं हुआ? कैसे होता? वो अपनी खूबसूरत आंखें फैलाकर बोली, किस पर होता? मुझ पर, एक साध्वी पर, खुदा की बंदी पर। सांसारिक मोह माया से स्थायी रूप से विमुख कृष्णा को अपनी इकलौती जीवित रिश्तेदार अपनी दादी की मौत से भला क्या फायदा पहुंच सकता था। ऊपर से वो पिचहत्तर साल की उम्र की बूढ़ी औरत थी और दिल कमजोर होने की हमेशा शिकायत किया करती थी। उसकी मौत से जूं तक नहीं रेंगी थी किसी के कान पर। हम्म, उसके बाद तो उमेश से तुम्हारे सहवास के रास्ते में कोई रुकावट नहीं आई होगी? आई, एक पेचीदा रुकावट आई। क्या? उमेश मुझसे बोर होने लगा और कन्नी काटने लगा। मैंने अपनी गुनाह भरी जिंदगी से एक नया सबक लिया कि औरत कितनी ही खूबसूरत और जवान क्यों ना हो, वो किसी पुरुष को हमेशा अपने मोह जाल में बांधकर नहीं रख सकती। तभी मुझे ये महसूस हुआ कि उमेश की निगाह में किसी भी लिहाज से मेरा कोई विशेष महत्व नहीं था। उसे मुझे कोई खास लगाव या मोहब्बत नहीं थी थी। तभी मुझे ये भी मालूम हुआ कि मेरे जैसे ताल्लुकात उमेश के कई लड़कियों से थे। अपनी नासमझी में उमेश को अपने वश में रखने के लिए मैंने पैसों का भी सहारा लिया। मैंने उसे कीमती उपहार दिए, नगद रुपए कई बार दिए। उसकी पैसे की वजह से ना पूरी हो पाने वाली हर महत्वाकांक्षा को मैंने पूरा करने की कोशिश की, लेकिन बात बनी नहीं। उसने थोड़ा अरसा पैसे का रोब खाया, लालच में पड़कर मेरा साथ दिया, लेकिन वो भी क्या करता, उसकी मेरे प्रति विरक्ति तो छुपाई नहीं छुपती थी। फिर एक दिन जब मैं बहुत तंग आ गई और बहुत फ्रस्ट्रेट हो गई तो मुझ में ये इंकलाबी ख्याल आया कि अगर उमेश किसी दूसरी स्त्री से रिश्ता रख सकता था तो मैं किसी दूसरे पुरुष से रिश्ता क्यों नहीं रख सकती थी। तब मेरे मानस पटल पर देवबाला का अक्स उभरा। एक दिन मैं बाजार से कुछ सौंदर्य प्रसाधन और कुछ आधुनिक कपड़े खरीद लाई। उस रात जिंदगी में पहली बार आम लड़कियों जैसा मेकअप करके और कपड़े पहनकर जब मैंने शीशे में अपनी सूरत देखी तो कृष्णा मुझे कहीं दिखाई नहीं दी। बचपन से ही कोई केयर ना की जाने की वजह से मेरे सिर के बाल बड़े रूखे और खुरदरे थे। उनका हल मैंने विग में सोच लिया। आंखों का आकार प्रकार बदलने के लिए मैंने नकली पलकों का सहारा लिया। अंगिया मैंने जिंदगी में नहीं पहनी थी, उसे पहना तो मैं अपनी जवानी पर खुद मोहित हो गई।
ऊंची एड़ी के सैंडल से कद काठ और चाल ढाल में फर्क पैदा किया मैंने। कृष्णा के बुझे हुए, पिचके हुए व्यक्तित्व के बचे कुचे निशान मैंने अपने व्यवहार हाव भाव में थोड़ा धम्प, थोड़ी चतुराई, थोड़ी शाइस्तगी और थोड़ी अकड़ पैदा करके मिटा दिए। फिर एक दिन मैं देवबाला बनकर यहां से निकली और जाकर फाइव स्टार होटल शाहजहां के रेस्टोरेंट मुमताज में बैठ गई। वहां बैठे अभी मुझे दस मिनट नहीं हुए थे कि बड़े बांके बांके मर्द भंवरों की तरह मेरे इर्द गिर्द मंडराने लगे। ऐसी जगहों के तौर तरीके तुमने कैसे सीखे? सुनील ने पूछा। मैंने कुछ नहीं सीखा, सब कुछ वक्त ने अपने आप सिखा दिया। मिस्टर सुनील, औरत खूबसूरत हो, सपोर्टिंग हो, तो उसकी गलतियों और बेवकूफियों को भी उसकी अदा समझा जाता है। तुम ठीक कह रही हो। उस रात उसी होटल के एक कमरे में एक फिल्म स्टारों जैसे खूबसूरत मर्द के साथ मैं हम बिस्तर हुई। उस रात मैंने ये नया सबक भी सीखा कि किसी मर्द से यौन तुष्टि प्राप्त करने के लिए उससे मोहब्बत होनी जरूरी नहीं होती। ये काम एक अजनबी भी उतने ही बेहतर तरीके से अंजाम दे सकता है जितने से कोई जाना पहचाना आदमी। हम्म। इसी तरह धीरे धीरे देवबाला मौज मेले के नए नए तौर तरीकों से वाकिफ होती हुई। मेरी दलेरी और हौसला दिन प्रतिदिन बढ़ता गया। पच्चीस साल के ब्रह्मचर्य ने पता नहीं क्या विकृति पैदा कर दी थी कि मुझमें मेरी यौन शुदा मिटती ही नहीं थी। मेरे साथ हम बिस्तर मर्द पनाह मांगने लगते थे और मेरे जोशो खरोश में रत्ती भर भी फर्क नहीं आया होता था। तुम तब शायद उन्हें कोसने लगती थी और गालियां बकने लगती थी। इतनी ही क्यों, मुझ पर तो ऐसी वहशत सवार होती थी कि मैं उनके जिस्म से बोटियां उधेड़ लेती थी, नाखूनों से उनके चेहरे नोच डालती थी। एक के तो सिर पर मैंने विस्की की बोतल दे मारी थी तो उसने वहीं मेरे सामने दम तोड़ दिया था। सुनील के शरीर में झुरझुरी दौड़ गई। मैंने और तरक्की की तो देवबाला से मिसेस एम के भटनागर बनकर होटल टूरिस्ट को अपना ठिकाना बना लिया। वो बोली, जेरी का नौ नंबर कॉटेज तो देवबाला की अय्याशी का स्थायी अड्डा था ही। एक और अपेक्षाकृत कम पॉपुलर अड्डा जलपरी नामक यॉट भी था। मौज मेले का ऐसा प्रोग्राम हर रोज चलता था क्या? नहीं, हफ्ते में दो या तीन बार। हर रोज चलना तो मुमकिन था ही नहीं। आखिर कृष्णा ने नौकरी भी तो करनी थी।
अपनी इन तमाम अयाशियों के लिए तुम्हारे पास पैसा कहां से आया? मैंने बैंक से चोरी किया। इसी वजह से तो शनिवार की डकैती की नौबत आई। बैंक से मैं इतना पैसा उड़ा चुकी थी कि अगर उसकी वापसी के लिए मैं फौरन कुछ नहीं करती तो मेरा खेल खत्म हो जाता। फिर ऐसा इत्तेफाक हुआ कि बैंक का रुपया लूटने की योजना अपने आप ही साकार होती चली गई। उन दिनों लिंक रोड पर मेरे बैंक की बगल में फ्रेडरिको का कार्निवल लगा हुआ था। कुछ दिनों बाद वो कार्निवल मुगल बाग शिफ्ट होने वाला था, जहां की एक नए शॉपिंग सेंटर का उद्घाटन होने वाला था। ये बात और ये कि फ्रेडरिको को एक सहायक की जरूरत थी, मुझे दिलीप दत्त से मालूम हुई थी। तुम दिलीप दत्त को कैसे जानती थी? वैसे ही जैसे मैं उमेश को जानती थी। वो उन चंद मर्दों में से एक था जिनके साथ मेरे लगभग स्थायी संबंध थे। ऐसा ही एक मर्द तरुण नांगिया था और एक और मर्द रजनीकांत उर्फ डॉक्टर आहूजा था। वैसे डॉक्टर आहूजा से मुलाकात में इत्तेफाक का ज्यादा हाथ था। अपने को गर्भवती होने से बचाने के लिए मैंने पिल खा ली थी, लेकिन एक बार फिर भी मैं गर्भवती हो गई थी। तब मेरे सहवास में आए मर्दों में से ही एक ने मुझे डॉक्टर आहूजा के बारे में बताया था। उसने मेरा गर्भपात कराया और फिर मेरे मर्दाने हरम का स्थायी सदस्य बन गया। क्या ऐसे स्थायी सदस्य वो चार ही थे? हाँ, इसीलिए डकैती को कामयाबी से अंजाम देने के लिए मैंने उन्हीं का सहारा लिया। तरुण नांगिया ने मेरे कहने पर फ्रेडरिको की नौकरी कर ली। उसी से मुझे ये मालूम हुआ कि शुक्रवार की रात को तुम फ्रेडरिको का इंटरव्यू लेने जाने वाले थे। उसी ने दिलीप दत्त के साथ मिलकर तुम पर आक्रमण किया और जोरों को वो उलझाने वाला संदेशा भिजवाया। उसी ने लकड़ी के घोड़े में नोट छुपाई और फिर शनिवार को मुझसे उपलब्ध डुप्लीकेट चाबी से बैंक की गाड़ी का दरवाजा खोलकर भीतर मौजूद पचास हजार रुपए के नोट पब्लिक में लुटाए। उसी ने एक अप्रत्याशित अड़ंगा आ जाने पर घटनास्थल पर गोली चलाई, जिससे दो जनों की जान गई। उमेश ने फ्रेडरिको की बीवी को छेड़कर फ्रेडरिको पर डकैती का शक किए जाने की बुनियाद बनाई और बाद में मेरा दिया जहर का कैप्सूल खाया। वो कैप्सूल खाना जरूरी था क्या? उमेश वैसे ही जूस पीकर एकाएक तबीयत खराब हो जाने का अभिनय नहीं कर सकता था क्या? वो अभिनय से बनने वाला काम नहीं था। उसमें असलियत का पुट निहायत जरूरी था। अपने अभिनय से अगर वो मोहर सिंह के और अपने बड़े भाई के छक्के नहीं छुड़ा पाता तो बात हरगिज नहीं बनती। फिर उसकी खराब तबीयत को देखने वाली इतनी पब्लिक भी वहां मौजूद थी। इतने लोगों को सामूहिक रूप से बेवकूफ बनाने की क्षमता रखने वाला अभिनय करना उमेश के बस की बात नहीं थी।
बहरहाल मैंने उमेश को समझाया कि उसका जहर खाना जरूरी था, लेकिन साथ ही उसे ये भी तसल्ली दी कि उस जहर से उसको कुछ होने वाला नहीं था। एक तो वो मात्रा में ही कम था, ऊपर से ऐन मौके पर डॉक्टर आहूजा उसे जहर के तोड़ का इंजेक्शन देने के लिए वहां पहुंच जाने वाला था। वो मान गया। उसने वक्त आने पर खुद अपने हाथों से जहर खाकर आत्महत्या की। इस प्रकार मैंने न केवल अपने पहले प्यार को अपने साथ बेवफाई करने की सजा दी, बल्कि डकैती का राज जानने वाला और उसमें हाथ आए माल में हिस्सा मांगने वाला एक मुंह भी बंद किया। इसी प्रकार मैंने झेरी में तरुण नांगिया को, जलपरी नामक यॉट पर डॉक्टर आहूजा को और होटल टूरिस्ट के स्वीट नंबर चौदह में दिलीप दत्त को ठिकाने लगाया। इन चारों का न केवल इसीलिए मैंने मुंह बंद किया कि वो डकैती में शरीक थे और माल में मेरे हिस्सेदार थे, बल्कि ऐसा मैंने इसलिए भी किया था कि वो चारों मेरी असलियत जान गए थे, जो कि मैं नहीं चाहती थी कि कोई भी जाने। मिस्टर सुनील, जो कोई कृष्णा को जानता था वो देवबाला को नहीं जानता था, जो देवबाला को जानता था वो कृष्णा को नहीं जानता था, और जो दोनों को जानता था उसे मैंने जिंदा नहीं छोड़ा। सुनील के शरीर में फिर झुरझुरी दौड़ गई। उसने धीरे से पूछा, क्या तुमने और भी कई कत्ल किए हैं? हाँ, कत्ल करने से मुझे कभी हिचकिचाहट नहीं हुई। मैंने जब भी अपने आप को असुरक्षित पाया, मैंने कत्ल किया। मिस्टर सुनील, एक बार देवबाला का रूप धारण कर लेते ही मुझमें पता नहीं क्या परिवर्तन हो जाता था कि मैं विष कन्या बन जाती थी और अपने पहलू में लेटे मर्द को अपने विष का शिकार बनाने में मुझे रंज मात्र भी संकोच नहीं होता था। अपने संसर्ग में आया हर पुरुष मुझे उस मक्खी जैसा लगता था जो बदकिस्मती से किसी मकड़ी के जाल में आ फंसती थी। लेकिन वापस कृष्णा का रूप धारण करते ही मुझे अपनी सारी करतूतों पर पश्चाताप होने लगता था। मैं दिल से उन लोगों की आत्माओं की शांति के लिए दुआएं मांगती थी जिन्होंने देवबाला की वजह से जिंदगी से किनारा किया होता था। फिर वो खामोश हो गई। आखिरी बात कहते कहते उसकी आवाज भर्रा गई। फिर एकाएक उसकी आंखों से आंसुओं की दो बूंदें निकलकर उसके गालों पर लुढ़क पड़ी। एक बात बताओ, सुनील धीरे से बोला, तुमने बैंक के सिर्फ पंद्रह लाख रुपए लूटकर सब्र कैसे कर लिया, जबकि तुम मुझे खुद बता चुकी हो कि बख्तरबंद गाड़ी में करोड़ करोड़ रुपए तक की रकमें ढोई जाती थी।
उसने अपने खाली हाथ से अपने आंसू पोंछे और बोली, मेरी योजना के अनुसार डकैती शॉपिंग सेंटर के उद्घाटन वाले दिन पड़नी जरूरी थी। उस रोज गाड़ी पर जो भी रकम ढोई जाती, उसी से सब्र करना मेरी मजबूरी थी। ये महज इत्तेफाक था कि उस दिन रकम छोटी थी, वो बड़ी हो सकती थी। बहरहाल जितनी रकम हाथ लगी थी, वो भी मेरे लिए कम नहीं थी। बैंक की जो रकम मैंने गबन की हुई थी, उसकी भरपाई के बाद लगभग साढ़े ग्यारह लाख रुपए अभी भी मेरे पास है, जो कि देवबाला के लिए कम नहीं। अब तुम्हारा इरादा क्या है? मेरा इरादा जाहिर है, वो बोली। सुनील ने उसके हाथ में थमी रिवॉल्वर पर उसकी पकड़ और मजबूत हो जाती देखी। देवबाला तुम्हें इस घर से दूर किसी तन्हा जगह पर ले जाएगी और तुम्हें शूट कर देगी। क्या ये मेरे साथ ज्यादती नहीं होगी? ज्यादती? जिन बेशुमार लोगों ने तुम्हारे हाथों अपनी जान खोई, उन सबको तुमने पहले अपने इस अप्सराओं जैसे जिस्म का भोग करने का अवसर दिया। मेरा मतलब है अपनी दादी को छोड़कर, लेकिन मेरा पत्ता मुझे अपने पास भी फटकने दिए बिना काट रही हो। मैं ऊपर जब चित्रगुप्त के सामने पेश होऊंगा और जब चित्रगुप्त मुझसे पूछेगा कि प्राणी मरने से पहले देवबाला हासिल हुई, तो मैं क्या जवाब दूंगा? क्या तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो? नहीं देवी जी, मैं तो आपसे प्रणय निवेदन कर रहा हूं। मैं तो आपसे उन मेहरबानियों की भीख मांग रहा हूं जिनके लिए आपका कपड़े उतार कर लंबे लेटना जरूरी होता है और जो एक नियम की तरह आज तक मेरे जैसे हर नौजवान को हासिल होती आई है। उठकर खड़े हो जाओ, एकाएक वो कर्कश स्वर में बोली। नहीं तो तुम मुझे गोली मार दोगी क्या? हाँ, फिर तो मैं यहीं मर जाऊंगा। फिर कृष्णा नाम की साध्वी अपने इस मंदिर नुमा घर में एक पुरुष की लाश की मौजूदगी का क्या जवाब देगी? लाश यहां से हटाई भी जा सकती है। कौन हटाएगा? तुम? मैं नहीं, तुम्हारे ही जैसा कोई और नौजवान जो मेरे लिए कुछ भी करना अपना परम सौभाग्य समझेगा। गोली की आवाज सारी इमारत में सुनाई देगी देवी जी। सिर्फ आवाज ही सुनाई देगी, कोई ये नहीं समझ पाएगा कि वो गोली की आवाज थी। समझ पाएगा तो उसका रिश्ता कृष्णा के घर से कभी नहीं जोड़ पाएगा। तुम बहुत समझदार लड़की हो, लेकिन अब वो स्टेज गुजर चुकी है जब सिर्फ समझदारी तुम्हें किसी जहमत से निजात दिला सकती थी। क्यों, अब क्या हो गया है?
अब शो खत्म हो गया है और पर्दा गिरने का वक्त आ गया है। क्या मतलब? मैं यहां अकेला नहीं आया। क्या? मेरे साथ पुलिस भी आई है। जो वार्तालाप हम दोनों में अभी तक हुआ है वो सब बाहर एक बड़े शक्तिशाली माइक्रोफोन की सहायता से टेप किया जा रहा है। वो देखो। सुनील ने मुख्य द्वार के ऊपर बने रोशनदान की ओर संकेत किया। कृष्णा को रोशनदान की ग्रिल के पीछे से झांकती माइक्रोफोन की गोल जाली बड़ी कठिनाई से दिखाई दी, लेकिन दिखाई दी। जो कुछ मैंने कहा है हिंदुस्तानी में उसका अनुवाद ये है कि अब मुझे शूट कर देने भर से तुम्हारी जान नहीं बच सकती। आगे फैसला तुम्हारे हाथ में है। वो कुछ क्षण अनिश्चित सी कभी माइक्रोफोन की जाली को और कभी सुनील को देखती रही। फिर उसने रिवॉल्वर को धीरे से तख्तपोश पर रख दिया और बड़े संतुलित स्वर में बोली, मैं अपने हर अंजाम के लिए तैयार हूं। तब किसी ने जोर से दरवाजा खटखटाया। सुनील वाकई वहां पुलिस को साथ लेकर आया था, लेकिन कृष्णा पुलिस के हाथ नहीं लगी। उसने इंस्पेक्टर प्रभु दयाल के भीतर आने के बाद बड़े इत्मीनान से अपने सारे अपराध कबूल किए। डकैती के माल में से वो साढ़े ग्यारह लाख रुपए उसकी सेवा में पेश किए, जो कि घर में ही मौजूद थे। उसे वो रिवॉल्वर सौंपी जिससे उसने रजनीकांत, तरुण नांगिया और दिलीप दत्त के कत्ल किए थे। उसे शंकर रोड पर स्थित उस गैरेज का पता बताया जिसमें उसकी दोनों कारें बंद थीं। अपनी तमाम करतूतों पर दिल से अफसोस जाहिर किया। डकैतों का पता लगाने और डकैती का माल वापस दिलवाने पर बैंक की ओर से घोषित पचास हजार रुपए का इनाम सुनील को दिए जाने की सिफारिश की और फिर वो बाकायदा प्रभुदयाल और सुनील को दिखाकर वैसा ही एक कैप्सूल चबा गई। कैप्सूल खाकर उमेश सक्सेना की जान गई थी। उसकी लीला उनके देखते देखते समाप्त हो गई। उसकी तमाम दिल हिला देने वाली करतूतों के बावजूद भी न जाने क्यों सुनील को उसकी मौत का बहुत अफसोस हुआ। पुलिस ने उसकी शिनाख्त मोहनीवाल, राजकिरण और जयललिता से करवाई। सबने इस बात की तस्दीक की कि वही देवबाला थी। पुलिस ने तत्काल फ्रेडरिको और उसकी पत्नी मारिया को रिहा कर दिया। बैंक का पचास हजार रुपए का इनाम बिना किसी हुज्जत या बखेड़े के सुनील को हासिल हो गया, लेकिन वो रकम सारी की सारी उसने फ्रेडरिको को दे दी। हालांकि उसे कबूलने से पहले उसने बहुत बहुत इनकार किया। बाद में सुनील फ्रेडरिको और मारिया के साथ मिठाई लेकर सचमुच assistant sub inspector Anoop Singh के घर पहुंचा। तब तरीके से अनूप सिंह को सुनील के उस रात के अजीबोगरीब व्यवहार की समझ आई।
उस केस की बहुत ही उम्दा कवरेज ब्लास्ट में छपी, जिसके लिए स्वयं मलिक साहब ने सुनील की और अर्जुन की भी तारीफ की। दोस्तों, इसी के साथ ये कहानी यहीं कंप्लीट होती है। आपको कहानी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, एक कंप्लीट audiobook बनाने में बहुत मेहनत लगती है। ऐसे में आपका वीडियो पर एक लाइक और कमेंट बहुत मैटर करता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक खुश रहें, मुस्कुराते रहें, अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें। Thank you for watching.